सतनाम शिरी वाहिगुरु साहिव जी ओ, सतनाम शिरी वाहिगुरु साहिव जी ओ, बसंत हिंडोल कार्दुजा महला चौथा, इको अंकार सतगुर परशादु काया नगर इक बालक वस्या, खिनपल थिर ना रहाई। अनिक उपाव जतन कर थाके, वारंबार परमाई। काया नगर इक बालक वस्या, खिनपल थिर ना रहाई। अनिक उपाव जतन कर थाके, वारंबार परमाई। मिरे ठाकुर बालक इकत कार्यान। सत्गुर मिलेता पूरा पाईये, पज राम नाम नीसान रहाओ। इहो मिर्तक मड़ा शरीर है सब जग, जित राम नाम नहीं बस्या। राम नाम गुर उदक चुआया, फिर हर्या हुआ रस्या। मैं निर्खत निर्खत शरीर सब खोजया, इक गुर्मुख चलत दिखाया। बाहर खोज मुए सब साकत, हर गुर्मती कर पाया। दीना दीन दयाल पए है, जो कृष्ण बिदर कर आया। मिले ओ सुदामा पावनी तार, सब किछ आगए दालद पंज समाया। राम नाम की पैजब डेरी, मेरे ठाकुर आप रखाई। जे सब साकत करेंब खिली, इक रती तिल ना कटाई। जन की उस्तत है राम नामा, देह दिस सुबा पाई। निंदक साकत खव ना सकैतिल, अपने कर लूकी लाई। जन को जन मिल सुबा पावै, गुण मैं गुण परगासा। मेरे ठाकुर के जन प्रीतम प्यारे, जो हो वैं दासन दासा। आपे जल अपरंपर करता, आपे मेल मिलावै। नान को गुर्मुख सहज मिलाई, जो जल जले समावै। आपे जल अपरंपर करता, आपे मेल मिलावै। नान को गुर्मुख सहज मिलाई, जो जल जले समावै। वाहि गुर्जी का खालसा, वाहि गुर्जी की फते। जल जल जले समावै। कर दो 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 कर झाल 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 आल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल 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 इस आल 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 करता करके हि जिए पहला बहुत स्वाद लग दी है फिर जू जू उस विच साढ़ी कागर्दा कट दी जान दी है उस चीज दा स्वाद करता जान दा है अधे अखीर विच वही चीज बे स्वाद लंग लग जान दी है इस्तिती असल विच एक पुलेखेदौं उत्पन हों इस्तिती हुंदी है क्योंके जीवने जदों पहली वारी कोई कर्म मन दी पूरी इकागरता नाल कीता तां उसनू सुख दा एहसास होया उसल विच उस चीज दे स्वाद दा एहसास नहीं सी बलके उसनू कर्न विले होई उस दे मन दी इकागरता विच्चू उत्पन होई सुख दा एहसास सी एह उस दी अपनी आत्मा दाही अक्ष सी जिस करके उसनू लगया के शायद उसनू ओ सुख उस चीज दे पो गणनाल प्राप्त होया है पर होया उस दे उल्ट ओ है मन दी इकागरता मन नू अपने शुद सुरूप तों दूर रखन लई तिन कार्ण हों दे हन मल विक्षेब अते आवरन मल उना दस्या के असी आपने आप बिच शुद सुरूप हाँ अनन्स रूप हाँ इस करके जदो मन दी पूरी इकागरता हों दी है तासी आपने शुद सुरूप दे न एक आगर्ता करके ही आनन्ददा अनुपव हुंदा है मान दी एक आगर्ता विच ही सुख है पर जदों असी परकिर्ती विच खिलरे हुए चूठे सुखा नाल अपने आपनू जोड लईए अते अग्गे अग्गे उन्ना विच वद्दे जाईए ता साड़े मन आत्मा ते ऑंकित हो जानदे हनुझ ओही साड़े पावसंसकार वन जानदे हनुझ जन्म जन्मम तक औह शाचे नाल चल दे हनुघी अंघे मैं किसे नुख किसे खास चीज दा सुवाद पे आहो वे तां उसनुझ अछीक कई जन्मम तक सुवद लगी जण mí है क्योंके यह उस दा पाव संस्कार सुवा जां विर्ति वन चुकी हुंदी है क्योंके पाव तों ही सुवा वन देहन अते सुवावा नाल ही कर्मा विज परिपकता आउंदी है जिसनू संस्कारां दा ना दिता गया है अते उसे संस्कारां नू जद पूरी आत्मियता नाल कीता जांदा है ता उसनू पाव संस्कार केंदे हन जिस दे नतीजे वजों ही अगले जनम दे कार्न बन दे हन इस तरह साड़े अपने पाव संस्कार ही साड़ी आत्मा दी स्थिती निर्दार्त कर दे हन मन दे संस्कारां करके ही साड़ी आत्मा दी स्थिती निर्दार्त हन दी है अते उसे स्थिती अनुसार साड़ा जनम हन दा है अगों उना जन्मा विच उसे अनुसार सुख दुखूंदे हन कुरोडा जन्मा तक इस तरह अदी स्थिती वणी रहनी है क्योंकि मान अपनियां विर्तियां अनुसार सुख दे पिछे पसदा है पर असल सुख जो उस दे अपने अंदर है उस दे अपने मन दी कागरता विच है उस तो ओ बेमुख होया रेंदा है दुज्या ओ बारी सुखा नू ही असल सुख मन के उन्हा नू प्राप्त कर लई गल्त फैसले भी करदा है इस तरह उस दे अपने मन टे उन्हा कर्मा दी मैल चड़ी जन्दी है जो उसनु अपने असल सुरूप तो अलग करी जन्दी है जिमे जिमे ओ इस संसार दे सुखा पिछे दौड़दा है उमे उमे ओना नू प्राप्त कर लई गल्त करम करदा है जो भी कर्म मनुख अपने असल के इंदरतों तुटके बाहर मुखी होके करदा है ओ पाप है किसे भी कर्म बिच जद ओ अतियंत सुख अनुपव करदा है ता उस दे अन्त है कर्म बिच ओ गल्त निरना अंकित हो जानदा है किसुख इस कर्म बिच है यहो जहे अनन्त युगा नाल अनन्त ही गल्त निरन्यानू मल केंदे हन उन्नानू दुबारा पो गणलेई लगातार विक्षेप दिय वस्ता विच वज्या रहनदा है अते उसे नाल मनते मैल चड़दी है जनम दर जनम ए मैल होर होर चड़ी जन्दी है इसे नू मल केहा जन्दा है दूजे रूप बिच पिछले क्रोडा जनमा दे कीते हुए कर्मा दे फैसल्यानू मल केहा जन्दा है पिछले जनमा बिच अग्यानत वस्त कीते हुए कर्मानू पबसंस्कार रुपी फैसल्याने ही विक्षेव वक्रेमा पैदा कीता है यही विक्षेव उस दे माननू एकागर नहीं होन दिन्दा जिस करके ओस उपर माया दा आवरण प्या होया है जिस करके ओस प्रमात्मा नूँ कोई होर अते आपने आपनू कोई होर मन लेंदा है उन्ज रब तां वेहत नेडे है ओतां हाथ तोंवी नेडे है जिस तरह गुरुवाने विक्षेव है कहे रविदास हाथ पै नेरे जिनना ओ मनुख दे अंदर है उन्ना ही ओ वहर है जिमें श्रीर दी आत्मा हुन दी है तां श्रीर चलदा है ओमें ही आत्मा दी आपनी आत्मा हुन दी है ओ है प्रमात्मा प्रग्यानी सोच दै के शायदो प्रमात्मा मेरे तो परे है जे मल हट जावे तम विक्षेप अपने आप हट जावेगा क्योंके विक्षेप जिड़ा है वो मल गल्त निर्ने दे कार्न ही पैदा होया है फिर सुख दी इच्छा ही नहीं रहें दी इस करके मनुख सुख प्राप्त कर्न लई कर्मा दे वंदन विच वी नहीं पैंदा कैंदे ने एक वारी एक राणी नदी किनारे नहाण गई उसने अपना हार उतार के किनारे ते रख्या ते नदी विच नहाण लग बै कोई पंची आया उसने वह हार उठा लेया ते उड़न दी कोशुश करन लगा पर हार पारी सी इस करके उस दे मुँ विच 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 पोथे आया उसने भी नौकरा नुँ हार लब्न दी हदायत किती पर हार किसे नू भी ना मिलया पानी विच दुव की लौन बाले नू बुलाया गया उसने नदी विच दुव की लाके हेठा हात्थ मारया पर हार ना मिलया सारे नदीदे किनारे खड़े होके देखी ही रहे सन के इतने नू नदीदे पानी विच ठहराओ आया ता फिर किसे स्याने ने दस्या हे राजन हार पानी विच नहीं बलके द्रख तो ते टंगे आपया है पानी विच ताके वलोसदा परच्छामा ही है इसे तरह मुनुख, जिस सुख नु प्राप्ट कर ले, बहर करम करदा है अते ओ करम करदा करदा, अपने आप पे तो बहुत दूर निकल जानदा है ओ सुख तां, उस दे अपने अंदर ही हुनदा है ओ गल्त जगाते उस दू तलाश कर रेहा हुनदा है जिस जग़ा ओसुख लब रहा हुंदा है ओसुख नहीं बलके उस दी परचाई हुंदी है जो सच नहीं हुंदी जिमें ओहार जो रुक देड़े टंगया हुया सी ओर रुके होई पाणी विच्च जो के पानी गंदा नहीं सी उस दी मिट्टी बैठी होई सी आदमी जद कोई करम करदा है उते मन जनी मात्रदाएक आगर होया हुन्दा है, उस विच्च उन्नी ही आपनी आत्मा दी परच्छाई पेंदी है, जो के सुक्ष सबरूप है पर अग्यानी उसनू उस कर्मनू सुख मानदा है जद के उस दे कागर मान होन दे कार उस दी आत्मा दी परचाई दाही सुख होनदा है नोट इस सचनू पामे आपने ही अंदरों लबना होनदा है पर इस दी जोग अगवाई लेई भी किसे पूर्ण महापुर्षदी जरूर्त होनदी है नहीं ता पामे सदियां तक कोई अपने आप प्रभूदी खोज करता रहे उसनू प्राती नहीं होनदी बलके खुआरी ही हत लग दी है वाहे गुरू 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 आहे गुरू, आहे गुरू, आहे गुरू दुख दी नविर्ती स्थूल, सुक्षम अते कार्ण जगत बेच जिन्ने भी जीव हन उनना द्वारा किते जा उनना द्वारा होण वाड़े कर्मावेच बहुत पिन तावा हुन दिया हन चाहे व राक्ष हन जा देवी देवता पहाड, पेडपोदे, पशु पंची जा इंसान सारे ही चंगेजा माडे कर्मा नालवने होए हुन दे हन कोई एक सेकंड लई भी अकर्म नहीं रह सकदा क्योंके जीवात्मा प्रमात्मा दियांश होन करके सचित आनन सुरूप है प्रकिर्ती नार मिलन करके इसने अपना असली सुरूप गौा लिया है जिसनू दुबारा हासल करन लई उस दी कर्म रूपी खोज जारी है एक खोज फिर चाहे इंद्रियां दे रही होवे जा मन रही होवे जा बुद्धी जा फिर इन्ना तिन्नानू मिला के होवे बिना कारन दे कोई कर्म नहीं हो सकदा वो रोज कर्म करदी रहन दी है जीवात्मा उस हद तक कर्म कर दी है जिस तक उसनू अपने असली सुरूप पाव सचित अनन्दी प्राप्ती नहीं हो जान दी जीवात्मा ने अपना अपा अग्यान दे अदीन खोया सी पर जदो ग्यान वान हो जाएगी तां हमेशा लई हो जाएगी जिमे पहला जदों तक बच्चा मावाब दे सहारे जी रहा हुन्दा है तां कुछ पता नहीं हुन्दा पर जिमे जिमे ग्यान हुन्दा चला जान्दा है उमे उमे बच्चा अपने निर्णे खुद लेंड लग जान्दा है बिना मां बाप दी सला दे उन निरने उसनों नुकसान नहीं पहुंचाओं दे बलके सुक ही दिन देहन वैसे ही पगवान रूपी मां बाप बिच्च रेंदी हुई जीवात्मा उसे श्रीर विच हुंदी है जिस विच उस दा मावाप रूपी पगवान रहेंदा है पर जदों जीवात्मा जनम लेंदी है तां आपने असली अनंद रूपी मावाप तों हटके उस दिया नकली दो मावा बन जान दिया हन माया मिटी अग पानी हवा आकाश अते अविद्या तमो रजो सतो अते नकली ही दो बाप बन जन दिया हन आवाश अंश अते ईश्वरिय आवाश अंश इत्थु करमा दियात्रा अरंब हुंदी है क्योंके ए जीव आत्मा नकली मावाप नू कुछ ना समझ दे होए पी अपने असली मावाप अनंस रूप श्रीर अते देश नू लबन लग दी है ता पत्थर पहाड तो जड़ता नू विख्षे बिच लियाओंदे लियाओंदे पेड पौदे अते फिर पशु पंच्छी अते फिर इंसान वणनी शुरू हो जन दी है जिमे जिमे जड़ता नाल विख्षे बद्दा चला जन दा है उमें उमें वाश्ना वद्धी है जिस नाल ग्यान दी उप जहंदी चली जन दी है अपनी आत्मा दा प्रतीविम जाँ चाया ईश्वर दा प्रतीविम जाँ चाया ये वी नकली है ये सच है ये सच नहीं है अते एरा अनंदनू जाएगा ये उस दे ग्यान विच अंकित हुन्दा चला जान्दा है जिमें पग्वान दा ना कदे अंत होया अते ना कदे होवेगा उसे तरह ही ये जीव आत्मा जिस दा सचा माता पिता पग्वान है इस आत्मा दावी कदे अंत नहीं होवेगा इत्थों तक के इसनू कैवल्लय मुक्ती ब्रहम ग्यान दी भी मिल जाए जो के सदा सदा लई ब्रहम विचलीनता हासिल कर लई हुंदी है उस विचवी उस जीव आत्मा दा वजूद अलग तो वन्या रहेगा इसे तरह इस जीव आत्मा नू सदा दा जीवन मिल चुका है ये अपने ग्यान दे तलते अपना अपना जीवन बतीत कर दे रहनगे पर इस दा आत्मिक ग्यान कदे कट नहीं होवेगा तां दुबारा नस्ट होना जां दुबारा तो माया आते अविद्या दे कबजे विच आ जाना एतां हो ही नहीं सकदा जिमें इंसान तो पत्थर वनी गौतम रिशी दी पतनी अहिल लिया अते शिरी राम जी दे सपर्ष द्वारा सजीव होन ते ओही पुराना ग्यान उसनू याद सी के पत्थर होन तो पहला ओ कौन सी इसे तरह ही स्वर्ग दे अश्मनी कुमार जो के देवता सी ओ श्राब मिलन करके पेड बने होई सन अते श्राब तो मुक्त होन ते उनननू याद सी के पेड बन तो पहला ओ की सी इस करके ओ अपने देव लोक नू चले गए जिमें हर बच्चे नू जनम लैंड तो बाद उडा आडा इडी सिखना पेंदा है चाहे ओ पिछले जनम बच जज, बकेल, डाक्टर, इंजिनियर ही क्यों न रहा होवे पर जो ग्यान आत्मानू त्रक्की देन वाला है ओ कदे भी जीवात्मा पुल दी नहीं उस जनम बच जिस जगाते उस दी पड़ाई रुक दी है उसे जगातों अगले जनम बच उस तो अग्गे दी पड़ाई शुरू हो जान दी है क्योंके जीवात्मा सदी भी है ता उस दी पड़ाई भी हमेशा चल दी रहन दी है संसारक पढ़ाई उसनु हर वरी करनी ही पैंदी है क्योंके शरीर नास्वान है स्थूर सूखम अते कार्ण शरीर जिस दी वजा नाड हर वार उड़ा आड़ाई डिदी पढ़ाई एहक विद्या शुरू तोही लेनी पैंदी है ब्रम ग्यान दी अवस्ता विच जीवात्मा दी अपने अनंद रुपी देश अते श्रीर दी खोजदा ग्यान पूरा हो जन्दा है जिस दी वज़ा नार उस दा कोई भी कर्म अपने लेई नहीं हुन्दा अते ओ सदा सदा लेई प्रिमा पक्ती विच स्थित अते नित दास बनके रहना है अते हमेशा लेई ज्यान वान हो जन्दा है उस दे फाल्स रूब इस दिया नकली दो मावा अविद्या अते दो पिता पहला पिता जी आत्मा दा आवाश अंश अविद्या तमो रजो सतो गुण दूसरा पिता रब रब दा आवास अंश मिटी अग पानी आकाश सदा सदा लई नश्ट हो जान देहन ऐसा अनंत कालदा अनंत रूपी जीवन जिसनु दुवारा प्राप्त कर लई कर्म रूपी खोच जारी है फिरो खोच चाहे इंद्रियां तों मन तों जां बुद्धी तों होवे जाएन तिन्नानों मिला के होवे जीवा आत्मा जातक उसनु अपने असली सुरूप सचित अनंदी प्राप्ती नहीं हो जान दी तद तक ओ नित कर्म कर्दी रेंदी है वे पिन परकार्दे श्रीरा मिच कुम दे हुए वे पिन परकार्दे कर्म कर्दे हुए इस दा मूल कर्म एक ही रेंदा है के इसनु सुख मिल जाए ए किसे ने किसे नू नाता सिखाया है ना पड़ाया है अते ना ही किसे ने दस्या है के तुम अपने लई सुख को जणा है अलग अलग शरीरा मिच कुम दे होई वक वक किसंदे कर्म कर दे होई जीवदा मूल कार्ण एही रेंदा है के इसनू सुख मिल जावे एक अलना तक किसे ने किसे नो सिखाई है ना पड़ाई है अते ना ही दसी है के तुँ अपने लई सुख दी खोज करनी है जिमें अगदी लौनू जिनना भी उल्टा करिये पर फिर भी उस दी दिशा आकाशवल ही रेंदी है क्योंके अगदा आदार उस दा माँबाप सूर्ज है इसे तरह पाणी जमीन ते पौन नाड ट्लान वल ही जानदा है क्योंके उस दा आधार उस दा माँबाप समुंदर है जिमे माँबाप तो पैदा होया बच्चा उनना दी अंश होन करके उनना वल अकर्षित होनदा है इसे तरह जीवात माँ सच्चित अनन्द सुरूप प्रमातमादी अंश होन करके सुवाविक ही अनन्दवल जान दी कोशिश कर दी रहंदी है जीवात माने दुख दी जात्रा ओदों तक खतम नहीं हुंदी जदों तको आपने असली सुरूप नू प्राप्त नहीं हो जान्दी दुख दी नविर्ती दो प्रकार दी हुंदी है अस्थाई दुख दी नविर्ती नाल दुख दूर करन वास्ते असी माया नाल ओत पोत होए अनंत जानमातों अनंत किसंदे कर्म कर रहे हां पर फिर्वी दुख दुवारा आखडे हुंदे हम स्थाई दुख दी नविर्ती केवल अते केवल प्रमात्मा धी प्राप्ती नाल ही होवेगी इसदा नाता कोई होर मार्ग सी ना है अते ना ही होर कोई मार्ग होएगा इसे परकार तिन चीज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् उसे विच्छ रेंदिया हन आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू ब्रह्म तिन प्रकार दे हन जमें महात्मा कहें दे हन के ए इस दे तिन सुरूप हन जमें सरगुण निरगुण अते विराट रूप है ता एक ही पर तिन प्रकार नाल कम कर दे हन जीमें एक जज न्या पाल का विच बैठके आपना फैसला सुनाओँदा है जो सबनू मन्दना पैन्दा है ओ ही जज जदू आपने दोस्ता मित्रा विच बैठता है ताह उठे उस दे किसे फैसले दी कोई मानता नहीं हुंदी वो ही जज जदों आपने कार जानदा है हते आपने बच्चे नू गोदी विच चुकदा है उस विले उस दा बच्चा उस दी दाड़ी तक भी खिच दिनदा है उस उते पिशाब भी कर दिनदा है पर उते उस दा वाहर वाड़ा सुआ नहीं चलदा प्रमात्मा एक हुंदे होए सरगुण भी है निर्गुण भी है पर असल विच है एक ही सरगुण जो सच खंड विच भी है अते ओही हरेक जीवदे अंदर भी वैठा है उस दे शुव जाँ शुव कर्मा नू लिखके उस नू फल दिनदा है प्रमात्मा दा एस रूप पूर्ण जा अंशिक रूप बिच अवतार बन के वी आउदा है निर्गुण सच चित आनन्स रूप है सच जो हमेशा तो सी हुणवी है अते हमेशा रहेगा चित ए चेतन्स रूप है आनन्द ए आनन्स रूप शरीर है ए इस तरह है जिमेरस गुला दो चीज़ां दे मिश्रण तों बन दा है जिमेरस अते गुला इस नू रेक तर्म दे मंदन वाले अपने अपने मत अनुसार नाम दिन दे हन इस अनन्स रूप ए प्रमात्मा दियां दो विशेष्टा वाहन सत ते चित इस लई इस नू सत चित अनन्स रूप करके ही जाने आ जन्दा है विराट ए सार्या नू सत्ता दिन्दा है अते सत्ता दी राखी करदा है प्रमात्मानी प्रिवाशा है जिस्तों संसार पैदा हुन्दा है उसे विच रेंदा है अते पल्दा है अते अखीर विच समा जान्दा है संसार खत्म होन्दे भी जड़ माया खत्म नहीं हुन्दी अते नाही जीवात्माना अपना सुरूप नश्ट हुन्दा है देश काल अते वस्तु नाल स्वन्दित जो कुछ भी है उसब नश्ट हो जन्दा है उदारंदे तौरते जिमे शरीर, मकान, दुकान, आद प्रमात्मान दा हत दिखाई नहीं दिन्दा पर फिर वियो सब कुछ फड़ सकदा है पैर नहीं पर हर जगा पहुंचदा है अख्खा नहीं पर सारी श्रिष्टी नू देखदा है मन, बुद्धी ना होन्दे वी सब कुछ जानदा है प्रमात्मान प्रमात्मा ही जान सकदा है मतलव एक एक प्रमात्मा दी किर्पा नाड ही सारिया किर्यावां संभवहन केवल जीव आत्मा दी निज्जी शक्ती जहां अपने योग वल नाड प्रमात्मा तक नहीं पहुंचआ जा सकदा जीव चाहे जिन्ना भी जब तप पाठ पूजा करदा रहे पर केवल गुरुदी किर्पा नाड ही ओस तक पहुंच सकदा है जीव जीव आत्मा अग्यानी है माया विच बननी होई है बहुत चोटी है पर सच चेतन अते आनांस रूप है जिमे सूर्ज अते सूर्ज दी किर्ण इको स्रोतों हुंदे होए वी एक नहीं हुंदे सूर्ज सूर्ज ही रहंदा है अते किर्ण किर्ण ही रहंदी है सूर्ज दी शक्ति किर्ण है इसलई किर्ण दा सिद्ध संबंध उस दिया किर्ण नाड है किसे किर्ण दा किसे होर किर्ण नाड कोई सुवंद नहीं इसे तरह जीव आत्मा प्रमात्मा दी अंच है इस करके जीव आत्मा दा प्रमात्मा नाल सिद्धा स्वंद हुंदा है पर जीव आत्मा दा आपस विच इस तरह दा कोई सिद्धा संबंद नहीं हुंदा प्रमात्मा अते जीव विच स्मान तावा अते विशेश तावा प्रमात्मा जीवात्मा दे अंदर रेंदा है ओही जीवदा सच्चा हे तैशी है अर्थात हित करन वाड़ा है प्रमात्मा विशाल चित है जीवात्मा दे प्रमात्मा एक ही जगा हिर्दे विच रेंदे हन बस फर्क सिर्फ इनना ही है के परमादमा दा मुख जीव वल है पर जीव दा मुख माया वल है वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू माया यह दो तरह दी हुदी है योग माया अथे जड माया यह प्रमात्मा दी अंध्रूनी शक्ती है इस दाल प्रमात्मा कुझ कर देवे कुछ कर देनों रोक देवे जान जो चाहे उल्टा कर देवे ए सब ओ योग माया दी शक्ति नाल करदा है जड़ माया ए जड़ होनते भी चेतन सुरूपदा कम करदी है ए भी तिन तरादी हंदी है जड़ माया, सुखम माया, अते चेतन माया ये सिर्फ प्रमातमांदी शक्ति नाल ही कम करदी है जिमें साड़ा शरीर कम करदा है जुदों तक आत्मा साड़े शरीर विच रेंदी है ओदों तक साड़ा जड़ रूपी शरीर चेतन हो के कम करदा है इस तो वाद जड़ों जीवा आत्मा साड़े शरीर विचे निकल जान्दी है तां साड़ा शरीर फिर जड़ रूप हो जान्दा है कोई इसनू जला दिन्दे हन कोई दवा दिन्दे हन कोई पाणी विच बहा दिन्दे हन जां कुझ इसते दहीं लाके उल्टा टंग दिन्दे हन तां जो पंची इसनू खा सकन पर ए इनना तिनना जगतां स्थूल जग सूखम जग कार्ण जगत तों बाहर नहीं है स्थूल जगत सूखम जग कार्ण जगत विच पंच किसम दे क्लेश हन अविद्या अग्यान असिम्ता अंधकार हनेरा राग लगाव दवैश दुश्मनी अवनिवेश बहुत दाड़ तिन प्रकार्दे ताप हुंदे हन अधियात्मिक ताप, आध दैविक ताप, आध पोतिक ताप, तिन प्रकार्दे शरीर हुंदे हन स्थूल शरीर, सूखम शरीर, कार्ण शरीर, तिन प्रकार्दे कर्म हुंदे हन संचित कर्म, प्रार्वद कर्म, क्रियामान कर्म पांज प्रकार्दे कोश हुन्दे हन अन्न मैं कोश, प्राण मैं कोश, मनु मैं कोश, विज्यान मैं कोश, आनंद मैं कोश तिन प्रकार्दे गुण हुन्दे हन तमों गुण, रजों गुण, सतों गुण पांज ततहन, मिटी, पाणी, अग, हवा, आकाश जड माया दा सुरूप एप परमात्मा तो परकाशित है पर परमात्मा उथे है जिथे पहुंच नहीं सक्दी परमात्मा तो विनाइस दा कोई वजूद नहीं है जिमें परशामा सूर्ज दे बिना नहीं रह सक्दा पर जिथे सूर्ज दा परकाश हुंदा है उस दी उल्ट दिशावल छा हुंदी है जिथे सूर्ज दा अशल परकाश हुंदा है उथे परचाई नहीं पहुंच सक्दी प्रमात्मा जीव अते माया नू नियंत्रित करन वड़ा है जीव आत्मा दे अनंद रूपी प्रमात्मा दी अंश हुन्दे होए भी अपने अनंद नू प्राप्त ना करन दा एक ही कार्ण है अते ओ है अग्यान में इस्तिती जिमें जिमें जीवदा ग्यान वद्धा जन्दा है तिमें तिमें ससंग द्वारा बुरे कमा तो वचना शुरू हो जन्दा है अते शुब कम करन लगदा है जदों इस रस्ते ते चल दे हुए इस दी त्रक्की हुंदी है ता ससंग दी किर्पा नार शुब कम कर दे हुए नरकाद नू छट के स्वर्गदा दिकारी हो जन्दा है जदों होर जदा ससंग अते महा पुर्शानदा साथ मिलदा चला जन्दा है ताए पगदी करन लगदा है जिस दे फार्ज रूप जीवातमा नू पंच परकारदी मुक्ती मिलदी है वो है साख्य मुक्ति, सारूप्य मुक्ति, सालोक्य मुक्ति, सायुग मुक्ति, सायुक्त मुक्ति इसनों प्रांत ही जीवात्मानू कैवल्य मुक्ति दी प्राप्ति हुंदी है कैवल्य मुक्ति वेच जीवात्मा प्रमात्मा वेच एक मिक्ता प्राप्त कर दी है इक मिक्ता प्राप्त कर्म तो वाद भी संसार वेच प्रेमा पक्ति कर लेई संत महापुर्ष बन के अउंदी है कोई भी जीव आत्मा अपने असली शुरूप नू नस्ट नहीं कर सक दी जिमें संसार वेच कोई मनुख आत्म हत्या करके अपने शुरूप नू नस्ट कर दिन्दा है पर वो अपनी आत्मा नू नस्ट नहीं कर सकदा उसे तरह सायुक्त मुक्ति वाड़ा जीव प्रमात्मा वेच रेंदे होए भी अपनी वेस्सिम्रित्ती नहीं करदा इब्रम ग्यान्यांदी गती हुंदी है वो इसनू प्राप्त करन तो वादवी संसार वेच जनम लेंदे रेंदे हन जेकर सदा वास्ते कैवल्य मुक्ति विच आत्मा लीन हो जावे ना संत महाबुर्ष गुरू आद बन के संसार विच नहीं आ सकदे संसार वेच चार प्रकार दे व्यक्तित वहंदे हन उना विच्चों दो माया दे अदीन अते दो माया अतीत हुंदे हन माया अदीन जीव जो जीव माया दे अदीन हन जिमें पतंगा अग विच सुख मनके जा अग विच्चों सुख दी पाल करके पवरा फुल विच्च सुख मन के उस विच्चों सुख दी पाल कर दे तडप तडप के मर दे हन उसे तरह ये जीव संसार दे विशे विकारा विच्चों खप खप के सुख खोश दे होई मर जन दे हन दूसरे प्रकार दे माया दीन ओम नुखान जो ससंग रूपी माधी गोद विछ बैठते होए गुरूतों सत बचन रूपी लोरियां सुनदे होए अपनी सत सुरूप आत्मानू प्राप्त करके सचित अनंद रूपी प्रमात्मानू प्राप्त करन्दी कोशिश विच्च लगातार लगे रेंदेहन। माया अतीर जीव ए जीव प्रेम पक्ती दी उच्टम सीमानू प्राप्त करके संत महापुर्ष बन गए अते ए सचित आनंद रूपी प्रमात्मा विच हमेशा जागरित रहन दे हन ओ जीव आत्मा जिसने आद कालतों कदे भी मायावल देख्या ही नहीं अते प्रमात्मा दे सचित आनंस रूपनू छड्या नहीं उननू इस माया रचित संसार विच आउन दी लोड ही नहीं पई प्रमात्मा दी पक्ती करन तो पहला तिन गल्लांदा ज्यान होना बहुत जुरूरी है ए हन संबंध अविदे मकसद परियोजन संबंध साड़ा प्रमात्मा नाल की रिस्ता है साड़े विच ते प्रमात्मा विच की की अंतर है अते की की सांज है अविदे प्रमात्मा नाल कि में मिले आ जावेगा कई अपने ग्यान दे अदीन होके चारों दिशावां दी जात्रा करी जा रहे हन कई मंतर जाब कर दे रहेंदे हन कई मंतर जाब दा अनंद लेंदे होए खोर कुछ सुनना जा समझना नहीं चाओंदे जो के गल्ट है इस रास्ते विच आखरी पोड़ी तक सुनन, समझन, अदे पुच्छन दी जरूर्त पैंदी रहेगी परियोजन इस दा मतलव है के सनु प्रमात्मा तो मंगना की है कई लोग प्रमात्मा नू बाणिये दी दुकान समझ के वैठे होए हन जो चीज उन्हा नू इस संसार्चो नहीं मिल दी ताओं लोग उस चीज नू प्रमात्मा तो मंगन दी कोशिश कर दे हन अते प्रमात्मा दी पक्ती दा नाटक कर दे रहन दे हन मंगना है के पक्ती कर दे होए इनना ग्यान देो के अपनी खुशी वेच खुश रहके पक्ती दी त्रक्की मिल दी रहे वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू संसार विच दो किश्म दे सुख हन एक सच्चा सुख अते एक चूठा सुख सच्चा सुख जो लगातार वद्दा रहे जो हरेक पल मौजूद रहे उस दा हुण भी लाब मिले अते वाद विच भी उस दा लाब मिलदा रहे चूठा सुख जो लगातार कटदा रहे एक हर पल मौजूद नहीं रहेंदा इस दा हुण भी दुख मिल सकदा है पर वाद विच तान दुख ही मिलदा है सच्चा सुख जित्थे महात्मा अते चंगे पगत प्रमात्मा नालचित लगा लेंदे हन ताँ उसे विले उननौ उसक्ष अते शांती दा एसास होन लगदा है जिन्नी उनन दे मांदी कागरता वद्धी जन्दी है उसे तरह उनना दा सुख वादा चला जनता है जोदों भी पगत उस परमातमानू उननी ही कागरता नाल एक सेकंड ले भी याद करदा है ता उसे वक्त उसनू वो सच्चा परमातम सुख प्राप्त हो जनता है पगत नू उस समेता सुख मिलदा ही है नाल ही ओ आनन्द रूप परमातमान दे होर नजदीक होई जनता है चूठा सुख जदों कोई जीव किसे भी कर्म नू बहुत इच्छा रखके करदा है जिमें खाना पढ़ना अपना गुणगान सोनना दौलत एश्वर्ज वर्गा ता उसनू जो पहली वार सुख मिलदा है पर उसे वस्ता विच ओही कर्म दुवारा करना उस सुख नहीं मिलदा जो पहली वार करनार मिलदा है तीसरी वार उस तों कट अते चौथी वार उस तों कट सुख मिलदा है बार वार कोही कर्म करना सुखता नहीं मिलदा पर दुखदा एहसास जुरूर हों लगदा है जिमे के पहली वार रसगुला खान ते बहुत सुख मिलदा है दूसरा तीसरा चौथा पंजमा रसगुला खान नाल उस तों बहुत कट सुख मिलदा है छेमा रसगुला खान नाड उस जीब नू पहले रसगुले तों छे गुणा जादा सुख मिलना चाहीदा सी पर हुंदा उस दे उल्ट है के बार बार उही चीज खान नाड उस नू उल्टी दा अहसास होन लगदा है जो के दुखदा रूप है इसे तरह एस सुख भी कटदे करम बलवदा है जो के कोई भी कर्म पहली वार करन ते सानू जिन्नी मात्रादा सुख मिले आ उसे नू जे किते भी वैट के जाद करांगे ताँ उन्नी ही मात्रादा अनंद नहीं मिलेगा किसे भी माया रचित करम करन ते साड़े अंदर प्रमात्मावलों दिती गई जो शक्ती संचालित हुन दी है ओ हुन लई निसफल ही है निसफल अर्थात वेकार हो जान दी है क्योंके ओ प्रमात्मावल समर्पित होके कीते होए करम नहीं हुन दे बलके उस दे उल्ट साड़े कदम मायावल वद रहे हन इस करम फल नाल सानू अगे भी बंदन ही पैंदे जानगे जो के एक कर्म कर्ण तो बाद भी दुख रूप अवस्ता विच्च साड़े प्रारवद विच्च एकठे हुन दे जानगे ब्रह्म जीव माया एतिन शक्तियां आते अनंत हन इस तो एवी सिद हुन दा है के जीव कोड सुख नूखो जन दे केवल दो ही मारग हन वो हन प्रमात्मा दा मारग अते माया दा मारग कोई तीसरा मारग ना ता सी ना है अते ना ही होवेगा आहे गुरू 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 वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू ग्ञाननी दिया साथ पूमेकावा हन अगयान परांती अर्थात पुलेखा आवरन पूरुक ग्यान अर्थात सिद्धा ग्यान असिद्धा ग्यान दुख न विर्ती ते त्रिप्ती इस सते पूमिकावां आतमांदी तरकी दियां अवस्थावां हन हते एक तो एक वड़ियां हन चौती पूमिका तो वाद सादक दी मर्जी हुंदी है के पो अगों जनम लवे जन ना लवे पर इस पूमिकाविच उसनू परमातमांदी प्राप्ती नहीं हुंदी क्योंके उस दे कतर हुए कर्म जोके केवल गुरुदी किर्पा नाल नस्ट होने हुंदे हन उन नस्ट नहीं हो पान दे जेकर सादक बिना प्रेम पक्ती दे बिना संपूर्न समर्पन दे अपने ग्यान अते योग वल नाल परमातमा नुप्राप्त कर लेंदा है तह परमातमा छोटा हो जावेगा अते योग सादना वड़ा हो जाएगा जोके संब्व ही नहीं अते पगवान दी कोई भी चीज लिमिट विच नहीं है इस करके उस दे जिनने भी पक्त संत अवतार जिनना जान सके उनना ने उसनू उनना ही कथन कर दिता उस दा पूरा ग्यान आज तक किसे नू भी नहीं होया उस दा संपूर्ण ग्यान तां उसनू ही हो सकदा है जो उस जिड़ा होवे जां उस तों भी वड़ा होवे पर परमात्मा देतां कोई बराबर ही नहीं तां कोई वड़ा की होवेगा इस करके उस दा पूरा ग्यान किसे नू नहीं हो सकदा संसार विच तिन प्रकार दे जीवां दे सुवा हों दे हन लैना लैना अते सिर्फ लैन दी कामना ए सवार्थ नू बदाउंदा है लैना देना ए बिवहार नू बदाउंदा है देना देना ते सिर्फ देना ये प्रेम नू बुदाउंदा है, सच्चा प्रेम ही प्रमातमादी पगती वेच सहाय कहुंदा है इस दे कई रूप हुंदे हन, जिमें, दास प्रेम, सखी प्रेम, अर्थात मित्तर प्रेम, बातसल प्रेम, अर्थात ममता प्रेम, शांत प्रेम, माधुर प्रेम, प्रेमानन आद, इस तरह कर्म भी तिन प्रकार दे हुंदे हन, संचित कर्म, प्रारवद कर्म, क्रियामान कर् संचित कर्म जड़ा अनाद कालतों जीव द्वारा कीते हुए कर्मा द्वारा बने हुए फल रूपी कर्म हन्त प्रारवद कर्म संचित कर्म देव फलां दा बहुत छोटा जिहा पाग कर्मा दा समू जिसनु जीव हुन भी पोग रहा है ये प्रारवद संता महापुर्षा अवतारा नू भी पोगणा पैंदा है जिमें श्री क्रिशन जीदे अंतिम समे वेच पैर वेच तीर लगणते श्रीर नू छड़ना क्रियमान कर्म हुन जो प्रारवद है उस विच चंगे माडे कर्मा नू बदा आके अगला प्रारवद त्यार करना जो अनन्द गान नू हरी का आखान नाल मिलदा है जां किस सेठ नू अपने समने पे खाने तो मिलदा है जां इंदर नू स्वर्ग लोग विच मिलन वाले खाने तो मिलदा है इनना तिनना दी श्रीर दी अवस्ता अते पदवी वक वक हुंदे होये वी इनननू मिलन वाला सुख इको जिहा हुंदा है इस विच रती पर वी फर्क नहीं हुंदा सुख चार प्रकार दे हुंदे हन जड जमा जड जन सन्जोग सुख चेतन जमा चेतन संजोग सुख चेतन जमा चेतन प्रेम संजोग सुख जड़ जमा जड़ जन सहाइक सुख जां संसारी सुख इतमो अते रजोगुन दे मिश्रन नाड़ बनया सुख हुंदा है जड़ जमा चेतन जन संजोग सुख जां आत्मा दा सुख क्योंके मन जड़ है आत्मा चेतन है अतेस विच जो आत्मा है वो प्रमात्मा दा अंश हुन्दा है इसलई इस विच प्रमात्मा दा कुछ एहसास है पर ये असल सुख नहीं जो के सतो गुणी द्वारा पो ग्या जन्दा है चेतन जमा चेतन संजोग सुख ब्रह्म आनंद निर्गुन निराकार दा सुख एह ब्रह्म ग्यानिया दा सुख है क्योंके इस विच आत्मा ही प्रमात्मा नाल संजोग करके पक्ती कर दी है एह सुख बिना गुरुदी किरपातों नहीं मिल्दा एह अनंत मात्रदा सुख हुंदा है अते सुधी भी हुंदा है अते थे राम कृशन वाहिगुरू अते अल्ला शवद भी नहीं पहुंच पौंदा चेतन जमा चेतन प्रेम संयोग सुख जा प्रेम आनंद सुख ब्रह्मा आनंद प्राप्त करके जदों प्रमात्मा तो सच्चा अते दैवी प्रेम मिल्दा है तह मुनुख दी चेतना बदल के अपना जनम सार्थक बना लेंदी है पामे ओ जीवात्मा जंग्ला विच जा संसार विच रेंदे होए अपने नित दास देरू विच पक्ती करदी रेंदी है ये पक्ती भी जीवात्मा अपने लई ही करदी है क्योंके प्रमात्मा अंदी किसे भी चीजदा कोई अंत नहीं है चाहे ओ शक्ती होवे, पक्ती होवे, जा प्रेम होवे, जिनने प्रेम नाड़ सी, चोथी अवस्ता विच वैठके पक्ती कर दे हां, ओ प्रमात्मा उस प्रेम नू दुग्णा करके सनू मोड दिन्दा है उस दी हर चीज अनन्त होण करके उस दा प्रेम भी अनन्त होंदा है, इस करके उस दे दास, महांपुर्ष, उस दे अनन्त प्रेम विच नित डुबे रेंदे हन। प्रमात्मा इनना वड़ा है के अनन्त क्रोड ब्रह्मा, विश्नू, महेश, अपनी अपनी तर्ती दे मुख देवता, इस तरह दे कई क्रोड ब्रह्मंड प्रमात्मा दे पैर दे, एक रोम विच वसे होए हुंदे हन। इनना वड़ा वी है प्रमात्मा ओ इतना सूखम भी है के ओ जीवानू जो माइक्रोसकोप नाडवी नहीं देखे जा सकते इस तोक विच दस्यासी सर्व निवासी सदा लेपा तो ही संग समाई। अते जो मिंट विच ही अपनी पूरी जिंदगी बचपन जवानी बड़ा पापो के अगले जनम विच चले जान दे हन। प्रमात्मा उनना दे अंदर वी वैठके उनना जीवान दे रेक छिन दे करमादा हिसाब रखदा। अते फाल दिंदा है। कितना छोटा भी है परमात्मा côt दुनिया विच जे कोई सब तो छोटी चीज है तां ओ परमात्मा है। उस दी हस्ती दा कोई अंत नहीं पाया जा सक्दा तिलंग महला चौथा हरकियां कथा कहाणियां गुर मीत सुनाईयां वले हारी गुर अपने गुर को बल जाईयां आए मिल गुर सिख आए मिल तु मेरे गुरु के प्यारे रहाओ हर के गुण हर पावदे से गुरु ते पाए जिन गुर का पाण मन्या तिन कुम कुम जाए जिन सत गुर प्यारा दिखिया तिन को होंवारी जिन गुर की कीती चाकरी तिन सद बल हारी हर हर तेरा नाम है दुख मेटन हारा गुर से बाते पाई ए गुर्मुख निस्तारा जो हर नामते आएं देते जन परवाना तन बिटो नानक बारिया सदा सदा कुरवाना साहर तेरी उस्तत है जो हर प्रपाव है जो गुर्मुख प्यारा सेम देते न हर पल पाव है जिनना हर से ती पिर हडी तिनना जी प्रवना ले ओए जब जब प्यारा जीम दे हर नाम समाले जिन गुर्मुख प्यारा से वे आतिन को कम जाया ओए आप छुटे पर वार्स्यों सब जगत छडाया गुर्प्यार हर से वे आ गुर्टन गुर्टनों गुर्ः हर मारग दस्या गुर्पुन बढ़ पुनों जो गुर्षक गुर्षे मदे से पुन पुराणी जन्नान क्तिन को बार्या सदा सदा कुरवाणी गुर्मुख सखी से हिलियां से आप हर पाईया हर दर्गे पेनाईया हर आप गलाईया जो गुर मुख नामते आएं दे तिन दर्शन दीजै हम तिन के चर्ण पखाल दे तूड कोड कोड पीजै पान सुपारी खातिया मुख वीडिया लाईया हर हर कदे नाचेते ओ जम पकड चलाईया जिन हर नमा हर चित या हिर दै उर तारे तिन जम नेड़ना वई गुर सिख गुर प्यारे हर का नाम निदान है कोई गुर मुख जाने नान के जिन सत गुर पिट या रंगरलियां माने सत गुर दाता अखी है तुस करे पसाओ हो गुर बिटों सद बारे आ जिन्द तड़ा नाओ सोतन गुरु सावास है हर देश ने हाँ हो बेख बेख गुरु बेख से आ गुर सत गुर देहा गुर असनाम रित बोल दी हर नाम सुहावी जिन सुन सिखा गुरु मने आ तिना पुख सब जावी हर का मारगा की है को कित बिद जाई है हर हर तेरा नाम है हर खर्च ले जाई है जिन गुर मुख हर आराद देहा से साब अड़ दाने हो सत गुर को सत बारे आ गुर बचन समाने तू ठाकर तू साहे वो तू है मेरा माना तुद पाव है तेरी बंदगी तू गुनिंग हीरा आप पे हर एक रंग है आप पे बहर रंगी जोत शुपाव है नान का साही गल चंगी वाहि बूझ का हलसा वाहि गुर capable की वते चार प्रकारदी पक्ती चार प्रकारदी पक्ती हुंदी है तमउ गुनी पक्ती हिंसा करना दूसरे नू मार सुटना पकह रंद करना अनेक तरां दे माया रचित दोश्यानू लक्ष बणा के पक्ती करना रजो गुणी पक्ती संसारी विश्यां तो लेके स्वर्ग आदे पोगानू पौण लेई पक्ती करना सतो गुणी पक्ती करम बंदननू कटन दे लेई पापा नू नश्ट करन अते अनन्त काल दे लई अनन्त मात्रा दे करमा तो रहत अनन्त प्राप्त करन दे लई लक्ष बणा के पक्ती करना निर्गुन पक्ति निरंतर निश्काम पक्ति केवल सचित अनन्द सुरूपनू प्राप्त करके सची प्रीत विच रहन अते नित दास बना के पक्ति करना ब्रह्म ग्यानी जा महापुर्ष नू प्रमात्मा अपना संपूर्ण आरनंध अते ग्यान दे दिन्दा है पर प्रमात्मा महापुर्ष नू श्रिष्टी चलोन पालन करन रख्या करन अते जीवदे कर्मा नू नोट करन दा अधिकार नहीं दिन्दा ये सारे कम परमात्मा खुद ही करदा है कोई भी ब्यक्ति तार्मिक गरंथन उपड़के कुझ भी नहीं समझ सकदा जिमें के एक द्रख्ते एक तोता बैठा बोल रहा है एक पहलवान उसनु सुन के समझदा है के ओ डंड बैठक जहां होर कसरत आद बारे कुझ बोल रहा है उसनु पंसारी समझदा है के ओ सुन्ड मिर्च अद्रक आद बोल रहा है पगज समझदा है के ओ प्रभूदा नाम बोल रहा है जिमें हरियों सीता राम आद हरेक व्यक्ति उस पंची दी असल बोली इसलेई नहीं समझ सकदा क्योंके हरेक व्यक्ति दे अंतह कर्ण विच चार दोश पाय जान दे हन ओ दोश हन परम दोश अपने आपनू आत्मा हुंदे होय वी श्रीर समझी जाना अते निरांतर श्रीर ही समझ दे रहना परमात दोश ए मन बहुत चंचल होन करके थोड़ी देर विच ही बदल जान दा है इत्थों तक के गुरू परमातमा अते बेद दे प्रतीवी इस दे मान ने बदल जान दे हन विपरविक्ता व्यक्ती इसे दोश दे कार्ण अपनियां कमजोरियां नू छुपाउंदा है अते उननों होर तरीके नाड पेश करके पाखंड करदा है करना पाटो माया विच बनने होई जीव दा दिमाग सीमित है अते इस करके ए जीव आत्मा अग्यानी है ग्यानी नहीं इसे करके माया विच बन्या मन अते बुद्धी अनुसार उस दिवे देश दियां गलानू समझन दी कोशिश करदा है जिते माया परवेश ही नहीं कर सकदी व्यक्ति उस नुँ आपने अनुसार समझन दी कोशिश करदा है जो ओ कर नहीं सकदा इस करके किसे वीतार में गरंथ नुँ समझन लेई किसे महापुर्षदी लोड हुंदी है जिमें गुरवानी विच लिखिया है संत का मारग तर्म की पौडी को बढ़ पागी पाए कोट जनम के किल विखना से हर चरनी चित लाए इसे लई ही महापुर्षदो समझना इस लई वी श्रेष्ट है क्योंके उस अड़ी आतमे कवस्ता नू ठीक ठीक समझ के उस अनू सारसा नू उपदेश कर दे हन शिरी गुरु गोविन सिंग जी ने जहे महापुर्षद वरे किहा है आतमरस जे जान ही सो है खालस देव प्रव मैं मो मैं ताश मैं रंचक नाहिन पेद इसलई गुरु अते प्रमात्मा प्रती शर्द विचरती पर वी फर्क नहीं होना चाहिदा ये दोनों एक हुंदे होए वी सानू दो परतीत हुंदे हन अजहे गुरु नू ही गुरु ब्रह्मा विश्णू अते महेश के हा गया है क्योंके गुरु ब्रह्मा जो सानू सचित आनान्स रूप प्रमात्मा दा ग्यान करवाँ दे हन अते सच दा मार्ग दस दे हन गुरु विश्णू के साथे ग्यान दी रख्या करदे हन अते साथे ग्यान नू सच दे मार्ग वास्ते उपयोगी बणोंदे चले जन दे हन गुरु महेश्वर जो ग्यान दे नाल और वाड़े अग्यान नू टिकन नहीं दिन दे जिस नाल साथा अंतहकरन शुद्ध हुंदा चला जानदा है क्योंके माया विच ग्रसया जीवता महा पुर्शान नू जान गुरु नू पुर्शान नहीं सकदा ता फिरो प्रमात्मा तक कि में पहुंचेगा माया प्रमात्मा दी ही शक्ती है अते शक्ती मान दी शक्ती शक्ती मान दे वराबर हुंदी है इसलिए जदों जीवात मंदी पगती चंगी ये वस्था विच पहुंच जावेगी अते उस दा अंतह करन अर्थात मन पूर्ण रूप विच शुद्ध हो जावेगा तद गुरु ही किर्पा करके प्रमात्माना सच्चा प्रेम अते प्रमात्मान दे आनंद तो ही आनंद युक्त करा देंगे जिमें किसे द्रख्त दे टानेया पत्ते फुल अते फाल उसे द्रख्त दे दास हुन देहन अते उसे द्रख्त दे निरपर कर देहन उसे तरा जीवात मा प्रमात्मान दी नित दी दास है इसलिए उसदा कम सिर्फ प्रमात्मा दी सेवा करना है अते प्रेमतों इलावा उप्रमात्मा कोड़ों कुछ नहीं मंग दी जिमे नरसिंग अबतार विच पहलाद नू ईश्वर ने किहा के वर्मंग तां प्रहलाद ने सोचिया के लगदा है मेरे अंदर कोई इच्छा बाकी रह गई जिस करके प्रमात्मा ने मैंनू वर्मंग लई किहा है प्रलाद ने किहा जे वर्देना चौंदे हो तां ये वर्दे हो के आप जी दे सचे वर्दो विना किसे हो चीज दी कोई कामना ही ना रहे प्रमात्मा इनना पूर्ण है के जे पूर्ण विचों पूर्ण कड़ देए तां भी पूर्ण बचदा है किसे वड़ी चीज विच जे कर छोटी चीज पाई जावे तां वो हिल दी रहेगी पर प्रमात्मा इनना पूर्ण है के उस विच रतावी जगा खाली नहीं है के ओ हिल सके क्योंके ओ प्रमात्मा ही सब कुझ है अते उसे विच सब कुझ है इसे करके ओ स्थेर अते अटल है इसे लई महापुर्ष अते गुरुजन पक्तिकर्न वेले माननू इकागर होन दी हदायत दिन्दे रेंदे हन क्योंके प्रमात्मा भी पूर्ण स्थेर अते अचल होन कान सब जगा इको जेहा प्रकाशमान है ग्यानियान दा सच्चित अनन सुरूप होके अते पक्तान दा सुरूप लेके मन जिनना एकागर होन दा जावेगा अते ठहरा आउन दा जावेगा तां उनना ही उस संपूर्ण ब्रम दा एहसास होन दा जावेगा पर शर्थ ए है के वो एकागरता किसे संसार्क विशे विकार दी ना होवे इसलए एकागरता साधे जीवन दा बहुत महत्पूर्ण अंग है पक्ती मारग लई एकागरता वेहत जुरूरी है वो एकागरता चाहे परमात्मा दे शवदा विच होवे प्रमात्मा दे त्यान विच होवे जां प्रमात्मा नाल प्रेमा पाविच होवे एक आगर्ता सानू बदाउं दे चले जाना चाहीदा है तर्म दे संबंध विच एक आगर्ता किसे किसम दी होवे उस दा वदी जान बहुत लाहे वंद हुंदा है मन दी एकागरता जे में वी अते जित्थों वी मिले उसनु फड़न अते बदाउन दा जयतन करना चाहिदा है पामे ओ एकागरता खाना खांदे समें होवे खाना पकौंदे समें होवे जां किसे किसम दा विवहार कर दे समें होवे पर पूर्न एकागरता विच सुखदा एहसास वन्या रेंदा है पूर्न एकागरता विच सुखदा एहसास इस करकेवी हुन्दा है के उस वक्त मन विच किसे किसंदा संकल्प जां विकल्प नहीं हुन्दा मन केवल ते केवल किसे खास विंदू ते स्थेर हुंदा है विशे विकार ते शब्द त्यान जां पावना ना होवे अते जिमेवी मन एकागरता पकड़दा होवे उसनू बदाउना चाहिदा है इसे परकार पगवान विच्वी एकागरता वदी जन्दी है जो के कर्म अतिपावना नाल पगती कहोंदी है वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु क्योंके मनुखी मन दे तिन प्रकार हों दे हन जिमें जागरित अर्द चेतन अव चेतन जदों कोई मनुख कोई किरिया लगातार करदा रेंदा है ता पहला हो किरिया उस दे जागरित मन विच फिर अर्द चेतन मन विच अते फिर अव चेतन मन विच होन लग दी है उस जगा ते पहुंच के मनुखी मन ठीक तरा नाल किरिया का रहा होंदा है मन दिया तिन्ना अवस्थावां विच जदों ए महसूस होवे के मन जा अंतहकर्ण बाहर नी आखां तो बिना जाइंज कह लईये के मन बारी विशेविकारां तो हटके एक जगा तिक्या रहे ता ये पक्ती मारग लई बहुत ही सहाइक स्थिती हुंदी है मन दी का गरता विच बहुत सारिया शक्तिया चुपिया हुईया हुंदीया हन इतिहास विच जिकर हुदा है कि किसे ने टाई चुली पाणी दे पर के समुंदर खाली कर देता योग बदल जिते स्वर्ग लोग अते मात लोग विच एक नमा स्वर्ग लोग बना देता इस सारिया शक्तिया मन दी का गरता विचों पैदा हुईया शक्तिया हन ए माया रूपी संसार उन्ना ही वड़ा है जिन्ना के प्रमात्मा आप है पर जदों तक असी प्रमात्मा नू नहीं मिल दे उदों तक जीवात मांदा एच करखातम नहीं हुंदा है यार युगा नू मिला के ब्रमा दा अद्धा दिन हुंदा है इन्ना युगा मिच जीव सत्संग तो बिना अते अपने जीवन दे उच उदेश तो बिना जनम जनम दुख्त कलीफां पोगदे हुए बारवार जीव एक बूंद विच्चों पैदा होके एक मुठी पर जीव हमेशा सुख दी पाड विच लगया रेंदा है उस दे हर करम दे पिछे एही उदेश रेंदा है के उसनू कितों सुख मिल जावे जो कदे खत्म ना होवे अते ना ही उसनू कोई साठे तो खो सके पर सानू ए ग्यान नहीं हुंदा के इसनू प्राप्त कर ले असी की क करना है कदों करना है अते कि मे करना है इस करके असी उस लक्ष नू बिना जाने नश्वर करम कर दे रहं दे हां जिवह के एक वारिदी गल है एक मनुख सारी तर्तीदा राजासी परोहिरन दे मौ बिच इन्ना ग्रसया गया के अगले जनम बुच हिरन बढ़िया फिर उस्तो वाद तीसरे जनम बेच एक नकारा ब्रह्मन बनेया जिसनू करों कट दिता गया सी उस्तो वाद ओही हिर्न जो उसने पालया सी ओ अगले जनम बेच राजा बनेया अते राजा जो ब्रह्मन नो अवारा आदमी समझ के उस तों अपनी पाल की चिकवाउंदा सी उस दादास बनेया राजा जन्मा विच इस करके कुम्रहा सी के ससंग तो बिना उस दे जीवन दा कोई उच उदेश नहीं बन सकेया सी जदों के हिर्न पालया होया उस वक्त ए सन्यासी बनेया होया सी सो असीं ब्रह्मा दे अदे दिन विच करम कर दे रेंदे हाँ अते जदों परला दी रात उणदी है तां ब्रह्मा दी अद्धी रात महा परले ही रेंदी है जिस कार्ण हयारा योग प्रमात्मा सारे जीवानू अपने अंदर लुका के ब्रह्म अनुपा विच रखदा है जदो ब्रह्मा दी स्वेर हुंदी है ता निर आवरण ब्रह्म दे लई जिगान्दा है अते हरेक जीव दे अंदर बैठके उस दे नाल आउंदा है उन्ना दे विच बैठा उन्ना दे कर्मा नू नोट करदा हते उन्ना अनुसार फल दिन्दा है जिमें प्रमात्मा दे अंदर रहन विडे जीव दी अवस्ता सी उसे तरह वाहर भी कर दिन्दा है जिमें परलया तो पहला संसार सी हौली हौली ओहो जिहा ही परगट कर दिन्दा है पर जदो महा परलय हुंदी है ता कोई चीज नहीं बच दी सिर्फ प्रमात्मा ही रह जन्दा है इसलिए संत महापुर्ष गुरु जन्द किसे दी सहायता उस अनन्दी प्राप्ति लई उन्नी देर तक नहीं कर सकते जिन्नी देर तक जीवात्मा संत महापुर्षा दे कहे अनुसार अपने अंतह करनू पूरी तरह शुद नहीं कर लेंदी अते संत महापुर्षा गुरु जनादे देश काल वस्तू अते प्रस्तिती नू देख दे होए ग्यान अते विख्यान विच फर्क पाउंदे हन। जिस नाल के जग्या सुनू सहज नाल ही ये गल समझा जाए पर उन्ना दे सिदान वो प्राप्त कीते होए लक्ष तक पहु चौना उस विच कोई फर्क नहीं हुंदा क्योंके साच दा एहसास सवनू इको जेहा हुंदा है त्रीके अलग अलग हो सक देहन गुरु किर्पा नाल ब्रह्म ग्यानी दे उप्रों माया दा पर्दा हट जन्दा है परो पर्दा नश्ट नहीं हुंदा अते माया प्रमात्म अधी शक्ती है फिर भी प्रमात्मा उसनों नश्ट नहीं कर सकदा महा परले विच संसारी नश्ट हुंदा है ना के जड माया अते जीव आत्मा इसलिए प्रेम प्रक्ति रहत कर्म नर्क जान स्वर्ग दे सक देहन अते प्रेम प्रक्ति वाड़ा ग्यान अते योग आत्म ग्यान तक पुजा सक देहन जिस दी अवस्ता ब्रह्म लोग तक हुंदी है सच्चित अनन्स रूप प्रमात्मा नू बिना प्राप्त कीते ओ पगत लोग सच खंड जान बैकउंट लोग तक हमेशा वास्ते पहुंच जान देहन परे पर पूर्पूर्न वस्ता नहीं है उत कैवल्य मुक्ती दी अवस्ता विच पहुंच के ही हुंदी है सच खंड बैकुंट ताम दे विच चार किसम दी मुक्ती प्राप्त कीते हुई जीव ही रह सक देहन लेकिन पूर्ण महापुर्ष कदेवियों थे आ जा सक देहन कैवल्य मुक्ती विच उन्हाने किते होर जाना नहीं हुंदा ओ ब्रह्म विच ही लीन रेंदे हन प्रमात्मा दी इच्छा नाल कुझ आत्मामा इस संसार विच आके पूजा पाठ कर दियां रेंदियां हन ओ आत्मामा पहला तो ही ब्रह्म ग्यानी हुंदियां हन जहे जीव प्रमात्मा दी मर्जी नाल ही उस दे नित दे दास दे रूबिच संसार विच आउंदे हन जीवनु आपना अंतह कर्ण आप ही शुद करना पेंदा है फिर चाहे ओ प्रेम पक्ती नाल होवे चाहे योग साधना नाल होवे जिमे के हर मंदर साहिव दी खुदाई वेले एक योगी तरती दे अंदर समधी स्तित हो के बैठा होया सी उसने अपने प्राणा नू दसमें द्वार ते मन विच बिना किसे संकल्प दे रोक के रख्या होया सी बाद विच गुरू अर्जन देव जी ने उसनू अपनी किर्पा द्रिष्टी द्वारा ब्रह्म ग्यान कराया निर्संकल्प अते पग्ती ना मन जिनना एकागर होवेगा उन्ना ही ओ प्रमात्मादी प्राप्ती दा पातर बनदा जावेगा अकर्तापन कर्म ना करना ता सिर्फ महापुर्शा अते अवतारां विच ही हो सकदा है उदारन दे तौरते एक वार करवा चोह दे वर्त समय शाम दे विळे श्री क्रिशन जी दियां जिनियां वी राणियां सन उन्ना ने किहा के इस दिन किसे ब्रह्मन नू पोजन खुआया जावे ता वहत शुब फल मिलदा है पते जे गुरू नू पोजन कराया जावे ता हजारां ब्रह्मना नू पोजन कराउन दे बराबर हुंदा है इसलए असी सारियां ने अपने गुरू नू पोजन खुआना है किर्पा करके नदी पार करनदा कोई साधन बना देओ तां शिरी क्रिशन जी ने कहा इस समय तक कोई साधन नहीं बन सकदा पर तुसी नदी नू कह देना के जे कर आज तक मैं किसे इस्त्री नू ना छूहया होवे जग गंदे पाव नाल ना विख्या होवे ता रस्ता दे दे वे नहीं ता ना दे वे सारिया राणिया ये सुनके हस पईया के शिरी क्रिशन जी दे साधे नाल रहें दे होए अते संताना दे हुंदे होए एक अलके में संभव हो सक दी है पर उन्ना ने नदी कोल जाके इस सारा को जाख्या ता नदी ने उन्ना नूरा दे दिता उस समे उन्हा दी हरानी दी हद ही ना रही उस्तों बाद जदों ओ गुरू द्रवासा रिशी कोल पहुंचियां ता उन्हा ने आपनिया थालियां रिशी अगे कर देतीया रिशी ने एक छोटा जेहा टुकडा चुक के खा लेया अते कैदितता के उन्नाने पोग ला लेया है इस सुन के बाकी सारियां राणियां ने भी कहा के उन्ना दा पोजन भी छक लेया जावे जदो रिशी दुरवाशा ने सारीया राणिया दा पोजन खा लेया ता राणिया ने कहा गुरु जी साड़े वापस जान दा कोई साधन नहीं है आउंदे होई ता शिरी कृशन जी ने साधन बना देता सी हुन तुसी कोई साधन बना देो तद गुरु दुरवाशा रिशी ने कहा के नदी नू कह देना के जे कर मैं पूरी जिंदगी विच पतली का आतों इलावा कुछ ना खाया होवे ता रस्ता दे दे वे नहीं ता ना दे वे उस समय सारीया राणिया ये सुन के हैरान रह गईया के साधे समने ता गुरु जी ने सारा खाना खादा है पर जदो राणिया ने नदी गोल जाके इस तरह के हा ता नदी ने रा दे दिता इस दा पाव ए है के उस सुखनू पोगदे होए वी सुखनू महसूस नहीं कर रहे सन उनना दी सम वस्ता बनी रहें दी सी उ कर्म करदे होए वी अकरता ही सन जो सुख विच सुख ना महसूस करे अते दुख विच दुख ना महसूस करे अते उस दी सम वस्था स्थिर तोरते बनी रहे उसनू ही अकर्ता मन्या जा सकदा है कर्ता वन वाले दे ही कर्तब हुन्दे हन अकर्ता दे कोई कर्तब नहीं हुन्दे उन्ना महापुर्शान्दा कोई भी कम स्वै निर्मित विनोध मातर ही हुन्दा है फिर ओ चाहे गुरु नानक देव जी बनके पूरे संसार विच ग्यान दा उजाला करे अते जां गुरु गोविन सिंग जी बनके युद्ध करे असी प्रमात्मा जां गुरु नू जिनना तो खा दिन दे हां उन्ना सानु प्रमात्मा ते गुरु तो तो खा मिलदा है कोई भी रिष्टा किसे दूसरे दे सुख लेल कुछ नहीं करदा अते ना ही कर सकदा है क्योंके वो रिष्टा ता हुण ही बनया है पर जीवात्मा आद अनन्त है अते हरेक जीवात्मा दा कर्म सिर्फ आपना सुख हो जन लई ही प्रयतन शील है सारे नकली प्रेमीदा पखंड रच के आपना सुख ही खठा करन दी कोशिश कर दे हन सचाहित करन वाडाता केवल एक महापुर्श ही है क्योंके उस महापुर्श नू आप अनन्त का लई अनन्त मात्रा विच सुख मिल गया है रेक जीवात्मा वो सुख नू खोज रही है पर वो अपने रिष्टियां दी आड विच खोजन दी कोशिश कर दी है जो उनना विच नहीं है क्योंके जीवात्मा दा असली मकसद सुख प्राप्त करना नहीं बलके अनन्द प्राप्त करना है महापुर्शानू अनन्दी प्राप्ती हो चुकी हुंदी है उस दे करम बंदन कट चुके हुंदे हन इस करके सुख प्राप्ती वल प्रेर्थ नहीं हुंदे इसलेई महापुर्शान दा कोई भी कम अपने लेई नहीं हुंदा बलके ओ दुनिया नुभी अनन्द प्राप्ती दा रादस दे हो उनन दा पला कर देहन इसे करके ब्रह्म ग्यानियां दा हर करम समाज यते दुनिया दी पलाई लेई ही हुंदा है गुर्वानी बिच्वी लिख्या है ब्रह्म ग्यानी एक उपर आस ब्रह्म ग्यानी का नहीं बिनास ब्रह्म ग्यानी के गरीबी समाहा ब्रह्म ग्यानी पर उपकारों माहा ब्रह्म ग्यानी के नाहीं तंदा ब्रह्म ग्यानी लेतावत बंदा ब्रह्म ग्यानी के होई सोपला ब्रह्म ग्यानी सोफलफला ब्रम ग्यानी संग सगलोदार नानक ब्रम ग्यानी जपै सगल संसार जिमें जब जी सहे विच आखर विच लिखिया है के चंगयाईयां बुरयाईयां वाचय तर्म हदूर चंगा जा बुरा कर्म उस दे तर्म रुपी सुबा आते निर्पर करदा है जिमें बर्फदा तर्म रुपी सुबा है ठंडा रेना कर्मी अपो आपनी के नेड़े के दूर अपनी बुद्धी अते सुबाना जो कर्म करदा है उसे दे हिसाव नाल प्रमात्मादी नजदी की अते दूरी प्राप्त करदा है इसे करके गुर्वानी बिच फुर्मान है के जिन्नी नाम ते आया गए मसकत काल ना निकते मुखुजले के ती छुटी नाल जिन्ना जिन्ना ने नाम नू शर्दा विश्वास अते उच लक्ष बना के ते आया है वो जन्मरंदे चक्रांतों आजाद हो गए मते के वल इन्ना ही नहीं उन्ना ने खुर्णा नूवी नाम दे सहारे इस संसारतों पारहून विच सहायता कीती गुर्वानी विच फुर्मान है सलोक कर्ण कार्ण प्रव एक है दूसर ना ही कोई नानक तिस्बले हारन जल्थल महियल सोई इस दा मतलब है प्रमात्मा दी शक्ती तो बिना जीव आत्मा इस तरह मुर्दा है जिस तरह आत्मा तो विना श्रीर मुर्दा हुन्दा है यही कार्ण है के जीव आत्मा प्रमात्मा दा जीव है अते उस द्वारा कीता गया हर एक कर्म प्रमात्मा दी शक्ति द्वारा ही हुंदा है जिमें विजलीता ओही हुंदी है चाहे उस नाल पक्खा चला के ठंडी हवा लवो जां फिर हीटर जला के अपने कमरे नुगर्म करो प्रमात्मा कर्म कर्म दी शक्ति जरूर दिन्दा है कर्मी आपो आपनी के नेड़े के दूर मतलव के प्रमात्मा दी शक्ति द्वारा किते हुए कर्म ता जरूर हुंदे हन पर उस शक्ति नू दिशा मुनुख दी अपनी बुद्धी ने ही दिती हुंदी है अग्यानी केंदा है के कर्ण करौन वाड़ाओ खुद है पर गंदे संसकार आदमी दे आपने हुंदे हन इस परकार नाल इंसान आपने कीते कर्मा विच जिस तरह दी वुद्धी लगाएगा उसे तरह उप्रमात्मा दे नस्दीक जां दूर हुंदा जाएगा जेकर परमात्मा सारा कुछ आप ही करवाउंदा है ता उस परमात्मा नू की लोड़ पई है के ओ रेक जीव दे अंदर बैश के उस दे कर्मा नू नोट करें अते उन्हा कर्मा दा फाल दे वे परमात्मा कारक बना के बेश दा है अते खुद भी आउंदा है ता क्यों नहीं सब नू दुखां दो मुक्त करके अपने अनान सागर विच डवो लेंदा जदों तक जीव गुरू दी किर्पा अते मेंत नाल अपने मननों शुद नहीं कर लेंदा तद तक किन्ना भी वड़ा महापुर्ष उस जीव नू मिल जावे पर उसनू अनन्द प्राप्त नहीं हो सकदा पहला गुरू तार्ण करन ते गुरू साड़ा मार्ग दर्शन करेगा अते उपदेश देवेगा उस्तों वाद हर तरह नाल साड़ी संबाल करेगा अते साड़े संस्यान अपने ज्ञान नाल दूर करेगा पर उसलेई शर्ट एह हंदी है के साड़ा मन बुद्धी अते आचरन गुरू दे कहे अनुसार होवे अंत विच जदों अंतहकन शुद्ध हो जावेगा तद दिब्य प्रेम अते पर्म आनन्द गुरू ही देवेगा अन्तहकर्ण शुद्ध कर्ण तक ही साड़ी मेंत होन दी है उसतों वाद सिखनू नाता कुछ कहन दी जरूर्ट होन दी है अते ना ही उस दे गीतियां कुछ होन दा है जो करना होन दा है तो गुरू ने अपना कम खुद ही करना ह backyard है वाहे गुरू आहे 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 गुरू-ट्यान साधना शुरू विच दस्या ग्यासी के ब्रम दियां अनंत शक्तियां हन अते ब्रम दी हर चीज अनंत है पर ब्रम दियां दो शक्तियां पर मुख हन जीव शक्ति अते माया शक्ति पिछे दस्या गया सी के शक्तियां दो तरानिया हुंदिया हन जड माया अते योग माया पाव वाहरी अते अंत्रिक शक्ति जड माया वारे पिछे दस्या गया है योग माया विच आत्मा दा अस्तितव वधाया जन्दा है जिमें मुलतानी मल ने जदो गुरू नानक देव जी अगे बहुत बेंती किती के गुरू जी अपनी माया तो ताँ गुरू जी ने मुलतानी मल नूं माया विखाई सी इसे तरह अर्जुन दे बहुत बेंतियां करनते श्री कृष्ण जी ने अर्जुन नों आपनी माया विखाई सी इसे तरह बगदाद देपीर दस्तगीर ने गुरुनानक देव जी तो पुछिया सी साधे कुराने पाक विच हजुरत साहिव ने तिन आकाश अते तिन पाताल दसे हन वते हिंदू तरन विच सत आकाश अते सत पाताल दसे गए हन पर तुसी कैंदे हो के लखा आकाश अते लखा पाताल हन इस करके उसने गुरुनानक नू किहा के तो हड़ा कैना कुफर है इस ते गुरु नानक देव जी ने किहा के जिन्नी जिस दी समझ हुंदी है वो उन्ना ही केंदा है तद गुरु जी ने किहा के असी तो हनू विखा सक दे हां तुसी साथे नाल चलो दस्तगीर कहन लगा तुसी मेरे वेटे नू अपने नाल ले जाओ जे कर उसने लखां आकाश अते पाताल वेख ले ता मेरी तसली हो जावेगी तद गुरु जी ने दस्तगीर दे वेटे नू किहा के अखां बंद कर उस दे अखां बंद कर दे ही ओ आकाश नू चड़ गए तद गुरु जी ने उसनू लखां आकाश अते लखां पाताल दिखाए पातालां तो वापस आउंदे होए की देख्या केक जगा संगत इकठी होई होई सी उते परशाद बंडिया जा रहा सी तद गुरु नानिक देव जी ने मिटी दे वरतन विच उसनू कड़ा परशाद पार के दिता अते वापस आके वैठ गे पीर दे बेटे ने अपने पिता नू दस्या के उसने गुरु जी दे नाड जाके लखां आकाश अते लखां पाताल वेख ले फिर उसने कड़ा परशाद दाबरतन पीर दे अगे रख दिता इस सारा कम कुझ ही पला विच हो गया इसे प्रकार जदों क्रिशन जी अपने त्यान विच बैठे सी तांके से दसन थे के ब्रह्मा है जो क्रिशन जी दे दर्शन करन आये सन जदों दरवाजे थे पहरेदार ने पुच्या के तुसी अपनी पशाण दस्यो तांके मैं क्रिशन जी नूं दस दिन दा हां तां ब्रह्मा जी ने कहा उना नूं कहो के ब्रह्मा आये हन जदों पहरेदार क्रिशन जी नूं दस के बापस आया उसने ब्रह्मा नूं पुच्या के श्री क्रिशन जी ने कहा है के केड़ा ब्रह्मा तद ब्रह्मा ने कहा चार मुखाँ वाला एक ही ब्रह्मा है जाओ अते क्रिशन जी नू एउं दसो जदो पैरेदार श्री क्रिशन जी नू दस के वापस आया ताओ ब्रह्मा नू शिरी क्रिशन जी दे कोल ले गया उस विले शिरी क्रिशन जी ने ब्रह्मा नू दस्या के तुसी एकले ही ब्रह्मा नहीं हो बैठो ते अखां बंद करो मैं तो हनू दिखाऊं दा हां के किन्ने ही ब्रह्मा हन जदो ब्रह्मा ने अख़्ा बंद कीतियां ता ब्रह्मा नों विखाया के किनी किसम दे ब्रह्मा हन कोई दस मुहाँ वाला ब्रह्मा, कोई पंजाब मुहाँ वाला ब्रह्मा, कोई सो मुहाँ वाला ब्रह्मा, चार मुहाँ वाला ब्रह्मा, लखा मुहाँ वाला ब्रह्मा, इस अनंत क्रोडा ब्रह्मंदा विचों, एस सब तों छोटे वाला ब्रह्मंद है, जिस विच तुसी रहे हो इसलिए तुसीं केबल चार मुहां बाड़े ब्रह्मा हो अगों हरेक ब्रह्मंड दे आपने अपने काइदे कानून हुं दे हन फिर श्री कृष्ण ने कहा के हुण अखां खोलो फिर जद ब्रह्मा श्री कृष्ण जी दे पैरीं पैके खेमा याचना कर लगे के गुरु नानक देव जी अथे श्री कृष्ण जी ने जो कुछ भी दिखाया ओ सब अपनी योग शक्ती नाल ही दिखाया सी अ योद्या दे बाहर जदो गुरु नानक देव जी वैठे सी ता उते उच्च कोटी दे कुछ पंडित उना नाल गल का रहसन गुरु नानक देव जी नू ए पुच्या गया के गुरु अते महात्मा की हो जहे होने चाही देहन जिनना दे कहे अनुसार असी चल लिये तद गुरु नानक देव जी ने दस्या के महात्मा ते गुरु ओ होवे जो ब्रह्म निष्ट अते स्रोता निष्ट दे सब तरह दे शंक्यानू दूर कर ले सही शब्दान्दा प्रियोग कर सके इसे तरह ओ महात्मा पूर्ण होवे अते साधी उसते अटल शर्दा होवे उदारंदे तौरते जित्ते असी विखना होवे उथे प्रकाश भी होवे अते साधीया अख्छा भी ठीक होण कर्म नूँ पूजा बनाओ अते अग्गेज में दस्या गया है उसे तरह पग्ती करो प्रमार्थ अते स्वार्थ प्रमार्थ थी वुद्धी मिल गई तां कुछ नहीं है स्वार्थ तुसी वुद्धी मान हो तां कि ये स्वार्थ है तुसी तंद्रोस्त हो तां कि ये स्वार्थ है तुसी दौल्टवान हो तां कि ये स्वार्थ है जेकर प्रमार्थ थी वुद्धी मिल गई तद खाना, पीना, पैंदना, सोना, जगना, आद सब किसम दे विवहार कर दे होएवी सब परमार्थ है जनम तो लेके मौत तक सब परमार्थ है परमात्मा कैंदा है के हरे करम करके उस दा फ़ड मैंनू पेंट कर देओ जिस नाल मैं तो हनू ग्यान योग अधे करम योग देांगा जिस नाल तो हड़ा अंतह कर्ण अपने आप ही शुद्ध हुन्दा जावेगा उदा अरंदे तोर ते जिमें खाना ख़दा उस तो मिलन व़ड़ा बल प्रमात्मानू पेंट कर देओ दान दिता ताउस दा फल प्रमात्मानू पेंट कर देओ पाठ पूजा कीता ता उस दा फल रुपी पुन प्रमात्मानू पेंट कर देो बच्चे नू पडाया उस तो जो भी संतोश तो हनू मिलेया ओ भी प्रमात्मानू पेंट कर देो अर्थाद कोई भी कर्म करके उस दा फल प्रमात्मा अगे अर्पित कर देओ जदों हरे कर्म करके उस दा फल प्रमात्मा अगे पेंट कर देओगे ता कर्म ही पूजा बन जानगे पती पतनी लई अते पतनी पती लई नहीं बने बलके ए दोनों प्रमात्मा दी शृष्टी चलाउन अते प्रमात्मा दे उदेश दी पूर्ती कर लई पती पतनी बने हन बेटा बाप लई अते बाप बेटे लई नहीं है ए दोनों प्रमात्मा दे उदेश दी पूर्ती लई बने हन अन मेरे लई अते मैं अन लई नहीं बने बलके दो में अन अते श्रीर जिसने पैदा कीते हन उस दा उदेश भी कुझ है ये उस दी पूर्ती लई बने हन उस लई निश्काम होके कम करना ही प्रमार्थ है जो कर्म उस प्रमार्थ लई नहीं ओही बंदना विच बंदे हन इस करके सब तरह दे कर्म करके उस दे फाल प्रमात्मा अगे अर्पित कर देओ ओ अर्पन करन तो वाद जो अलेपता निस्वार था एक पूजा दे तौरते अनुपव होवे ओही तो हड़ा अपना है बाकी सब प्रमात्मा अदा है जिमे पहाड पेड पौदे पशू पंची नदियां समुन्दर सारे श्रिष्टी लई कम कर दे होए भी उसमु अर्पन नहीं कर सक दे आत्मा दा ग्यान प्रमात्मा दी पक्ती देश दी सेवा दूसरे देहित दा सुवा बनेया रेना चाईदा है बानिये दा लाव पैसे विच राजनिता दा लाव कुर्सी विच मूर खादमी दा लाव किसे छोटे मोटे सुख विच समझना इन जी ही है जिमे अपने परच्छामे नू फढ़ना ग्यानी दा अपना अलग किसम दा माप दंड हुन्दा है उसनू आतम लाव होना चाहीदा है उस दे बदले उसनू संसारक लावा दी परवा नहीं रेंदी जहां इंज कैलवो के एक बारी सब कुछ चढ़के सारे लावा दी परवा चढ़के इस कम बिच लग जाओ तां आतम ग्यान हो जावेगा उस देवाद कुछ रहे जां कुछ भी ना रहे पर तांवी सुनता चेतन ता मिठास बनी रहेगी आतमा ना संदी है ना जाग दी है इस नित चेतन है एक महातमा किहा कर देहन के थोड़ी थोड़ी मस्ती लेलो असीता लिती है अपना सब कुछ देके तुसी इन सातों थोड़ी सस्ती लेलो एक कैंदे हन स्वार्थ अते पर्मार्थ विच अंतर लव दे रहो जो भी कम करो उस विच्चों अपनी मैनू अलग करके करो ओही स्वार्थ पर्मार्थ बन जन्दा है जिमे के द्रख्त कर दे हन द्रख्त दी छां उस दे अपने लेई नहीं हुंदी पत्ते फुल अते फाल आउण गे ताउ प्रमार्थमादे उदेश दी पूर्थी लेही ऑंदे हन उन्ना ने जिधे बरते जान लेई पहुंचना हंदा है उथे पहुंच जान देहन आखर द्रख्त दी लकड़ वी जिस उदेश लेई बनी है उथे लग जावेगी इसे परकार, असी मम्ता, हंकार आतों रहत कर्म कर दे रहे, अते उस दा फ़ल भी परमात्मा गयारपन कर दे रहे, तां जस परमात्मा ने सानू पैदा किता है, उस दी श्रिष्टी नू भी सह जोग मिलदा रहेगा, अते नाल ही साधी, कर्म रुपी पक्ती भी हुंदी रहे जिमें शक्ति मान दा कम है, कमजोरां दा त्यान रखना, पैसे वाले दा कम है, गरीव दा त्यान रखना, उसे तरह फाल, फुल, पत्ते, लकडी याद, परमात्मा देवदेश विच सह जोग कर दे हन, पर वो अरपन नहीं कर सक दे, वे शक सारी कुद्रत, परमात्मा कर रही है, पर चेतन ना होन करके, वो अपने आपनू उस तरह अरपन नहीं कर सक दी, जिस तरह मुनुख कर सकदा है, क्योंके मुनुख ही केबल, एक मात्र अजेहा प्राणी है, जो हरे करम देव फाल नू अरपन कर सकदा है, वाहे गुरू, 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 प्रेमा पग्ति मार्ग पावें एक जनम लख जनम जां ब्रह्माधी अद्धी रात एक कल्प देवाद जदों मुडश रिष्टी होद विचावेगी उस समय भी जेकर असी प्रमात्मावल चलना शुरू करांगे तां सानु सुख अते आनंद उत्थों ही प्राप्त होवेगा पावें अजेहा नहीं हुन्दा के पग्तितों छोट जिनने भी करमसी कर रहे हां ओ किसे भी कार्ण करके सुखांदी प्राप्ती लई ही हन जिमें रुमाल जां तौलिया अखां कन अते मू साफ करदा है के देखन विच तां रुमाल जां तौलिया ही एक करम कर रहा हुन्दा है पर हकीकत विच उस दे पिछे कम करन वाला हत ही एस सारा करम कर रहा हुन्दा है जिमें स्थूल सूखम ते कार्ण श्रीर किसे भी तरह कोई भी कार्ज कर रहे हुन्दे हन देखन विच तां वो श्रीर ही कम कर रहे हुन्दे हन पर हकीकत विच हर कम दे पिछे उस दी आत्मा ही करम कर रही हुन्दी है अते जिमें ए तौलिया जारो माल वरगल चीला ना रहके दिवार विच पंजे तत हुन्दे हन परो ठोस्ते जड़ रूप विच हुन्दे हन उसे तरह ही ए तिन्नों श्रीर समाधी लगांदे लगांदे ठोस्ते जड़ हुन्दे जानगे तोदों ही जो मन विर्ती दो तों एक बनी होई है फिर तों दो बन जानगे मन जो पहला तों ही जड़ सी फिर दवारा जड़ बन ते प्रती रूप जो साड़ा अपना सुरूप है वो अलग तों महसूस हों लगेगा जड़ अते चेतन एक हन जड़ नू जड़ बनान तों जो अलग तों निकल के आएगा उस अड़ा अपना आपा चेतन सुरूप ही है इसनू ना जान दे होए वी इनना तिनना श्रीरां दे किसी वी विशेते कर्म कर दे रहे जाओ काम क्रोध लोब मोह हंकार आशा त्रिशना चिंता सबरूप सपर्ष गंद तबचा दे किसे भी विशेते किसे भी प्रकातों कम करे उत्थे साड़ा शुपया होया एक ही कार्ण रेंदा है के सनू सुख मिल जावे जो के वद्दा जावे जदों के एक चूठा सुख है जदों असी पगती मारगदी तर्फ चलांगे तदों साड़ी हालत सुख एकठा करन दे लई एक सही दिशा होवेगी वैसे ता एक प्यार दे सहारे सारी जिंदगी निकल सकती है लेकिन असी अपने प्यार नू बदल बदल के उस दी बारवार मौत करके अपने आप नू परेशान कर रहे हां किसे सही दिशा तक नहीं पौँच पा रहे हां जिमे मां बाप दा प्यार फिर प्रापैन दा प्यार दोस्तां रिष्टेदारां दा प्यार पती पतनी दा प्यार बेटा बेटी दा प्यार पोते पोती दा प्यार अंत विच्च अपने शिरीर अते संसार छड़न दा प्यार इस सारे प्यार टोट दे ते बदल दे रहने हन पहले अखरी ग्यान ते वैराग तों प्रेमा पकती मारग ते चलना शुरू होके वोर पका हुंदा जावेगा फिर उस्तों जो अनुपवी घ्यान ते वैराग उत्पन होवेगा उनना दोनना तो मिलके जो निश्काम प्रबूदा प्रेम पैदा होवेगा उस्तों मुक्ष ते ब्रहम ज्यान नोप्राप्त होवेगा अते बजपन तों ही साड़े अंदर ए निश्चे हो जाए के पगवान साड़े अंदर वैथे हन अते रेक पल दी सोचदा नोट कर दे हन ते सड़ा बाप जिस तो असी पैदा हुए हां सोंदे जागदे उठदे बैठदे सड़े नाल ही हन ता उसदे प्रती सड़े अंदर प्यार हर पल छल्कदा रहेगा अते हलोरे मारदा रहेगा ता समझो के पक्ती दे इम्तिहान विच वैठना शुरू हो गए क्योंके सोडा कलावाले दे कोल जिनना प्रेम ते आनंद है उनना चौदा कलावाले दे कोल नहीं है उनना नौ दस कलावाले दे कोल नहीं जिनना नौधास कलावाले दे कोल है सत कलावाले महापुर्ष दे कोल उनना प्रेम अते आनन्द नहीं है अते उस्तों वी नीमे वाले कोल जो महापुर्ष नहीं बने हन उस दे कोल ता अजे सच्चा प्रेम अते आनन्द है ही नहीं जे महापुर्ष पूर्ण है अते जग्यासु भी सही है ता जिन्ने भी प्रतिशत दी शर्दा नाड विवहार करेगा उन्ने प्रतिशत जग्यासु दी पगती त्रक्की पाएगी ही ए निश्चत है क्योंके वो आम पुर्ष नाहून करके सब अंदर दी जानदा है सब तो उची पगती मन तों दी है चाहे फिरो किंज दी होवे मन दे अंदर एक बहुत बड़ा महल बनाओ उस विच अनंत ब्रह्म ग्यानी कार क्रेंदे होन उसे विच आपने कुझ महात्माव अते दसां गुरुआं अते गुरुगरंद सहिब जीनू विठाओ उसनू अपना सच्चा प्रवार जानके ते अपने आपनू सब तों छोटा जानके सब दादर सतकार करो ओना नाल इस तरांगल करो के उस महल दे वाहर जो भी बीत रहा सी वो सब सुपना सी पगती कर दे वक्त, करम, त्यान, पावनानू अपने आप ना चलन देो जिस नाल तुसी आप उथे जागरित अवस्था विच स्तित हो क्योंके जिन्नी वी जनम दर जनम सा डीत रक्की हो रही है ओ के वल जागरित दिमाग विच रहन दे हुए कर्मा नाल ही हो रही है क्योंकि उन्ना कर्मा तो असी कांट छांट आसानी नाल कर दे जा रहे हैं इसे प्रकार कर्म, त्यान, पावनानू हर रोज कुझ ना कुझ बदल दे रहो माया ये दो तरांदी हुंदी है योग माया अते जड माया कर्म जिमे खाना खोणा गैने पोणा अते आरती उतारना आद त्यान, अनन्त यूगांतों, अनन्त तर्तियांतों हुंदे आ रहे ब्रह्म ग्यानिया अते कार्क महा पुर्शांदे वारे विस्तार नाल सोचना पजन कर दे होए सोचना जिस नाल के सड़ी सोच विच भी त्रकी हुंदी चली जाएगी पावना, पावना भी हरोज इकोज ही ना रहे बल के बदल दी रहे अते पगत अते पगवान दे विच भी वड़ी तो वड़ी लीला जिस विच असीम शर्दा अते प्रेम नाल कीती हुई होवे इस दा त्यान रख दे होए पाव विपोर हुणा बिच विच ब्रह्म ग्यानी अते कार्क अते पगवान दे विच कैसा सच्चा नाता अते प्रेम है पावना दा सुच्चा पन अते उचाई वद्धी चली जानी चाही दी है ओ इस क्रम नाल होएगी पहली पावना प्यानक होएगी जिस विच के कई तरा दे श्रीरिक अते मानसिक दुख चोट मार दे रहनगे पक्ती करदे होए अते त्रकी पकडन ते पावना रोचक बंदी चली जाएगी जिस विच कई जगे असुआने मनोर्थ भी पूरे हुन्दे रहे पगवान रख्या भी करदे रहे अते उस दी पक्ती वी वद्धी चली जाएगी तीसरी अवस्ता विच पावना यथार्थ दी तरफ वद्धी चली जाएगी जिस विच मैं रूपी आत्मा अते मेरा रूपी पगवान दी समान तावां असमान तावां अते विशेश तावां परतक प्रमान हुंदी चली जाएगी इसे क्रम नाल पावना त्रक्की दी तरफ वदनी चाहिदी है उस दे वारे विच सोचना पजन उसे तरही निरंतर चलदा रहे उस विच कोई फर्क ना आए जिस नाल के हर रोज दी त्रक्की निश्चित होवे कर्म त्यान पावना विच बदला कर दे होए लक्ष इन तिनना बिंदुआं ते वणया रहे शुदता इकागरता वद्धी रहे अते पगती नाल गहराई नाल जुडे रहो जिस नाल सड़ा पगती ते होर द्रिड विश्वास हंदा चला जाए कर्म है शब्द जां पजन जो भी तुसी कर दे होगे त्यान है कोई रूप जां आकार जां सुरूप नू देखना पावना है उस रूप अते अपने रिष्टे नू जानना अते प्रेम पूर्वक द्रिड करना अनांत कालतों हुंदे होए पगता विच जो प्रेम सी उस नू जानन दी कोशिश करना जिस दे कार्ण पगवान ने सुदा में दिया लता कुटियां तन्ने जाट दिया गवाँ चराईयां कर्म सिंग बाबा जी जदों फौज विच सन ताउ अपनी त्यान साधना कर्ण जदों नदी किनारे चले जान दे ता एक अंग्रेज आफसर नू शिकायत मिलन ते जदों कर्म सिंग बाबा जी नू देखन गए ता कर्म सिंग बाबा जी अपनी पोस्ट ते खड़े होए अंग्रेज आफसर नू सलामी वी दे रहे सन अते नदी किनारे वेठे त्यान स्थे तवी सन अरथाद कर्म सिंग बाबा जी दी जगा पगवान खुद सलामी दे रहे सन इसे तरह कर्म त्यान पावना एक प्रकार दे त्न राध हन ए राध चल दे बग्ड़ पक्ती कर दे कर दे जित्ठों त्यान पटक जाए फिर त्यान जद वापस आए पक्ती विच तां इस विच थोड़ा तिन्ना रथानू पिछे तो लओ तां कि ए रथ इकले चले ही नहीं रहे बलके नाल नाल अपनी सडक वीव बना रहे हन जिमें कर्म रूपी माला समें जां गिंटी ते कर रहे हो तां उसनू दवारा पिछे तो पकड़ो अते त्यान नू थोड़ा पिछे तो पकड़ो उसे विच पक्ती विच जदो त्यान पटक के बापस आए तां पावना भी पटक जान दी है जो पावना पगवान दे प्रती चल रही सी उसे पावना नू दवारा तो दोहराओ अते जदो अगली त्यान खोर पावना साफ साफ ठीक ठाक ना पकड़ी जाए तब तक पिछे वड़ी त्यान पावना जो के प्रिपक है उसनू छड़ना नहीं जिस नाल जो ए तिन सड़कां बंदियां चलियां जा रही हैं हन अगले समय पगती करते वक्त किते भी सड़क तुटी होई ना मिलन दे कारण बहुत जल्दी ही उथे पहुंच जावांगे उथे तो हनू दुवारा पंचन तक कट तो कट समा लगे जितों पिछली वार करम त्यान पावना दी यात्रा छड़ी सी क्योंके अगर करम दस प्रतिशत कीमत रखदा है ता त्यान दी कीमत चाली प्रतिशत है क्योंके उग करम तो जादा सूखम है और उमें ही पावना पंजाब प्रतिशत कीमत रखदी है क्योंके उत्यान तों भी जादा सूख्षम सुद्रिड है जो ब्रह्म ग्यानी महापुर्खदा कारक बैठे हन और तिन्ना अवस्थावांतों पार होके तरम पावना दे स्वामी बन चुके हन जित्थे के इन्ना तिन्ना प्रकिर्ती चर्चित करम त्यान पावना दे बिना ही उस निरंकार दी पूजा कर दे हन जित्थे के सानु पहुंचना है हलांके असी भी इस तरम पावना दे नाल खाना खिला सकते हुन्दे ताह असी भी ब्रह्म ग्यानी हुन्दे इसलिए असी अपनी पाबना नू उना दी पाबना दे नाल जोड़ दे रेना है इनना सारे आंदा श्रीर इंज हो जिमें के जड़ी होई रसी दे मुड़े होई बाल बिलकुल रसी वांगू ही लग दे हन जद के देखन विच कोई फर्क नहीं हुंदा लेकिन उस हत्मारन ते वो जड़ी होई रसी राख बन के उड़ जान दी है इवे ही इनना सारे महात्मावांदा अपना आप नश्ट हो चुक्या हुंदा है जीदे कार्ण परतक रूप बिच निराकार पगवान ही रह रहा हुंदा है क्योंके साड़े विच चंचलता बहुत हुण दे कार्ण अते मायावाद जीव हुण दे कार्ण साड़ी मन वुदी एक जगा ठहर नहीं पान दी जदों अलग अलग सुरूप दी कर्म त्यान पावना नाल पूजा कर दे रहांगे तां अलग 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 इना महातमा दी अलग अलग परकार नाल पूजा सेवा कर दे हुए वी एक एक आगरता वनी रहेगी जीदे विच परम चेतन तात्वी रब दान उपाव रहेगा जद भी महापुर्ख गुरुनों मथा टेक दे हां तां आसपास दे उन्ना दा त्यान तर दे होई तिन चार वार गैरी सा लेणी चाहिदी है क्योंके कई वार स्थूल श्रीर पगती विच साथ नहीं दे रहा होंदा तां सान्नू सुखम श्रीर दी सहायता लेणी पेंदी है जो हवा सुखम रूप विच हवा वाला श्रीर है अते दसां गुरुआं दे हाथ मूँ तो आके इन्ना दी तुभ बत्ती करो नाल ही गुरुग्रन सहिव जी नू भी रखो चंगे तो चंगे हार पहनाओ जिसनू जो पसंद होवे उसनू ओही हार पहनाओ चाहे फुला दे चाहे हीरे जवाहराद मानिक आद दे जिसनू जो खाना पसंद होवे उन्ना नू ओही पोगल बाओ इस तों बाद जदो खाना खत्म हो जावे ता सब दे हाथ तो आओ उन्ना दे जूठे वर्तनाद एक थां एकठे करके रखो हुण जदो सब दसां गुरुआ अते महात्मामा दे त्यान स्थेत होण दा समा होवे ता मथा ठेके उन्ना तो केरपा मंगो के मेरा भी त्यान पजन विच चंगा लगे अते आपना भी आसन लगा के बैठ जाओ उस तों बाद जिन्ना समा भी पजन त्यान की ता जा सके करो फिर जदो सब दा त्यान खत्म हो जावेगा ता उस तों बाद सारे गुरुआ नू मथा ठेको पते सारें तों अशीरवाद लेंदे होए विदाई लबो इस तों बाद हौली हौली आपनी आखां खुलो एक एरिया पंद्रा मिंटा तों बदाउं दे हौई एक कंटे तक ले जाओ साड़ा निशाना इस अनुप अबते होना चाहिदा है के इस सारा कुझ किन्ना साक्षाद अते सच्चा अते प्रेम पर्या महसूस हो रहा है जिमे के असी प्रमात्मा चितन तत आत्मा हुन दे होए वी इनना तिनना श्रीरा तो गुजर दे होए अखीर विच इस तूल श्रीर विच रहके इसनु मैं जान दे होए अते अपने आपनू सदा लई रहन वड़ा समझ के खाना खिलाओं दे हाँ, कपड़े पहनाओं दे हाँ इस दी सारिया जुरूरता नू आपना समझ कर कर दे हाँ जद के असी सुपने विच हुन दे हाँ ताई पारवाड़ा हड़ मांस वड़ा श्रीर नहीं हुनदा है मतलब सूख मिंद्रियां वड़ा श्रीर हुनदा है अते जादसीं गैरी नीद विच परवेश कर दे हां ताई सूख मिंद्रियां रूपी श्रीर नहीं हुनदा अते ना ही कोई सोच अते ख्याल रेंदा है उस दे वाद ज़ाद सी पल पर लई अपने प्रमात्मतों शक्ती लेंदे हां एक समे एक आण श्रीर नहीं हुंदा मतलब इनना तिनना श्रीरानू असी हर दिन छड़ दे हां अते नींद पूरी होन दे वाद ज़ा तिनना श्रीरान विच द्वारा ब्यापत हुंदा अखां खोल दे हां ज़ाद इस जगत नूँ ही साक्षात अते सच्चा मन के सारे कम कर दे हां पर ज़ाद सी सिम्रन त्यान करिये तां बहुत सजगता नाल करिये पर इस गल्दा त्यान रहे के जदों तक अंदर रहो उदों तक इस सुपने रूपी संसार दा एक पल लेई वी त्यान ना आवे किनना समा वीत गया असें किते वैठे हां साढ़े आले दो आले की प्या है इनना चीज़ां वरे पुल जाओ इस परकारदी पक्ती कर दे कर दे नो परकारदी पक्ती हुन दी जाएगी जिस नाल सीन अखीरली पक्ती वीच प्रवेश लमांगे जो के आतम निवेदन है एक किरिया एक उधारन है इस वीच त्वानू जो चंगी प्यारी लगदी होवे गुण लीला जह किरिया कर सक देओ पर सारियां चीजां मर्यादा विच होनियां चाही दिया हन क्योंके संसार विच दो तरह दे परवार हन एक माया दा अते एक प्रमातमा दा जिमें माया दे परवार वाले लोग एक दूसरे नू मोह कर दे होए एक दूजे तों बिना नहीं रह सक दे इसे तरह प्रमात्मान दे परवार विच भी है जिमें संसार दे परवार विच मान दिल विच रहें दी है अते कदे नहीं कहें दी के तेरे दिल विच केवल मैं ही रहांगी और दूसरे रिष्टे जिमें दादी, पैना, बेटी आद नों भी देल विच रखन दा बुरा नहीं मनाओ दी इसे तरह प्रमात्मान दा परवार भी हन दा है ये दुनों परवार एक दूजे दे विरोधी हन जिमें एक देल विच रहन दे होए, संसार क्रिष्टिया नों रख दे होए, बुरा नहीं मनाओ दी पर जे करमान नों पता चल जावे के, उस दा पुतर संसार नों त्याग के, साद वन जा रहा है ताओ कवराउन लग जान दी है इस तरह परमात्मा दे संसार विच वी, जे करमान विच मा, बाप, पाई, पैन, बेटा आद बिठाए होण ते परमात्मा दी मिंत करोगे, सड़े मन विच आके वस, तद परमात्मा आवेगा पर आके नक बंद करके कुम के चला जावेगा के इस दे मन विच ता, काम, क्रोध, मो, लोव, अहंकार, आशा, त्रिशना, चिंता, रूप, रस, स्पर्ष, गंद, राजमद, रूपमद, जवानी मद, तन मद, बिद्या मद, राग, दवैश, आदी, द्रुगंद आ रही है जिस करके प्रमात्मा अंदर रुक नहीं सकदा इस दे उल्ट जद मन विच केवल संत महात्मा पगत अवतार ही होन अते बारों पहाड जिड़ा दरवजा लगा के भी बंद कीता होवे ता प्रमात्मा उसनों भी तोड़ के अंदर आ जानदा है अते नाल रहन लगदा है क्योंगे प्रमात्मा केंदा है के ये मेरा प्रवार है मैं इनना दे बिना एक पल वी जयोंदा नहीं रह सकदा ए पंज मिंट तूं एक कंटे दी किरिया करके पूरे दिन मन दे विच एक गर बनेया रहे के मेरे अंदर तां परमातमादा इनना बड़ा परवार रहेंदा है दिन दे विच जदों भी समा मिले तां एक मिन्ट जां दो मिन्ट दे लई किसे थां बैठके उस परवार दी चलक ले सकते हो कट तों कट 14-15 वार देखनी है क्योंके असी पगवान सिर्फ पूजन योग नहीं बणोने बलके प्यारे भी बणा के रखने हन पूजन वाले दी तां एक बार पूजा हो गई तां गल खत्म हो गई पर प्यारे नू तां हमेशा सी आपने आंग संग अते हमेशा अपने नाल ही देखना चौँदे हैं परे किर्या करके पूरे दिन संसार दा किसे भी तरह दा कुमांड पैदा ना होवे क्योंके संसार कुमांड ही सर्वनास दा कार्न होंदा है इस तरह करदे करदे जीव अपरापक्तितों परापक्ति वेच प्रवेश प्राप्त कर लेंदा है जिसनू करदे करदे सत्मी पूमिका त्रिप्ती तक पहुंच जन्दा है जिते ओ ब्रह्म दिव पाशन शुरू कर लेंदा है जिते पहुंच के दो मामा अविद्या ते माया अते दो पिता जीव अत्मा दा आवास चाया मत्र अते ईश्वर पगवान दी चाया अते आवास अंश हमेशा हमेशा दे लई नस्ट हो जान्दे हम अते आत्मा अनंत काल दे लई ग्यानवान हो जान्दी है आत्मा पगवान तो अलग रेंदे हुए वी दुबारा ग्यान दे कबजे विच नहीं आवेगी इस त्रीके विच कुछ जोड़ना होवे ता जोड़ सकते हो जिस नाल के तो हड़ा पगवान दे प्रती संबन्द बद सके पर कुछ वी कट नहीं करना क्योंकि जिमें एहिक बल अते योग बल अते आत्मिक बल अलग लग हुंदे हन इसी तरह ही सिम्रन दावल, शर्दा दावल, प्रेम दावल, अते मत्धा ठीकन दावल वी अलग अलग हुंदे हन इस सावेश विच बहुत देख पाल करके किर्यावां पाईयां गया हन इस करके इना सारियां दा बहुत महत्व है आदार अते सीमा दो अलग चीजां हुंदे हन आदार उना दे वजूद नू काइम रखदा है अते सीमा उदे आकार नू दरसां दी है हर एक चीज दा आदार अते सीमा जरूर हुंदा है जिमे मिटी नू जड़ता दा आदार अते उसदी सीमा पानी हुंदी है पानी नू तरल दा आदार अते उसदी सीमा अग हुंदी है अग नू तपस दा आदार अते उसदी सीमा हवा हुंदी है हवा नू बेग दा आदार अते आकाश उसदी सीमा हुंदी है आकाश नू खाली पन दा आदार अते परमातमा उस दी सीमा हंदी है इसे तरह स्थूल श्रीर अते स्थूल जगत दे सुक्षम श्रीर अते सुक्षम देश अदार अते सीमा हंदे हन इमें ही सुक्षम श्रीर अते सुक्षम देश दे कार्ण श्रीर अते कार्ण देश उदे आदार अते सीमा हुंदे हन इसे तरह कार्ण श्रीर अते कार्ण देश देवी परतेक आत्मा आदार अते सीमा हुंदे हन आत्मा दा आदार अते सीमा प्रमात्मा हुंदा है जो के निराकार पगवान है पगवान दा आदार आते सीमा ओ आप पगवान ही हुंदे हम इस तरह ज़द कोई आपनी सीमा नुपार करदा है ताउ आपने तो बड़ी होर विशाल जगा देविच परवेश करदा है जिमें मिठा एक निश्चत हद तक खान नाल कुझ नहीं हुंदा हद पार कर नाल बिमारी लग जन्दी है इसे हद तरह ही जदों अखा नाल शुद सबरूप महात्मा पगवान दे गुरुआं दे दर्शन नहीं कर दे अते अशुद सबरूप गंदियां चीजां ही देख दे रहन दे हां जोके मर्यादा तो बाहर है तां अगले जन्म बिच कमजोर रखांदे नाल जां अन्ना ही पैदा हुंदा है क्योंके सुद सबरूप दा आदार ब्रह्म प्रमात्मा दे पगवान है अते अशुद सबरूप दा आदार अते सीमा माया अते जड है इस परकार स्थूल जगतों शुद करम दी सीमा पार हो जावेगी जड साधी त्रकी त्यान वस्ता विच हुंदी जावेगी जिस नाल असी सूखम देश देवासी वन दे जावांगे जिमें जिमें साधा त्यान शुदता दी सीमा नुपार करदा जाएगा उमें ही असी कार्ण जगत विच प्रेम रूपी पावना दे विच अपना अबजूद बणाओ दे जावांगे जो के खुद परमात्मा सबरूप है अते ए प्रेम जाद हद तो बाहर त्रकी पकड़ेगा ता कार्ण जगा नुपार करके असी आपने आतम सबरूप नुझानन जोग हो जावांगे अते होर जदों आतम सबरूप दे विच बैके वी प्यार दी सीमा पार कर लवांगे तो पगवान सबरूप सचित अनन्द रूपी देश नुप्राप्त कर लवांगे अते अनन्द रूपी शरीर भी मिल जावेगा ओ पगवान दी आदार सीमा ओ आप ही है इसे परकार शुद अते शुव कर्म ही त्यान दा आदार अते सीमा हन शुव अते शुद त्यान ही प्रेम रूपी पगवान दा आदार सीमा है जो के ब्रहम है अशुव ता अते अशुद ता ही माया दी आदार अते सीमा है बिना शुव अते शुद कर्म तों पगवान दे प्रतीता प्यार पैदा होवेगा ही नहीं अते ना ही अगे त्रक्की होवेगी आत्मानु ब्रहम अते माया दे इलावा कोई तीजा टिकाना नहीं है जद के जड़ रूपी माया आत्मान दा अपना देश नहीं है बलके प्रेम रूपी अनंत रूप पगवान ही इस दा जनम दाता है किसे भी प्रकारदा कोई भी कर्म त्यान पावना शुदता अते चंग्याई दे नाल परया होया होएगा ओही प्रभूदा प्रेम है जिनना एकठा कर दे जावांगे उनना ही पगवान दी नजदी की प्राप्त कर लवांगे शुबता अते शुदता दी निशानी ए है के साड़ी पक्ती दे विच सुखंता आनंद अते सहज पाव वद्धा जाएगा पाव के पक्ती विच त्रक्की हुन दी जाएगी जदों तक असिया अपने शुदत चेतन अनंस रूपनों नहीं जान लेंदे उदों तक साड़ा जनम निसफल ही उन्दा है साड़ी मंजल ओ है जिते माया रचित दुख सुख लाव हानी जनम मरन आद नहीं पहुंच सकदे जिस विच प्रमात्मा खुद बिराजमान है असी उपासन किस समान नाल करनी है के शर्दा ततपर्ता सैयम अते कागरता दे फुल होन अते फुल जिन्ने सुंदर थूस प्रवावशाली होके अरपित होन गे उना ही उना दा फड हजारां तो लखांगुणा बद हो सकदा है ससंग दे समेत्या नहीं करना चाहिदा ससंग नो इस तरह सुनो के जिमें तो हड़ा बहुत बड़ा विरोधी तो हड़ी निंदा करहा होवे जिन्नी का गरता उस समें सुन विच होन दी है उस तो लखांगुणा एक गरता ससंग विच होनी चाहिदी है रागद वैश बुद्धी विच आओंदा है सुख दुख मन विच आओंदा है बिमारी श्रीर विच आओंदी है जो श्रीर मन बुद्धी नाल जाने आजानदा है उस श्रीर मैं नहीं मैं अमर आत्मा हाँ ग्यानी ने कोई पर्खना नहीं होनदा पाव उस दा करम भी पूरी इमानदारी अथे तत्परता नाल होनदा है पर उस दे फाडविच उस दा मन कोई हरकत नहीं करदा क्योंके उ अंदर अते बाहर दे द्रिशनू केवल सुपना समझदा है सादक जदो संसार वेचिल पर्मात्मा के अरदास करदा है ताउ सादना अते सहज वस्ता वेच रहन दी याचना करदा है पर्मात्मा सानू सफलता दे के खुश कर दे हन अते सफलता दे के वी साड़ा विकास कर दे हन इसलए असी दुखां वेच डिगिये ना सुखां वेच फसीये ना पते दोना नू एक समान मन के पर्मात्मा नू प्राप्त करन दा लक्ष बणा के रखिये सारे उपदेशां दा सार संसार एक पुगां तो मन नू हटा के उसनू सच्चे अनंदबल मोडना है सच समान तब नहीं चूट समान नहीं पाप जिनका हिर्दा शुद है उनके हिर्दे आप अपनी किसे ज़ादत कलीफ या बिमारी नू याद करनते कांग विकार कट जावेगा महात्मा वुद्ध जिस शक्ती नाल वुद्ध बने राम जिस शक्ती नाल राम बने उस शक्ती साड़े सारयां विच व्यापक है उस पर महात्मा रूपी शक्ती नू पाके हिसान नू अंतिम आराम मिलेगा सुख दुख वेच समवास्था वणी रहे उसे नू अकर्तापन कैंदे हन चलो चलो सब को कहे विरला पहुंचे कोई माया कामिनी के संग काट पे गुते खाए ताकत लगाए जो आपनी तो माया कामिनी को तज जाए मानवडाई और इस्षा तज विरला ही कोई पाए पानी दियां भूंदां तो शुरू हुई यात्रा मुठी भर मिटी दे खत्म हुंदी है संसकारां सुवाबांदी यात्रा विना अंते में उदेश हासल कीते अनंग तक चल दी है जिस समझ देहां के असी कुछ बन जाए ता अपना कोई बुजूद बनाओन ले सनू प्रमात्मा तो अलग हुना पवेगा जो के संभव नहीं है क्योंके गुर्वानी बिच्वी किहा गया है के सब गोविंद है सब गोविंद है गोविंद बिन नहीं कोई उस ले सनू प्रमात्मा ती सेवा विच रेना पवेगा क्योंके इसी उस दे नितदास हां साड़ा राबतों अलग हटके कोई वजूद नहीं है क्योंके इसी राबती ही अंश हां जद इसी राबतों अलग हो ही नहीं सकते तहां उस तों अलग वजूद दा कोई मतलव ही नहीं निकल दा हकीकत विद जिन्यां वी जीवात्मामा हन और अपनियां नित दास हन महात्मा अते गुरु चार तरह नाल किरपा कर दे हन ओ हन अखा नाल परशाद नाल उज बाइवरेशन नाल संकल्प नाल विचारां विच दवन्द होन समें अपने विचारां विच समानता ले आओ दुखां दे समें तीर जितार्ण करो सुखां दे समें त्यागतार्ण करो प्रतिकूलता दे समें अनुकूलता दवपावतार्ण करो प्रस्तितियां दे सिर्ते पैर रख के जिंदगी दियां पौडियां चड़ दे जाओ मान अपमान लावहानी दुख सुख विच मन ना पिगले अते पगती ससंग विच कठोर ना रहे ता पगती मार्ग विच त्रक्की आसान हो जान्दी है पंज प्राणा दा साधना नाल डूंगा संबंध है सारे श्रीर विच तिन नाडियां इडा पिंगला अते सुखमना हन इनना विच्चों सुखमना नाडी नू ब्रह्म नाडी भी कहन दे हन इस नाडी दे सकिर्य हो नाल पगती आसान अते उत्तम हो जान्दी है इसनों होस सकिर्य कर लई योग वियास जिमें अनलोम बिलोम जां कपाल पाती करो अते जां एक पैरते सजे खबे उच्छो जां दोहां हथा जां दोहां पैरा नाल तेज कसरत करो जदों के ते साफ उलन ते नाकदे दोहां पासें तो बराबर सा चले ताँ उस समय उस दी ब्रहम नाडी सकिर्य हो जान्दी है इस समेंदी साधना जादा प्रवावशाली होंदी है रात नू बारां बजे दोपैर नू बारां बजे सवीरे हने रे तो प्रकाश होंदे समे जान शाम नू प्रकाश तो हने रा होंदे समे अर्थास शाम समे इनना चारां समयां वेच ब्रह्म नाड़ी चालो हुंदी है इस समेंदा कीता होया पजनवी वदेरे फाल दिन्दा है किस दी पक्ती करनी है? किसने पक्ती करनी है? क्यों करनी है? किमे करनी है? पहला ता इस दा ग्यान होना जुरूरी है अते फेर इस पक्ती रुपी मानू परेशान करनवालियां जो चीजा हन उननू दूर किमे घिता जावे ये ग्यान भी जिरूर चाहिदा है इसलिए केंदे हन के मान रुपी पक्ती नू आदार शुदता दा होना चाहिदा है जानि मन दी शुदता वदन्नू ही पक्ती केंदे हन अते इस नू संभालन लई इसदे दो बच्चे हटे कटे अते जवान रेने चाहिदे हन यह दो बच्चे हन वेराग अते ग्यान महात्मा दा साथ जिनने आदर अते शर्दा नाड करेगा उनना ही उस दा लाव दा जावेगा तीरत तिन प्रकार दे हुन दे हन स्थावर तीरत जिस विच गुरू जiron प्रमात्मा आके रहे उसनों स्थावर तीर्थ केंदेने चल दे फिर दे तीर्थ जिस विच गुरू, महात्मा अथे महापुर्शों दे हन आतम तीर्थ जिस दी तीबरता वदा उड़ाई इस आतम तीर्थ दे अंशान दा संयोग कर दे जान दे हा आतम तीर्थ दे अंशान, खिमा, त्याग, तीरज, सच, संतोग, शान्ती, वेराग, भ्रह्म चार्या आद ससंग दे बिना उच लक्षदा पदा नहीं चल दा अते उसनों प्राप्त कर लई मांदी पाबना वी नहीं बन दी इसे करके आखिर उस मारगते त्रक्की भी नहीं होंदी जिस तरह अजनाम खंडदा राजा पार्त इनना वड़ा राजा होंदे बावजूद भी अगले जनम बेच हिर्न अते तीसरे जनम बेच नकारा ब्रह्मन बढ़यां जिसनों करतों कट देता गया सच दा एहसास एक ही हुंदा है रस्ते वकवक हो सकदे हन जिसनों असी अपने कोल नहीं रख सकदे उस दा मो ममता वाशना छट देओ जिसनों वहत जतन करनते वी अपने नाड़ों वक नहीं कीता जा सकदा उस पर मातमा दा एहसास कर लवो बस फिर अनंत जनमा दीत खान मिट जावेगी जैसे नियत हो हराम पे वैसे हरी पर होए चले जाओ बैकुंठ में बाहां ना पकड़े कोई जिमें कवार ववंडर आया तां उस कुमदी हुई हवा ने बहुत सारियां चीजां अपने अंदर लेके नश्ट कर दितियां जिते महात्मा कुछ लोका अंदे विच खड़े सन जदों लोका ने देख्या के ववंडर उना वाल ही आ रहा है तां लोक अपने आपनों बचाउन लेई उथों पजण लगे पर महात्मा उथे ही खड़े रहे जदों बवंडर चला गया तां लोक उथे वापस आ गए तद महात्मा ने कहा के पज़ादा मैवी सी पर फरक इना ही है के तुसी बाहर पज़े सी अते मैं अपने परमात्मा पास अंदर पजगया सी संथ महात्मा दी दिती हुई चीज़ दा जिनना जगयाशुआ अद्र करदा है उन्ही उस दा फड़ मिल्दा है तिन परकार्दा ग्यान हुंदा है एहिक विद्या एरोटिक मौन्दी विद्या है योग विद्या एंसूखम यग्ड अते सूखम शक्तियां दी विद्या है आतम विद्या यो विद्या है जिस दे वल्व नार योग विद्या अते एहीक विद्या पन्पदी है एक वार एक गुरु कोल वेच बहुत सारे विद्यार थी एहीक योग अते आतम विद्या दा अधियान कर देशन उते आतम विद्यावाड़े योग विद्यावाड़े विद्यार्थियन उन छोटा मन देशन अते उनना ना मजाख डाउं देशन तद उते एक छोटा जहाँ विद्यार्थी सिर गंजा करवा के बोधी रखके नदी विच इशनान लई जारहा सी उठेक होर विद्यार्थी आया जो आतम विद्यादा अध्याइन करदा सी उसने योग विद्यादा अध्याइन करण वाले विद्यार्थी दा मजाक डौंदे होए उस दे सिरूप पर अपनिया उंगला नाल ठोला मारया तद उठे अचानक उन्ना दे गुरू जी भी आप जे उन्ना ने देख्या के आतम विद्यादा अध्याइन करण वाले विद्यार्थी योग विद्यादा अध्याइन करण वाले विद्यार्थी नूँ छोटा जान के उसदा मजाक उड़ा रहा है गुरू जी उस आतम विद्यादे विद्यार्थी को उड़ा आए अते उसनों कहन लगे के अपनी आतम विद्यादे कमांड है इसलिए जा जदू तक योग विद्यादे द्याएन करन वाले विद्यार्थी नू व्रम ग्यान नहीं होवेगा उदों तक उसनू भी व्रम ग्यान नहीं होवेगा अते विद्यार्थी उस दा गुरू बनेगा अते उसनू व्रम ग्यान देवेगा तदे दूमे विद्यार्थी गुरू को लविच पढदे रहे मर्न तो वाद ये दूनों विद्यार्थी स्वर्ग वे चले गए स्वर्ग जहे विद्यार्थियंदा आराम कर हुंदा है उथे उन्ना दे पुनकट नहीं हुंदे उस तो वाद ओ योग विद्यार्थी कोहल ब्रह्मन दी पतनी सुजाता जोके उपाशक अचारिया दी पुत्री सी उस दे गरवे चाया एक दिन ओहो कोहल ब्रह्मन अपनी अठमी ने दी गरवती पतनी नूँ वेद दे स्लोक सुना रहा सी ता अंद्रों ओ योग विद्यार्थी वालक अपने पितादियां गलतियां दस रहा सी ओ दस रहा सी के इनना वेदा दा अंतिम ओदेश है ओ ता तुसी जानेया ही नहीं जिस दा मतलब है वेदांत जिते वेदां दा अंत हो जावे ओ प्रमात्मा दे नाल एक मिक होना ओ ता कीता नहीं पर वेदा नू रोटी कमाउन दा साधन बनाया होया है एक सुनके कोल ब्रह्मन नू बहुत गुसा आया अते ओ बोले के तू ही मेरे मंत्रा दी कान कड रहा है मैं तेनू श्राप दिन दा हां के तिरे श्रीर विच अठ वाल पैन गे पर गर विच्चों ही बालक ने किहा के तो हड श्राप दा मेरे श्रीर ते असर पवेगा पर मेरी आत्मा ते इस दा कोई असर नहीं होवेगा आतम ग्यानदा विदियार थी अगले जनम बेच राजा जनक बनेया अते योग ग्यानवाला विदियार थी अश्टा वकर बनेया जिसने वारा साल दी उमर बेच राजा जनक नू ब्रह्म ग्यानदा उपदेश दिता वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू ज्यान मारग प्रेमापत्ती मारग सहज मारग अधे ज्यान मारग विच्चों कोई भी एक मारग पकड़ना है जो तो हनु मन बुद्धी दे तलते आसान लगदा होवे तिन्ना नु पकड़न दी जरूरत नहीं है जिमें किसे देश दे किसे राज विच पहुंचना होवे तां उस दे किन्ने मार्ग निकलाओं दे हन उसे तरह एतिन्ने मार्ग एक ही जगा पहुंचोना है पामें कोई वीरस्ता पकड़ लव इंजतां अज डक्टर, वकेल, इंजिनियर आदी पड़ाई आदमी करदा है पर ये पड़ाई सिर्फ पैसे दे इलावा कुझ नहीं दिन्दी इंजतां ए ब्रह्म ग्यानवी एक चोधां विद्या विचों एक विद्या ही है पर ये जनम दर जनम चल दी रहें दी है अते इस दा सब तो वड़ा फाइदा एह है कि जिस जनम बेच इसनूं जिस कलास तक पास कर जाओगे अगले जनम बेच उसे कलास बेच पड़ाई चल दी है ना के दुबारा तो शुरू करनी पेंदी है इस सारा संधी शिर्सिंग जी महराज कहा कर दे सी एहिक विद्या पढ़न देवाल अगले जनम विच दुबारा फिर तों उड़ा आड़ा इड़ी तों ही शुरू करना पेंदा है जेकर मनुख जनम मिलेया नहीं तांचरासी लग जूना विच पटकना पेंदा है काल चकरदा आसर एहिक दुनियावी विद्या एहिक संसार अते एहिक श्रीर उते पेंदा है पर योग यगत अते आतम यगत उपर नहीं पह सकदा एहिक विद्या मन अते वुद्धी तक ही जोर मार सकदी है गुरू तार्न कर नाल व्यक्ती दे मंत दी शक्ती तिन गुणा वद जान दी है क्योंकि उस बिच गुरू किरपा दे नाल नाल परमात्मा दी किरपा भी मिलन लग जान दी है खून दी हरेक बूंद वेच जीवानू हुंदे हन अते हरेक जीवानू वेच प्रमात्मा रहनदा है अते जीवानू दे कर्म नोट करदा है अते उस दाफल दिनदा है नियंत्रन रहत प्राण नाल चिंता वद्धी है जिस नाल त्यान तुटदा है इसलेई प्राणायाम करन चाहिदा है त्यान कर दे समय जे कदे हासा आवे कदे नचन्डु मन करेगा ते संतां दे दर्शन होन लगन गे गुरू दा जाब शांत बातावर्ण विच करोगे ता हजारां गुणा फाल मिलेगा अते गुरू दे कर जाके गुरू दे समने करोगे ता लखा गुणा फाल वज जावेगा अन दा चार प्रकार दा शुदी करन है अन जिस पैसे नाड आया है ओ इमान दारी जा मेहन दा है जा नहीं कौन वली वस्तू मास अन्डा है जा कनक मखन आद खाना कौन बना रहा है हलके विचारां वाला जा बहुते चंगे विचारां वाला जा शुद विचारां वाला पोजन साफ बांडियां विच बनाया जा रहा है जा जूठे बांडियां विच श्रीव तों पहला मैं जीव ह बनना अते मिटना कडेदा गुण है मिटीदा नहीं इसे तरह प्रमात्मा साविच है उसनू ताके वला अपने अंदर महसूस करना है ना के प्राप्त करना प्रमात्मा में चो छक्ती है जो किसे जीवते किरपा करके उसनू अपने लोक तो मुक्ती दे सकदा है पर ग्यानी नहीं बना सकदा जिमें छोटे वालकनू माधी गोद मिल जाए उसे तरह ब्रहम ग्यानी दी जो मुक्ती हुंदी है वुर मनुख रूप बेच गुरु दे ग पर केवल एनक ही होवे तां दिखाई नहीं देवेगा उसे तरह जेकर अखा होण पर एनक ना होवे तां भी दिखाई नहीं देवेगा जेकर दोनों भी होण तां भी देख दीतां अक ही है एनक नहीं इस परकार दे अते जीव दोमे होण पर देखन वालाओना दे अंदर बै ब्रह्म ही है साक्षी दा सुध सुरूब ब्रह्म ही है साक्षी अते ब्रह्म अलग है इश्वर अंश अते आवास अंश वक्हान इश्वर दी गिर्पा अते गुरू दा ग्यान ही सानू ब्रह्म तक लेके जन्दा है सवदी आत्मा ब्रह्म है मैं तो मेरे दी यात्रा मैं तो मेरे दी यात्रा जाद सी पहाड सी तद नजर होर सी पेड़ पो देव बने तद देखन दी नजर बदल गई पशू पंची बने तद नजर बदल गई इसे तरह तो जद मनुख ने देव इच परवेश की ता तद देखन दी नजर बदल गई गरब विच मानबुद्धी होर सी, जनम लेंदे ही मानबुद्धी बदल गई, बचपन दी चंचलता देखी, अंकार परी जवानी देखी, वाशनावां दा परिया पंडार, इहो जिहा बुड़ा पेदा रूप भी देखिया मौत विच जट सारा जनम अखाने सामने इहो जिहा गुजरिया, तां याद आ गया अनन्त मेरी मौतां दा करम, पर नहीं बदलिया, जो ओ सी मेरा मैं, जिसनू कोई जनम जा मौत बदल ना पाई नर्क विच शोक दी मन वुद्धी होर सी, स्वर्ग विच अंकार विच विशेप दी मन वुद्धी, अते ब्रह्म लोक विच शांत शुरूप दी मन वुद्धी होर सी, सच खंड विच प्रेम दी वस्ता होर सी, ब्रह्म ग्यान विच शुद वुद चेतन्या सबरूप वि स्तित शुद्ध ग्यान रूपी मैं दिय वस्ता होर सी इस नाल पहले सत योग वेच मनबुद्धी होर सी त्रेता वेच मनबुद्धी वदल गई द्वापर वेच मनबुद्धी होर सी कल जुग वेच मनबुद्धी वदल गई पर इनना सबतों जो भी नहीं बदलया जिस वे ग्यान उदे अते अस्त हुन्दे रहे ओ मेरा शुद्ध ग्यान सबरूप अविनाशी तत नहीं बदलया अनंत कालतों प्राकिर्तिक अग्यान परविर्ती अते ग्यान परविर्ती मेरे विच जनम लेंदी रही अते मर्दी रही मैं साक्षात होके देखदा रहा ग्यान सबरूप बुद्धी शम्ता चितन्यता अते निर्विकल्पता दे आच्रन विच रम्न करदा रहा ता पता चल्या के मेरी कदी मौत नहीं होई ता मैं जान गया सच मिथ्या अते चूठदा अर्थ सच जो कदी ना मिटनवाडा सच जिमे के व्रम्न मिथ्या जो कदी होवे कदी ना होवे जिमे ए संसार अते श्रीर चूठ जो कदी ना सी ना कदी होएगा जिमे आदमी विच सिर्थ सिंग रोज परले विच मन बुद्धी होर सी जिस विच हर रोज स्थोल श्रीर सूखम श्रीर अते कार्ण श्रीर नू छड़के अपने प्रमात्मा ना ऊर्जा लेके बापिस तिना श्रीरा विच मौजूद हो जान दे हन निमित परले देवाद मन बुद्धी बदल गई जिस विच सैंकडे हजारां एक सार मर दे हन अते अति अंतिक परले देवाद वी मन बुद्धी बदल गई जिठे कुछ सूर्ज एक साल तरतिते तप दे हन श्रीर ही नहीं सारे तरांदीता तू भी पिगल दी है पते तू आहो के जद वारिश तरतिते पेंदी है तां तरति भी दिश्दी नहीं महापरले विच मन बुद्धी बदल गई जिस विच नर्क स्वर्गता की ब्रहम लोक विश्णू लोक शंकर लोक भी विलीन हो जान दे हन पर जो नहीं बदलिया ओसी मेरा मैं जिसने इनी परलेयां तो गुजर कर देख्या शान सबरूप होके निरलेप वस्था विच रहके जानेयां जद जानेयां जिस विच रोज दी लेके परले तू महापरले दी जात्रा अनंत कालतों करदा आया हां उस दे पहले अते बार दी हर तरा दियां अवस्था वान दे बदलानू जानने वाड़ा मैं हां जो समधी स्थेर शोद वुद ग्यान सबरूप निर्विकल्प वस्था वालबन के रम्न करदा रहा हां मैं अमर आत्मा हां जिस दा कदे अंत नहीं होया ना जनम होया पते ना ही मौत होई ना कोई जला पाया ना कोई मिटा पाया ओ आत्म सबरूप मैं हां मैंनू जानके मिरे दा अर्थ भी बदल गया जिस शक्ती नाड ये सब देख्या महसूस कीता अते नश्ट नहीं होया ओही शक्ती मेरी अपनी है अते ओही शक्ती मेरी आत्मा दावी आत्म सबरूप होके प्रमात्मा मेरे अंदर मौजूद है जिमें जल वेच गिला पन पत्थर वेच ठोस पन अग वेच गर्मी तेल वेच चिकनाहट रह रहे हन उमें ही मेरा प्रमात्मा मेरे वेच एक होके रहेंदा है वो मेरा है बाकी इंदरी मन बुद्धी जिते तक जान दी है देख दी है वो सारा माया है पतेना सार्यानु जानन वाली आत्मा में प्रमात्मा एक नाल रहेंदे आई हां उसे वेच जद महां पर ले आउंदी है तासी चित आकास सब रूप वेच शक्ती दे के अपने चिदा आकास रूप वेच रख लेंदा हां जिमें मा अपने बच्चे नूं गोद वेच सुला लेंदी है इहो जही स्तिती वेच मैंनु जीवित रखन वाला ओ मेरा प्रमात्मा है मैं दा प्यारा हां ही क्योंके ओ मेरा आत्म सब रूप है उस तों वी प्यारा है मेरा प्रमात्मा जिसनू अनंत काल तक निर्वा कर दे रहना है एक शिव पई एक गई एक फिर पई राम चंदर क्रिशन के अवतार पी अनेक हैं ब्रमा अर विशन के ते बेदिया पुरान के ते सिम्रित समूहन के हुए हुए बित दे हैं मोंदी मदार के ते अशुनी कुमार के ते अनसावतार के ते काल बस पई हैं फीर आउप कांबर के ते गने ना परत ते पूम ही ते होए कैफिर पूम ही मिले हैं वाहे गुरू आपे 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 आहे गुरु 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 सा लेना अते छड़ना जिमे के इंसान चल दे हुए कदमा नाल सज्जे खबे करदा है उसे तरह सा लेना अते छड़ना करदा रहे फिर रुक जाओ अते शांत वस्ता विच बैठ जाओ अते अपने आपनू कहो कि सब कुछ रुक जान श्रीर दी हर हरकत रुक जाए सा वी सहस्ता ना रुक्या होया होवे केवल अंदर जाग रहे हो हुण सा तेज तेज चलन अते कुछ समय वाद फिर रुक जाए तद तन मान अते सा रुके होई हुण अते अंदर जाग रहे हो श्रीर नू सक्त नहीं रखना हुण होड़ी होडी सा चले पर अंदर देख दे रहो जिसना मुख है की दिस रहा है इस दा कोई महतब नहीं है जिमें जिस इंदरी ते साधना करोगे उस दे विशे परगट हो जान देहन जिमें नित्रा अखा ते साधना करोगे ता दैवी प्रकाश दिशन लगेगा जे कना ते साधना करोगे ता दिब्य नाद दा जनम होवेगा सपर्ष ते साधना करोगे ता दिब्य सपर्ष महसूस होवेगा रस ते साधना करोगे ता दैवी रस अते अजीब जही मिठास दा अनुपब होवेगा नक ते त्यान आएगा ताँ अजीव अते अच्छी जही सुगंद महसूस होवेगी देव लोग ओ जन्दे हन जो इते इंद्रियां दा सियोग कर दे हन अते देव वन जन्दे हन फिर चाहे ओ पोग पौतिक होवे जन्देव इंद्रियां दा सब तरन दे पोगंदा आवास होजावे अते जिस तरह हर इंद्री दा देव रस्ता खुल सकदा है उस सादना कर्न दे उसे तरह जो दिश रहा है वो वस्तू नहीं है बलके जिस शक्ती नाड दिश रहा है ओपर तक परमातमा है अते एही दृड़ विश्वास अते विश्वास करके असी अंद्रों देख दे रहिये दिसन वाली शक्तीनू साक्षात प्रमात्मा समझ के उस शक्ती नाल प्रेम करो जो के बहुत समेदी साथ ना करन तो बाद ओही प्रेम दैबी प्रेम अते सच्चा प्रेम बन जावेगा त्यानवेच चंचलता होई स्थिरता होई पर असी देख दे रहे सड़ा कम सिर्फ देखना है असी केवल अंद्रों देख रहे हां इंद्रिया हन विशे हन पर उस नारसन कोई रकावट नहीं उस दे प्रती कोई रागदवैश नहीं उस समे सारा संसार ही रागदवैश तो रहत कर देवो क्योंके रागदवैश ही हर विशेदा चिंतन करवाऊं दे हन केवल देख दे रहो त्यान नू रागदवैश कराव कर दिन दे हन त्यान विच बैठोगे ता लगेगा के अजिहा हो जावे ओ हो जावे जो हो रहा है ओ होन देओ चंचलता आवेगी फिर स्थिरता आवेगी फिर चंचलता फिर स्थिरता कुछ समेंदा वियास करन दो बाद पता चलेगा के चंचलता नकली है स्तिर्टा असली है क्योंके चंचलता लई किसे विशे वस्तूदा संयोग करना पेंदा है पर स्तिर्टा लई किसे विशे वस्तूदा संयोग नहीं करना पेंदा जो सादन नाड़ प्राप्त होवे उसनू सच ना मननो जो सहज होवे उसनू ही सच मननो विशे दा त्याक करो अते इंद्रियां दा त्याक करो जो दिस रहा है उस दा महत्तव नहीं देखन वाली शक्ती जो के खुद प्रमात्मा है जो क्रोडा ब्रहमंदा दा मालक है अते पक्तानू प्यारा माँ बाप है बस इसे दे सहारे एक अत्व प्राप्ट करन दी कोशिश कर दे रहना चाहिदा है जेकर त्यान दीवी इच्छा जागे ता उस इच्छानू भी छट देओ हुण कुछ पलां देलाई मानदे प्रती जागदे रहो जेकर ए हो जावे ता कुछ मिंट मानदे प्रती जागदे रहो सिर्फ इक्त्यान बनया रहे के इस वेच कोई विशाबस्तू इंद्रियान दा सन्योग ना होवे केवल जाग दे रहो, चेतन बने रहो, माम बाप, पती पतनी, पाई पैन, बच्चे हन, संपूर्न संसार हुन्दे हुए भी, मैं जाग रहा हा, किसे दी कोई इच्छा नहीं, फिर भी जाग के अचा बन दी कोशिश रहे, मैं अचा होया के नहीं, कुझ पला लई अचा बने रहो, पूरी जिंदगी यसी चा चाहत नाड उल्ज दे रहे हां, आज खुश हो जाओ के, हुण कुझ पला लई मानूत ते, कोई चाहत जा इच्छा दा पार नहीं है, अते मैं अपने अंदर समादी वेच लीन हां, अते जाग रहा हां, फिर चाहत सिद्धे तरी के नाल नहीं आवेगी, कोई कुमा आदार बहाना लेके चा आख खड़ी होवेगी, जही स्थिती वेच चाहत दे मगर ना पैना, केवल देख दे रहना, एक तों दो कंटे दी कोशिस इस पूरे परियोग दी है, जदों अचा हो के अंदर तों जाग दे ही रहांगे, तां जो अपने कारा अपनी आत्मा विच प्रेम महसूस नहीं हुन्दा सी, और पता लगण लगएगा, जिसना तीसरे वाडा स्थूल सूखम दा कार्ण श्रीर छे, दूसरे आत्मा छे विच श्तित होन लगएगा, दे दियनू पूती चाहे खत्म हुन्दी जावेगी, चाहे वो स्थूल होवे जां सूखम, जिमें इस्त्रियां कारवेचे खलियां बैठियां रहन तां, उन्दानू चंगा नहीं लगदा, अते वो गौण्डियां दे मिलन चलियां जान दिया हन, जदों तक विशे विका आनू मिलन दी इच्छा है, तद तक जीवनू अपनी शांत आत्मा दा प्रेम महसूस नहीं उन्दा, इसलए इच्छावां छट देनियां हन, अच्छा हो जावो, अच्छा हो वोगे तां एक अराम दा अनुपव होवेगा, अच्छा अकरता रहके समाधी विच रहोगे, अते चेतन रहोगे, तां आपना साक्षी शुरूब अनुपव बिच आउन लगेगा, जेकर साक्षी शुरूब एक वार अनुपव बिच आया, तां दुवारा आउना आसान हो जाएगा, क्योंकि अनुपव पकड बढूंदा है, इस नाल तिन छे विच्चों, हुन दो छ रह गए हन। अते दो छे नुभी पेले वाड़े छे, जो के बर्म है, उस वच्च स्थित करना है, क्योंके दे जीव विच आचुकी है, अते होने इस नुपव अपने पेले वाड़े छे विच्च स्थित करना है, जितोव ए बर्म जीव दा असुरूप लेगे, फीर दे दास रूप लेके बाहर दे विश्यां दापो करदा है अचा रहन विच अचा रहन विच जेकर मज़ा आ गया तां बार बार अचा रहन लई मजबूर हो जावोगे कम नू नहीं छडोगे बलके एक फर्ज समझ के करोगे अते अंद्रों अचा रहन दे सुबा नू बार बार समाधी वी एक बंदन है सदादी समाधी लग जावे सब कुछ हुन दे होए ते कर दे होए तुसी अंदर चेतन सुरू बैठे ते जागदे रहो अपने आपनों जीव ना मन के सिदा ब्रह्म विच स्तित हुन दे होए सब वहार कर दे रहो आपने साक्षात ब्रह्मनु जानन अते पचानन तो वाद समाधी वी एक अखीरदा छे बंदन बन जन्दी है बास्त विक्ता विच रेंदे होए कम कर दे रहो कल्पना ते नहीं अर्थात कोई चा ना होवे स्वर्ग दी मुक्ती दी तुसी अचा हो जेकर प्रमात्मा दी भी इच्छा ना रहे क्योंके जीव अंच दे लई ही इश्वर अंच मददगार है अते इश्वरी अंच दा मुक लक्ष भी ब्रह्म तक पुचोना है हुन हौली हौली अखां खोलो अते इसनु हो ठोस प्रयोग बनान दे चले जाओ क्योंके इस दे उपर ही अगला प्रयोग निरपर करेगा सूर्ज देखना है तां अक चाहिदी है अक देखनी है ता मन चाहिदा है मन देखना है तां बुद्धी चाहिदी है बुद्धी देखनी है तां मैं चाहिदी है मैं देखना है ता कोई नहीं चाहिदा अर्थाक सूर्ज देखना है तां आख मन बुद्धी अते मैं चाहिदा है अपनी आख देखनी है तां मन बुद्धी अते मैं चाहिदा है जेकर केवल मन देखना है तां बुद्धी अते मैं चाहिदे हन केवल बुद्धी देखनी है तां केवल मैं चाहिदा है केवल मैं देखना है तां कोई नहीं चाहिदा इसे क्रम विच असी अपने अंदर दी यात्रा करनी है आत्मा जे कर अन में कोश ते प्राण में कोश विच बद प्रमन कर दी है तां उस लईवारी तीर्थ जुरूरी है जिस दी आत्मा मनों में कोश विच कुम दी है उसले वारी तीर्थ अते अंद्रूनी तीर्थ दो में ही जिरूरी हन पर जिन्ना ने ग्यान तत नाल अपने मान दियां इच्छावानों समझाया काबू किता अते पक्ती मार्गते चलौन लेई अपने अधीन कर लिया है दूसरे शब्दां विच जिन्ना दी आत्मा विग्यान में कोश अते अनंद में कोश विच विचरन लग गई है उन्ना लैता केवल आतम तीर्थ करना ही सब तोत्तम है इन अनुचार पागां विच वंड के देख सकते हन हड़ी मास दा पिंजरा अन में कोश इनर्जी अग अते शक्ती प्राण में कोश इच्छा मल में कोश आंत्रिक आनुपव इंट्यूशन विग्यान में कोश इनना चारां विच्छों सड्डे वेच चारे हुंदे होएवी कोई एक परदान मात्रा वेच होएगा जिस दी मात्रा सब तों ज्यादा होएगी सड्डी आतमा उसे कोश वेच रमन कर रही है उस आतम तीर्थ नूँ सहायता करन वाले कुझ अंश एवी हन सत्संग, संतोख, शान्ती, खिमा, तीरज, वेरा, योग, अते ज्यान ए अंशिक तीर्थ आतमा दे अंतह करन दी मैलूं, अंदरों कड की शुद करन विच बहुत जल्दी सहायक होंदे हन अते नाल ही महा तीर्थ आतम तीर्थ दी यात्रा किसे महा पुर्ष दी सहायता नाल चल ही रही होंदी है एक वार असमेज यग विच शिरी कृषन साधू महात्मा मानदा आतर सत्कार अते चर्ण तो रहे सन अते उननू अपने अपने आसन ते विठा रहे सन तद एक त्रिकाल दर्सी संत ने कहा कि तुसी की लेना है कि जो तुसी चर्ण तो रहे हो अते साद मांदा आदर सतकार कर रहे हो तत श्री कृष्ण ने उत्तर दिता के जो मैं कारे हाँ मैं ता अपने प्रेम दे वर्ष्विच होके कारे हाँ मैंनू देख दे कुछ होर लोक भी करनगे उनना दी मन बुद्धी दा ग्यान अते मैल जो पंजास आल दी निर्क पट अते निसकाम पकती नाल भी दूर नहीं ओ तो हड़े संतां दे आदर सतकार अते दो कड़ियां दे सतसंगतों ही उनना दान तहकन शुद्ध हो जावेगा जदे श्रीर ना होन जा होन नाल जीव पने विच कोई फर्क नहीं पेंदा ताए जीव जो के आवास केवल आत्मा मत्र है ताओ साक्षी विच कुठसत अंश विच तत्स रूप आत्मा विच स्तित होन लगदा है श्रीर विच सुपने विच गर्दन विच एक हीते नाम कनाड़ी है जिस विच सौंदे समय पर्वेश कर नाल सुपने शुरू होन दे हन उस विच आवास मात्र जो जीव है वो सुखम श्रीर विच पर्वेश कर लेंदा है जो के पेड़ पवदे सारी जिंदगी जही अवस्ता विच गुजार दे हन उस तो अगए जोदो जीव अश मन विच आउंदा है अरथात गैरी नींद विच हुनदा है उथे कोई सुपना नहीं हुनदा तासुखम श्रीर दाता कोई मतलब नहीं हुनदा उथे काण श्रीर विच जीव दा आवा आसमातर रहन दा है यही अवस्ता पत्थ्रा पहाड दी हंदी है शरीर विच जदो जीव अंश इस टों भी अगए चला जन्दा है का उत्थे जिमें कार्ण शरीर विच गैरी नीद हंदी है बस उही गैरी नीद नहीं हंदी पर कार्ण शरीर ऊथ हुँन दा है उसे जीवंश विचार शील हुंदा है जद हो थे श्तित होया रहे अदे जागरित सुपन अते सखोपत अवस्ता नाड़ उसदा कोई लैंड देन ना होवे ताउ जीवंश भी साक्षी वेच श्तित हो लगदा है जिस्तों पैदा होया है ओ जो जदवी श्रीर विच इंद्रियां विच महसूस हुंदा है ओ आदार्वी साक्षी ही हुंदा है जिमें के किसे रौशनी दा अपना आपा कमरा है बलव है जां बिजली है की है ता सुचन ते पता लगदा है के रौशनी दा अपना आपा बिजली है बलव ते कमरा नहीं इसे तरह दे जड़ जाती दी है, मन इंद्री भी जड़ जाती दी है, साड़ी चेतना जिस विच असी हाँ, अते ओ साड़ा है, जिस नाल साड़ा नित्स दीवी सवन्द है, ओ चेतन है, इसलिए यसी दो में एक ही जाती दे हाँ चोथा शिशा स्थूल अते सूखम श्रीर, इज़ा शिशा मन जिस विच दुख सुखदा एहसास हुन्दा है, दुज्जा शिशा बुद्धी जिस विच राग दवेश हुन्दा है, पहला शिशा आवास अंश, तमो रजो सतो कुणा दे मिले हुए सुवा बांदा एकट है, जिमें सूर्ज दा प्रकाश पहले शिशे विच्चों गुजर के, दूसरे शिशे विच्च, दूसरे शिशे तों गुजर कर तीसरे, अते तीसरे शिशे जों गुजर कर चोथे शिशे विच पांच दा है, शिशे चाहे चार होन्द, पर उन्ना विच्चों गुजर जो प प्रकाश पहुंचदा है वो ताव सूर्जदा प्रकाश ही है जिमें सुपने विच इस स्थूल श्रीर नहीं हुंदा जां वो महसूस नहीं हुंदा इसे तरह ब्रह्म प्रकाश स्थूल श्रीर तों हटके अर्थाद चौट्थे शीशे तों हटके प्रकाश तीसरे शीशे व इच्छ सौं रहे हुंदे हां जिते कोई सुपना नहीं हुंदा अते स्तूल श्रीर दावी पता नहीं हुंदा ता उते साथा ब्रह्म प्रकाश तीसरे शीशे दों दूसरे शीशे वेच आ जानदा है बाकी जो दूझे शीशे दे का महन अते पहले शीशे दे का महन उसे तरह चल दे रहें दे हन अर्थाद पहले यते दूसरे शिशे तो खिच के प्रकाश आपने तीसरे शिशे वेच स्थित हो जानदा है इसे प्रकार जदों गैरी नीदी अवस्तादा ओही रहे पर बाहरी अंश जाग दे रहन जदों असी समाधी वेच होई ये ता अपने आवास मातर जीव अंश अर्थाद स्थूल श्रीर जहां सूखम श्रीर दियां इंद्रियां तों हटके जदों ब्रह्म प्रकाश मन वेच आज आनदा है ता ओह चोथे शिशे तों तीसरे शिशे वेच आज आनदा है जो के इच्छा बांदा पुंज मातर है उस तो बाद जद मन तों ब्रह्म प्रकाश पिछे हटके बुद्धी वेच आनदा है ता तीसरे शिशे तों हटके दूसरे शिशे वेच हटके आज आनदा है अर्थात इंद्रियां ते मन हुंदे ता जरूर हन पर महसूस नहीं हुंदे इसे तरह जदों साड़ा ब्रह्म प्रकाश बुद्धी तों हटके अपने आवास अंच जन्जीव अंच वेच पहुंचदा है ता ये दूसरे शिशे वेच पहुंचदा है ता ये दूसरे शिशे वेचों पहले शिशे वेच प्रवेश करदा है अर्थात इते मन बुद्धी दुख सुख जिस विच राग अते दवैश हुंदे हन ओवी नहीं पहुंचदा इस पहले शिशे अते ब्रहम बिच ए फर्क हुंदा है के पहला शिशा परवर्तन शील हुंदा है अनांत जनमातों हरेक जनम दे स्वानु अपने उपर लेके बदलदा रहंदा है अते ब्रहम बिच कोई परवर्तन नहीं हुंदा हुण इसे तरह दुज्या प्रयोग अते फिर तीज्या प्रयोग करांगे पर हरेक प्रयोग एक दूसरे नाल मेल खांदा है पर पहला प्रयोग जिनना चंगा है उनना ही दूसरे प्रयोग विच त्रक्की मिलेगी दूसरा प्रयोग जिननी ततपरता सजगता अते संयम नाल कीता जावेगा तीजे प्रयोग विच उननी ही त्रक्की मिलेगी आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू, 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 व आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू प्रयोग नम्बर दो लंबा सा लेना फेर चड़ना कुझ पल एक अर्ण तो बाद हौली सा चड़ना जिस विच कोई अवाज ना होवे अते फेर चड़ना उस्तों बाद छोटे छोटे सा लेना अते चड़ना जिमे के कपाल पाती कर दे हां हुण सुवाविक सा आउन देओ अते जान देओ सा नू सिर्फ देख दे रहो जड़ सा आवे ता इज्जत नाड बलालाओ अते जड़ जावे ता प्यार नाड पेज देओ वी ती वार करनतों वाद वाही गुरू जा राम जा अपने इस्ट दा नाम लै सक देओ सा जान दे वेले वाहे बोलो अते आउन दे वेले गुरू बोलो शब्द सा दे नाड जुड़िया होना चाहिदा है इंज लगे के अंदर सा नहीं शब्द चल रहा है जो सा नू जिन्दा राख रहा है जे कर सा दी एक किर्या ना चल सके ता दूसरी किर्या करो इस सा दी प्रिक्रया विच सा नू अपने आप ना चलन देओ सा लवो अते सा चड़ो सा वीच ताक्त लोनी बवेगी सा आउन विळे अराम नाल लवो अते जन्दे विळे चड़के नाल सुटो फिर सा अराम नाड लओ अते चटके नाड बाहर सुटो कुछ पल ए करके फिर अंद्रों सब कुछ रुक जान देओ सा श्रीर अते मन दी कोई हल चल ना होवे जिमें विश्राम कर रहे हो हुण जद विश्राम कर दे कर दे ठक गए तर लंबा सा लो अते चटके नाड छट देओ पचीती वार करन तो वार फिर रुक जाओ मन श्रीर ता रुक्या होवे जा सा विच चार छे वार दा बकफा आजावे अर्थात चार छे वार सा ना लिया जावे ये बहुत बड़ा विश्राम है पर आनंद सा लैन विच है अते जदन सा लैनदे होए ठक जावो ता रोक्या विच अनंद आवे दोना विच पाव सा रोक्या अते सा लैन विच बराबर दा आनंद होना चाहिदा है जदों चटके नाल सा छड़या जावे ताँ पखाने दर रस्ता अंदर नूँ सकोड लवो अंतनिया उपर नूँ आउन एक करदे करदे बामे थोड़ा जहा पसीना भी आजावे पासा वदल सकते हो शरीर विच कोई दर्द ना होवे इस तरह बैठो जिमें दर्द तो रहत हो सको क्योंके त्यान कर लेई असी जिद भी करिये ताँ दर्द सा नूँ खिच लेंदी है इसलिए जिस तरह भी वैठो त्यान विच सहाइक होवे वाहि गुरू जा कोई होर मंत्र भी कर दे रहो अदे जे कर शवत तो त्यान हट जावे ते सात त्यान आ जावे जेहा कर दे होए भी त्यान चंगा है कुझ ना दिखे ताँ भी देख दे रहो कि अजे तक कुझ नहीं देखदा तुंदलापन, कालापन, हनेरा, होली होली कागरता विच ठहर जाओ देखना है, कुझ सोचना नहीं है, हाथ जां उंगलियां, जां हथेली अखां ते रखो तंगा बदलो, जिस त्रीके नाडवी ते आन विच सहायता होवे, पर जे अंद्रों पूरी कागरता ते सजगता नाड़ जाग रहे हन उननु कुझ करन दी जरूरत नहीं, कोई फेर वदल नहीं करना, पर जाग दे, अते देख दे रहो अखां बंद करन ते वी हनेरा दिखे, प्रकाश दिखे, कोई बिंदू दिखे, निला, पीला, सूर्ज, चंद्रमा, देवी देवता, जां, होर चमत कार दिखे देखना ही सोख है, द्रिश्दा कोई महत्तव नहीं, किसे नू कुझ पुछ पुछो ना, कोई इच्छा नहीं, कोई चा नहीं अचा हो के देख दे रहो, अते होश बिच बने रहो, कोई होर प्रियतन नहीं, इच्छा बान दा त्याग सब योजना मा ठप हो गईया, देख दे रहना, एही योजना है चेतन रहना, एही संकल्प है, द्रश्टा पन सद गया, ता ये योजना भी बंद हो गई जेकर अंद्रों जाग दे रहना, अते देखना सहज हो गया, ता देखन दा संकल्प भी हो गया इस नाल सीं, चोथे शिशेतों, तीसरे शिशे वेच पहुंच जावांगे होनसीं, तीसरे शिशे तों, दूसरे शिशे वेच पहुंचन लई, इसे प्रयोग नूँ चालू रखना है, अते अग्गे बधोना है अजेहा करदे करदे, चेतन ता पैदा होन लगेगी, अते कुझ अंश तक चित आकाश वेच कुमन लगेगा कई वार साच अटके नाल लेंदे रेना चाहिदा है, इस नाल कुंडलनई, जागरन अते अंदर दी सुनता पैदा हो सकती है शिरीर वेच पारीपन अते हलका पन भी हो सकता है, बाहर दे ते अंदर दे अनुपव कोई भी होन, परसी ता जाग रहे हां सिमरन हो रहे है, ता वी ठीक, जे नहीं हो रहा, फिर वी ठीक एक रस अंदरों वस देख दे रहो, इस दे शरीर तों, प्राण शरीर तों, मन शरीर तों, चेतना तीसरे शिशे तों, दूसरे शिशे वेच पहुंच जाएगी कोई संकल्प, बिकल्प नहीं, हर प्रकारदी सोचतों, बहुत दूर निकलाए हो, कोई चिंता, पैह, अते दुख नहीं, कुछ महसूस करन दी, कोई कमी नहीं है, के मैं अपने करविच वाप्स आ गया हां सब बाकी कूडा करकट कड के बहर सुट दिता है, अते अपने मन रुपी करनू साफ कर लिया है, मन निर्मल, शांत, एक रस, सा नाड़, शब्द नू चल दे होए, देख दे रहो, सुन दे रहो, शब्द वेच प्रेम, इस परकार होवे के, अनंत काल दे प्रेम, अनंत पर कारना, जो भी असी पिछे की ते हन, वो सारे इस प्रेम ते निशावर होण, मन निर्मल, अते शांत हो जावे, इसे ते पग्द कवीर जी ने किहा है के, कवीर मन निर्मल पया, जैसा गंगा नीर, पाच्छे लागो हर फिर है, कहत कवीर, कवीर, सब प्रकार दी हल चल बंद हो गई, प्यार रूपी शब्द, सा रूपी माला नाड मिलके, एक दैवी रस पैदा हंदा जन्द है, अख, नक, कन, चमडी, जुवान उपर, सब अंद्रों ते बारों विश्राम हो गया है, बाणिये वाडा हिसाब छाट दे हो, लावानी दाय थे कोई महतव नहीं, केवल देख रहे हो, जाग रहे हो, कोशिश नाल नहीं, बलके चितनता, अते सजगता नाल, अंदर द्रश्टा पन विच हो, हुण असी इस प्रयोग नू चालू रख दे होए, तीसरे शिशे विचों, दूसरे शिशे विच प्रवेश करांगे, तिन नंबर प्रयोग विच भी, इसे प्रकिर्या नू ही चालू रखांगे, पैर चूहन नाल, जिते होर फायदे हुंदे हन, उत्थे अहंकार भी कटदा, अते गलदा है, जदों असी अनंद लई पजन करांगे, ता आनंद मिल भी सकदा है, जा नहीं भी मिल सकदा, पर परमात्मा दे प्रेम लई पजन करांगे, ता अनंद अते प्रेम दोनों मिल लणगे, हरेक व्यक्ति अपनी मैं नूबदाण विच लगया होया है, इस तरह हरेक दा अहंकार बदी जन्दा है, जेकरोही व्यक्ति ब्रहम नाल जुड़ जावे, ता उस दा मैं किनना जावेगा, रेक व्यक्ति दुनियावी लगाब विच जी रहा है, पती, पतनी, बच्चे, पाई पैन आद विच जी रहा है, पर जेकरोही व्यक्ति अपने निजदे अंकार नूँ छट के, चेतन विच अपना आप लै जावे, ता उ किनना विशाल हो जावेगा, जिमें चेतन नूँ इंद्रियाँ तो पाल्ट के दे विच, दे विचों पाल्ट के मान विच, मान विचों वी अंधर बुद्धी विच, अते बुद्धी तो पाल्ट के चेतन, अपने ब्राम विच पहुंचे, उते द्रिष्टा बन के सारे कम करदा रहे, अते ये भी समझ लवे के द्रिष्टा केवल एक ही है अपने गुण तर्म कर्म आदनू पचानू अपने आपनू पचानन लई इनना नकली पंज कोशांतों अलग होना पवेगा कोश दा मतलव है परदा जन्टकन इथे तक के अनाध में कोश भी एक आवरण है इस आवरण नू हटावना पवेगा समझावेगी दूसरे साक्षी देखन वाले दे विना सुपना नहीं होना पर ख्याला वीच सुपना जरूर होना है पर साक्षी नहीं उन्दा जिमें के अजेवी जागरित वस्ता विच मैं इंद्रियां मन बुद्धी रूपी दे हां एतां जान रहा हां पर इसनु चलोन बड़ा अपना आपा साक्षी रूपी द्रिष्टा महसूस नहीं कर पा रहा हां प्रमात्मा दे गुण अवेकारी नू बिकारी नहीं बना सक्दे प्रमात्मा अवेनाशी दा नास नहीं कर सक्दा प्रमात्मा जिना मी नराज हो जावे अपने आपतों जीव नू दूर नहीं कर सक्दा क्योंके उसे दी शक्ती नाल पैदा होया उसे दी शक्ती नाल चल रहा अते पल रहा है अकीर उसनु अंतिम अराम भी प्रमात्मा बेच ही मिलेगा प्रमात्मा प्राप्त नहीं करना केवल उसनु महसूस करना है क्योंके वो हर जगा है साक्षी खुद ही प्रकाश में ही है त्यान विच आवास नू आवास कल्पना नू कल्पना नहीं समझांगे तां त्यान जां समादी अदूरी ही रहेगी जिमें आवास पहला शिशा अटे साक्षी विच फर्क है उसे तरह साक्षी अते ब्रह्म विच भी फर्क है साक्षी तो हड़ा सुद्ध सुरूप नहीं तो हड़ा सुद्ध सुरूप तां ब्रह्म है अर्था तुसी ब्रह्म साक्षी नहीं हो जिमें इते आवास अंश मिथ्या है उसे तरह इश्वर अंश भी मिथ्या है साचता केवल ब्रह्म है जिसतरा साड़ी दे अते आवास अंश खत्म नहीं हूंदे ए ब्रह्म बीच एकठे हूंदे हन अते उस बिच ही मिलजाने हन इस लई जगर चन दी ताकत इश्वरी अंश विच है ना के ब्रह्म अंश विच पर ब्रह्म तक पहुंचन लई इश्वरी अंश अवतारां गुरुआं महापुर्शांदी अराधना करनी पेंदी है अते उनना दी किर्पा दा पातर बनना पेंदा है जिस नाडो सानू ब्रह्म तक पुचोंदे हन गुरुदा आवास अंश अते जीवदा आवास अंश दोनों ही मर दे हन ता दोना विच फर्क की है गुरुबिच जो आवास अंश हुन्दा है उ मरन्त वार ब्रह्म बिच स्थित हो जान्दा है अते जीवदा आवास अंश जेकर ब्रह्म तक नहीं पुचेया ता हो कुझ होर जन्म बनना है जिस तरण दा जनम हुनदा है उसे तरण दा उस दा आवास अंश बनदा है आवास अंश अर्थाद पहला शिशा ते चेतन जदों ये सूर्ज विच समा जानदा है तां फिर कदे कदे सूर्ज विचों बाहर निकलदा है अते दे दे प्रती जागदा है अते फिर कदे सूर्ज विच जाके सूर्ज प्रती जागदा है कदे दोहां तो वक्ष होके बेखवरी विच भी रहनदा है इस विच संत्रण जी सिंग्डा कई वार आवास अंश विच रह के डाड़ी अते किसां ते किने ही समय तक हाथ अते कंगा भी मार दे चले जान दे सी बेखवरी विच खोर कई वार सुझ रूपी सचित अनन्द विच स्थित रहन दे सी वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू संत महराजी दा अपने आप विच ही मस्त रहना अते आपनी समधी विच ही लीन रहना इहो जहे बहुत सारे उदार्ण हन ज़स संत महराजी आपने आप विच ही मस्त रहन दे सी अते एहो जहा लगदा सी के उना दी उना दे अंदर ही समधी लगई होई है अते संत महराजी नू इस गल नाल कोई फर्क नहीं पैंदा सी के कोई उना नू देख रहा के नहीं जद देखे जन्दा तां कदे कदे महराजी कोई कम करन लगदे ता कावी समय तक लगातार ओही कम कर दे रेंदे सन्थ अते एहो जहा महसूस हुन दा के संत महराजी दी जिमें अंदर तां बहुत गहरी समधी लगाई होई है अते ओ उसे विच मस्त हन अते जो कमो बाहर अपने स्रीर करूप बिच कर रहे हन उस नाड उना नू फर्क नहीं पैंदा अते ना ही उस चीज़ दा आवास कर दे क्यों की कर रहे हन इक वार दी गल है के संत महराजी कुलविंदर सिंग पिंदी उतर चर्ण जी सिंग बापला पिंड जो के बगोल्ड सिटी विच रहेंदा है उस दे का ठहरे होई संद ता सवेरे दे समें दी चा संत महराजी नू प्रवान क्राउन दी ड्यूटी पाई कुलविंदर सिंग पिंदी दी सी क्योंके राजु अबाजी सवेरे दे समें संत महराजी नू इश्नान करवाके अते संत महराजी दे वस्तर पहना के खुद इश्नान करन चले जन दे इनने समें बिच जद तक राजु अबाजी बबाबलकार सिंग जी संत महराजी दे होर वस्तर दी सफाई कर दे अते खुद इश्नान कर दे ता तक कुलविंदर सिंग संत महराजी दी चाले के कमरे विच आजन दा सी तपाई कुलविंदर सिंग दा खुद आयत जर्वा सी के उनने बबाजी बबाबलकार सिंग जी नू दस्या के उननाने देख्या कि संत महराजी दस-दस मिंट तक आपनी दाडी ते ही हाथ वेर दे रेंदे अते ज़ाद आपनी दाडी नू ब्रश नाल सही कर दे ता दस-दस मिंट तक सिर्फ उसनू ही सही कर दे रेंदे अते जद कदे आपने सिरवेच कंगा करन लगदे तां काफे समे तक आपने सिरवेच कंगा ही करदे रहेंदे अते कुलविंदर सिंग उनना दे सामने उस समे तक चाल लेके खड़े रहेंदे तां एक आम ब्यक्तीनु संत महराजी दा एक उतक समझ वेच नहीं आउदा सी जद के असलियत वेच उस समे संत महराजी अपनी शरीर दी हरकत दा ओ आवास ही नहीं करदे सी के बाहर शरीर नाल की कंगा रहे हन जद कदे राज्यू बाबा जी बाबा बलकार सिंग जी संत महराजी दे किसे अंगनू हथ लगाऊं दे अते उथे वस्तरां दी स्वाई कर दे तां संत महराजी अपना त्यान हटा के उनना बल देख दे के एक ही चौंदा है नहीं तां संत महराजी हमेशा ही अपनी त्यान मगन मुद्रावेच ही रहेंदे पामे वाहर कुझ हुंदा रहे ज़संत महराजी परशादा परवान कर दे ताउ परशादा ही परवान कर दे रहेंदे अते उन्ना नू उस समें खुद ही महराजी नू रोकना पेंदा के महराजी आप जी ने काफी प्रशादा प्रवान कर लिया इसलिए हुण तुसी बस करो अते जादा तुसी प्रशादा प्रवान ना करो एक वार संत महराजी नू फुल गोबी दी सबजी बहुत पसंद आ गई ना पूरे हफ़ते संत महराजी सिर्फ फुल गोबी दी ही सबजी परशाद्डे दे नाड प्रवान कर दे रहे इहो जहे फोर वी कई वाक्या हन जिमें के संत महराज जी जद कदे कदाई अपनी दस्तार सजाओं दे अते ओ जेकर उननु पसंद ना हों दी ता कई दस्तारां बदल दे रें दे पते काफी समय तक दस्तार ही सजाओंदे रहंदे ताँ इस तरह संत महराज जी दे कई कोटक इहो जहे दे खंडू मिल दे जो के बिलकुल ही बखरे होया कर दे सी जिन्नानु हर ब्यक्ती नहीं समझ सकदा सी इहो जहा वी कई वार हुंदा जद सवेरे दे समय बाबा बलकार सिंग जी संत महराज जी दे कोलाओं दे पते उस समय पावे संत महराज जी वैठे होय होन जान लेटे होय होन ताँ इहो जहा महसूस हुंदा सी के जिमें संत महराज जी निद्रा मगन हन पर असलियत विच संत महराज जी उस समय निद्रा विच नहीं बलके अपनी त्यान मगन अवस्ता विच हुंदे सी उस समय ना उन्ना दे श्रीर दा कोई अंग हिल दा अते ना ही उन्ना दे श्रीर वेच कोई हर्कत हुंदे होये दिस्दी अते काफी काफी समय तक जदुन्ना दे चर्णा दी मालिश करदे रहंदे ता संत महराजी अपने चर्णा नूं हिला दिन्दे अते बोल दे के हाँ पाई तैनूं कोई कम है की ता इस तरह संत महराजी नूँ उन्ना दी त्यान बगन अवस्ता विचों होले होले बाहर ल्याउना पेंदा सी जो के उन्ना दे असली सेवादार जिमें के बबा बलकार सिंग जी ही कर दे सी जो के 24 कंटे संत महराजी दी सेवा विच ही रहंदे सी ता जद कदे सवेरे देश में संगत संत महराजी दे दर्शन ले आउँ दी ता ओ एक कंटे पहला तो ही महराजी नूँ उना दी त्यान मगन अवस्ता विचों बाहर लेआउन दी कोशिश शुरू कर दे जिमे के जेकर संत महराजी ने सवेरे दस वजे संगत नू दर्शन देने हन ता बबा बलकार सिंग जी सवेरे नौ वजे तों ही संत महराजी नू उन्ना दी त्यान मगन अवस्ता विच्यों बाहर ले आउन दी कोशिश करना शुरू कर दिन दे अते उन्ना नू हर पंद्रा मिंट दे अंत्राल दे वाद संत महराजी दे कोड चकर लगोना पेंदा अते एक त्रीके नाल उसंत महराजी नू बाहर निकलन ले मजबूर कर दिन दे के हुण आपने संगत नू दर्शन देने हन ता कहन दा मतलव है के संत महराजी हमेशा ही आपनी अनंद मैं त्यान मगन अवस्ता विच ही रहन दे सी जुस तुम बाहर नहीं आउना चौन दे सी अते इसलिए जदवी संगत संत महराजी नू सहसंग दा समय पुछ दी ता कोई होर एहो जही गल जो सहसंग दे परोगराम नाल जुड़ी हुन दी ता संत महराजी हमेशा ही बचन कर दे के आप राजू बाबा बलकार सिंग जी तो पुछ लो क्योंके हुन याद नहीं रहन दा अते मैं पुल जन दा हाँ इसलिए हुन सारा कम इसने ही संबालया होया है अते जेकर कदे संत महराजी ने किसे दे कर जाना होंदा अते संगत समेंदे वारे विच पुछ दी तां वी महराज एही वचन कर दे के पाई तुसी राजूतों ही समन निश्चित करवा लो ओही तो हनु दस देनगे जो समय ओ दस देनगे असी उसे समय दे उनसार आ जावांगे अते होर वी एहो जहे कई उदारन हन के जिमें जद कदे संत महराज जी गड़ी तो किदरे जा रहे हन तामी महराज जी अपनी अनंद मै त्यान मगन वस्ता वेची ही रहें दे सी अते जिमें के गड़ी दे समने कुझ आ गया अते जाद सेवादा संत महराज जी नू दस दे के महराज जी गड़ी दे समने कुझ आ गया सी तामी संत महराज जी एही बचन कर दे के पाई मैंनू ता पता नहीं लग गया इसे तरह कदे कदाई इहो जेहा हुंदा सी के जिमे संत महराज जी जेकर कदे किसे नाल कुछ बचन करन लग जान दे ता काफी समय तक संत महराज जी बचन ही कर दे रहन दे जिस वेच कदे कई कंटे वी इसे तरह निकल जान दे ता उस समें बाबा बलकार सिंग जी नू खोद ही संत महराज जी नू कहना पेंदा के महराज हुन बहुत समा हो गया है अते हुन तुसी चल के आराम करो ता संत महराज जी बचन कर दे के हाँ पाई समा ता बहुत हो गया है तुसी सानू पहला क्यों नहीं दस्या इसलिए संत महराजी इनना बबा बलकार सिंग जीनू हमेशा ही आपने नाल राख दे शी तां कहनदा मतलव ए है के संत महराजी हमेशा ही आपनी अनंद में त्यान मगन अवस्था वेच रहें दे शी अते उन्ना नू बाहर दे कार्ज कलापा नाल कोई खास मतलब नहीं हुन्दा सी पहला इंद्री मन बुद्धी नाल एकठा होके पहले शिशे विच आ जान्दा है फिर साक्षी अते जीवदा फर्क समझना पहला शिशा भी उन्ना ही नकली है जिन्ना के चोथा शिशा इंद्री दे ए इसे तरह कम करदा है जिस तरह साटी स्थूल दे कम करदी है जदो साक्षी नू समझया ता पता लगया के सब जगा एक ही साक्षी है अते ए भी जान लेा के चार चार वाड़े संख साक्षी हन पर सब दा साक्षी एक ही है जेकर असी चोथे तीसरे अते दूसरे शिशे विच्चों होके पहले शिशे विच बैठ दे हां अते उत्थे बैठ के ही दूसरे तीसरे चोथे शिशे दा कम कर दे हां ते उथान दी स्थिती बण जान्दी है इसे दे उल्ट जे कर पहले तों दूसरे दूसरे तों तीसरे तों स्थूल शरीर विच रह के छौथे चौथे शिशे विच रह के असी सारे कम कर दे हा तां यह पतन दी स्थिती है अर्थाद जदों असी पहले शीशे विच रहके सारे कम कर दे रहांगे तान जिस सूर्ज दा अक्ष पहले शीशे विच है वो प्रकाश फिर हौली हौली अपनी असली सूर्जी प्रकाश रूप बेच इस्तित हों लग जावेगा तद पता लगेगा कि संसार बेच केवल एक ही चेतन है दूसरा कोई नहीं है जिस तरह के पगवान केदे हन के सब प्रकाश ना सब बेच मैं ही हां अपना अपना प्रकाश रूपी मैं मैं कहके अनांत जी बने वैठे हन। चारा नकली मैं बिच्चों हो के असली मैंनू पालाओ ता फिर दूसरा नहीं बचदा। ब्रह्म एक ही है जो के सच है बागी सब असत है सिर्फ लगदा ही है। चंचलता खत्म हो जावे ता समझो मन शांत हो गया अटे हुणे निर्ना करंदी अवस्था भी बंद हो जाए के एक राग्द वैश नाड़ बनने होई ख्याल हन यह दोनों तरह दे स्वाल बंद हो जान अते अंद्रों शान अते विश्राम वाली अवस्ता विच बैठे जाग दे देख दे रहो तहां जानों के बुद्धी ने वी ख्याल छट देता है होनों ते जाग रहे हो ओ जीवदा आवास अंच है बुद्धी बंद होन ते जित्थे असी जाग रहे हां अवियास करन ते उत्थे असी जाग दे रहांगे ता पता लगेगा के इता मेरी आत्मा दी छाया रूप है असली ता मैं आत्मा हां द्रस्टापन बनेया रहे जिमें पहिया तेज को मनते भी उस दी तुरी नहीं कुम दी ग्यानी दियां सत पूमिका मां बेच कई प्रकार दे अजीव चिरित रहूं दे हन जिमें के पूमिका बेच कोई खाने दी मंग करेगा ता कोई खाल लवेग नहीं ता पुखा ही रह जावेगा किसे पूमिका बेच वह चोटे बच्चे जिहा विवहार करेगा पर चौथी पूमिका एक तराज्यू वर्गी हुन दी है जो दो दाने उद्र बाड़े विच पै गए तां उद्र पार हो गया जिकर इद्र बाड़े विच दो दाने पै गए तां इद्र पार हो गया चौथी पंजमी अवस्था विच इद्र उद्र कुम्दा रहनदा है जही पूमिका वाले दा ग्यान नश्ट नहीं हुंदा अते ओ पहली दूसरी तीसरी पूमिका विच कदे नहीं आउंदा गडबड हो जान नाल भी अगे वाले ही वदेगा ब उड़ा होवेगा जहां कमजोर होवेगा तां उस दीपूमिका त्रकी वलवद जाएगी पाप बदल जावेगी प्रकिर्टी विच काम क्रोध लोब मोहंकार आद प्रविति अपना कम कर दी है जदो काम छड़ द्यांगे तां काम आद प्रकिर्टी तो अराम हो जावेगा ओ ब्रह्म ग्यानी होन भी अपनी प्रकिर्टी उनसार ही कम करने जिमें सुई तलवार कैंची आद पारस नू छुह नाल सोने दियां तां हो जान गियां पर सुई सुई ही रहेगी अते तलवार तलवार ही रहेगी जिमें कोई खत्री ब्रह्म ग्यानी दे समने किते लड़ हो रही हो बेगी तां उस दियां वहमा वी फड़कन लग जान गिया लोग सुपने तो आदमी दे सुवादी पशान कर दे हन क्योंके सुपने उस दे सुवादी अनुसार आउन गे ख्याल बहुत संक्रमित होनते वी आदमी दा सुवाद नहीं बदल दा बगती नाम त्यान ग्यान विज्यान एक एवल इस लई हन के अंदर प्रमात्मा नाल जुड़के एक दिप प्रेम रस पैदा हो जावे अंत विच अनंद होना जानना होना सजगता दा रहना जानना रहना द्रश्टा दी पावना दा आउना जानना ओना नित चेतन विच चित वी पावान दा आरोपतत है चेतन ता जड़ता नार आरोपत है असली ता के बल्चित सुरूप है बाकी सारे जिन्ने उपर दसे गए हन ए सारे जड़तत हन अजेहा चेतन जिस विच कुछ जानना ही ना बवे ओ सच है जो आपने आप विच परीपूर्न वस्ता विच है जो सदा रहे जो कदे होवे कदे ना होवे जांकि से यतंद्वारा प्राप्त कीता होवे ओ सच नहीं है विकार नश्ट करना ओदेश नहीं है विकार दी ग्यान हो नाड जीवात्मा ब्रह्म राक्षिस तक तां वन सक दी है अते वेदां विच केड़े पन्ने ते केड़ा मंतर लिखिया है उस दा टीका कर्ण तां कर सक दी है पर जिथे वेदां दा अंत हुंदा है सचित अनंद रूपी पगवान विच स्थित नहीं हो पाउंदा वेराग अते एकला वेराग हो नाड हमेशा हमेशा लई अपने दुख दीन विर्ती अते सदा सदा लई परम सुख प्राप्त कर लई बहुत मेनत नाड करम कर दे हुए चोदा वार इंदर लोक दा राजा तेती करोड देवी देवतावान दा राजा बन देवाद तुटियां टंगां वड़ा कीडा था बन सकदा है पर ग्यान ना होन देकान उस अनंद रूपी पगवान वेच स्थित नहीं हो सकदा वाहे गुरुँ आहे गुरु आहे गुरुँ आहे गुरु वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू प्रयोग नमबर तिन पिछे दसे गए दूसरे प्रयोग दा समा कट करदे करदे जदों अदे कंटे तक हो जावे तादे तीसरा प्रयोग शुरू करना चाहीदा है शवद निश्किरे हो रहा है किते रुकना नहीं केवल दिखना है तो हड़ा ग्यान विच बाहर दाहूर अते अंदर दाहूर बखवख दसे आ गया है जद के दों में एक ही हन किसे भी चीज दा वोज नहीं केवल चेतन हाँ जेकर इस विच भी जोर पेंदा है ताँ केवल हाँ केवल देखना ही है कुछ चोना नहीं अपने अंदर बैठके देखो के कुछ चा रहे हो के जान सिर्फ देख रहे हो सब इच्छावां खतम कर देओ कुछ पल दे लई मन किते चला गया अते फिर आ गया अते जाग रहे हो फिर कुछ पल दे लई, विचार उठे, अतिशान्त हो गए, सब कुछ ठहर गया, श्रीर मूर्त बन गया, फिर मन किते गया, फिर आ गया, अपनी आखां विच पूरी मेनत लाओ, ठहरन देश कम विच इने लग जाओ के, बकी सारे कम कम ही न रहन, आतों अंत, जनमतार्न कर द अते हुड मैं कर रहा हा, सारे कर्म इंद्रिया, अते ग्यान इंद्रिया दे विश्यां दि मम्ता, इकठी करके, सिर्फ अ खां विच प्यार नाल देख़ दे रहो, इसलमately कैहा है, एक ही सादे सबसदे, सबसदे सब जाए, इस दह पाव है के, इक दे सादे नाल, सब सादे क्योँके दुन्यावी विद्या अते योग विद्या जित्थों पैदा हुन्दी है। वो आतम विद्या जा महा तीर्थ कर रहे हैं। शरीर है संसार है पर कोई रुकावट नहीं है। सिर्फ चेतन बने रहो पहला देखन दा यतन फिर यतन दा वी त्याग। देखन दा त्याग नहीं सिर्फ यतन दा त्याग देखना सहज हो जावेगा पहला एक आगरता फिर उस दीवी कोई जुरूर्त नहीं सिर्फ सजगता चितनता तो हड़ी इच्छा है तांखा बंद रखो अंदरों अजेवी जाग रहे हो अते देख रहे हो पैर बदलना बैठन दी कुछ अवस्ता विच जेकर कुछ बदलना होवे तां बदल लओ, पर अंदरों जाग दे रहो, अते देख दे रहो, शांत हो, बाहर दी अवस्था नाल कोई फर्क ना पवे, अंदरों चेतन बने रहो, इस अवस्था विच विगन, रुकावट, जां कोई शोर होवे, तां उसनू शांत देखना है, शोक ग्रस्त होके, जां विख्षेप, आपनू उस्तों अलग होके नहीं देखना, होण कोई फर्क नहीं पेंदा, बाहर दे द्रिश होण, जां अंदर ले, होणे दो में द्रिश इकोज है हन, अंदर दे होण, जां बाहर दे द्रिश, पर दोहा नू देखन बाला मैदा केवल द्रिश्था ही हां, राग्द वैसनाल नहीं शांत हो के देख दे रहो पेद मिट गया ताकत आ गई बाहर दी कोई कटना होवे जां अंदर दी कोई कटना बाहर दी दुनिया होवे जां अंदर दी सब दृष है केवल मैं ही सब्दा द्रिष्टा हां इसे नू केंदे हनके इको अंकार सत्गुर परशाद तनासरी महला नौवां काहे रे बन खोजन जाई सर्व निवासी सदा अलेपाद तो ही संग समाई रहाओ ओप मद जयों बास वस्त है मुकरमाएं जैसे च्छाई तैसे ही हर बसे निरंतर कट ही खो जो हो पाई बाहर पीतर एको जानो यो गुर ग्यान बताई जन्नानक बिन आपाचीन मिटे न प्रम की काई हुन बाहर ते अंदर दा पेद मिट गया तुसी ही शरीर दे अंदर नू देख रहे हो अते तुसी ही बाहर दे संपूर्ण संसार नू जान रहे हो मैं दूसरा नहीं हां पामे बाहर दूसरा अते अंदर दूसरा है मैं एक ही हां दृष दूसरे दूसरे हन संसार स्थूल अते सूख हम है अंदरूनी अतेवारी है पोतिक अतेपावनात्मक है पर देखन बाडा मैं दृष ता एक ही हां हुण तीसरे तूँ दूसरे शिशे विच प्रवेश कर चुके हां हुण दूसरे शिशे तूँ पहले शिशे विच प्रवेश करांगे इंज ही स्तिरता, जडता, जागरिती, सजगता बनी रहे इस तरह करदे करदे चितनता पैदा होन लगेगी बदर लगेगी हते चित आकाश विच कुमन लगेगा तुसी ऐसे चित आकास हो, ऐसे सुन आकास हो ऐसे चेतन आकाश हो केवल ओहो जही ही चेतनता सुनता बनी रहे तुसी केवल चेतन हो अते आतम सुरूप नाल जाग रहे हो साक्षी पन जाग रहा है चेतन पन जाग रहा है अते दृष्टा पन भी जाग रहा है चेतन पणावी छड़ो अते आलसियां दे महराजा बणो कोई यतन ना करो कोई द्रिष्टा जा द्रिष्टी जा कोई कल्पना ना होवे वस जो है वो उसे तरादा ही है अंदर दे खाली बण विच उतर जाओ सुन विच उतर जाओ बस होन तुसी आपने पहले शिशे विच स्थित हो जदो इथे लम्मे समय तक जाग दे रहोगे ता सारा पेद मिट गया सब जड़ है अते केबल तुसी ही चेतन हो सारा कुछ जानन योग है अते केबल तुसी ही जानन वाड़े हो जाने आ गया देख्या गया महसूस कीता गया सब द्रिश है केबल तुसी ही द्रिश्टा हो तुसी ही चेतन हो तुसी अलेप हो निरलेप हो निर्विकार हो शांत हो हुन कोशिश कोई भी नहीं फिर भी सब किर्या प्रिकिर्यातों छुटकारा अंदर पूर्न तादा अनुपव कर रहे हो इस तरह केबल देख दे रहो दृश्टा कोई किर्याता कोई महतव नहीं है तुसी केबल दृश्टा बने रहो तुसी चल दे, फिर दे होई, कोई कम कर दे होई, अंदर तो जाग रहे हो तद असी शांत वस्ता, मौन वस्ता, निर्विकल्प वस्ता, चेतन वस्ता, मुक्त वस्ता, जागरत वस्ता विच डुब दे जावांगे वसे एक त्रीका आ गया ता इस तरह दे हजारा स्वाल हल हून लग जानगे हून देख दे सुन दे सब कर दे होए वी अंदरों जागना सिख रहे हां निर्विका रह के दिखना जान गए निर्विका रह के जागना जान गए निर्विका रह के छूना जान गए निर्विका रह के सुनना जान गए निर्विका रह के करना जान गए निर्विकार रहके सब होन दा अते करन दा अनुपब हो गया तद मुक्त हो गए ये आखरी अवस्ता है जो सनु आवास अंश तक पुचोंदी है इस आवास अंश तों साक्षी पाव अते साक्षी पाव तों ब्रह्म तक इस तरह दा व्यास करदे करदे होए पंचना है उत्थे तक पहुंचन लेई इसे तरह दी साथ ना करनी पवेगी अते जिस तरह भी हो सके कट समय विच सजगता इकागरता चेतनता सुनता आप आप तक पहुंचना अते हार रोज इत्थे पहुंचन विच कुछ पाल जा मिंट कट हुंदे जान तां एक दिन जिहावी आवे के बैठ दे ही निर्विकार वस्ता तक आजावे अते उसनू तिन साथे तिन कंटे बणा के रखो पहला कर विच बैठ के टीवी देख दे हुए लोका नाल गल कर दे हुए निर्विकार वस्ता नू अंद्रों फढ़न दी कोशिश करो फिर कर विच चल दे फिर दे उठ दे वैंदे छोटे मुटे कम कर दे हुए जिस नाल के जादा कम दा नुकसान ना होवे तां कर दे सारे कमा विच बी निर्विकार वस्ता बना के रखन दी कोशिश करो अते एक चंगी साधना है के जदों वी तुसी सौंके उठन लगो तां उठो ना इंजी ही लेटे रहो अते अखां बंद होण अते चारां शिश्यां दी जात्रा करो चोथे तों तीसरे शिशे विच स्थूल श्रीर तों मान विच तीसरे शिशे तों दूसरे शिशे विच बुद्धी विच दूसरे शिशे तों पहले शिशे विच अपने आवास अंश अते इसे तरा उल्टे क्राम विच होली होली पहले शिशे तों दूजे शिशे विच अते दूजेतों तीजे शिशे विच फिर तीजेतों चोथे शिशे विच पाव इस स्थूल श्रीर विच बापिस आओ अपने साक्षी पन्नाड ब्रह्म तक पुजन दी कोशिश करो यह बहुत आसान है क्योंके मननु सादन लेई जिस सा अते शब्दी प्रक्रिया दी लोड़ पेंदी है उस तों वाद भी बहुत समा लग जानदा है मननु शान्त कर्न अते सादन लेई इते लेटे लेटे बिना किसे मेनत देहोन लग दा है जिदों इंद्रियां दी शक्ती कमजोर हो जन्दी है जिनना विश्यान आदमी इंद्रियां दे दोरा प्राप्त कर्दा सी हुन ना प्राप्त कर्नते दीनता अते हीनता दा आनुपव कर्दा है अजेहा होवे इस तों पहला सानू अजेहा हो जाना चाहिदा है के इनना दी जरूरत ही ना रहे श्रीर दे दुआरा श्रीर दी जरूरता रहे पर बड़ापे विच शक्ती दे अनुसार श्रीर दिया जरूरता कट हो जान दिया हन पर शरीर कमजोर होवे वाशनामा प्रवल होण ता एक दुख दा अनुपव हुंदा है बुड़ापा इसे दा नाम है शरीर अते इंद्रियां कमजोर हुंदियां जान दियां हन अते मन शक्तिशाली हुंदा जान दा है बारों जो अनुपव की तासी जान जिसनू वार वार पौण दी इच्छा है जो संसकार पिछले जनमातों बारों कुछ पौण लई बन गए हन ओ बड़ा पेविच भी बने रेंदे हन जदों शिरीर अते इंद्रियां कमजोर हो जान दिया हन ता मन उस लई लल्चोंदा है जदों ओ पदार्थ नहीं मिल दे ता उस लई सुपने बुणदा है जां वाशनामा दी पूर्ती लई दूसरा जनम लेंदा है मनुख जेकर मौत तों पहला वाशनामा तो शुटकारा पालवे तां दूसरा जनम नहीं लवेगा कुझ पलावेच पिछे दित्ते तिन्ना प्रयोगानू कर दे रहांगे जेकर सबल हो गए ता अनुपवानू याद रखांगे इनना अनुपवान दे वल ते असी आपने सस रूप आत्मा बल राबनाओं दे चले जावांगे अते उस अवे आसनू बे वहार बे चले आवांगे जिस नाल होली होली वाशनामा दा अन्त हुंदा जावेगा जदोंवी वाशनामानू वदाउं दे हां इंदरियां द्वारा जो कुछ भी मिल दा है उस दे मन विच एक अनुपव दे रूप बिच अंकित हो जन्दा है जो इंद्रियां नहीं हन उनना दी वाशना नहीं जनम लवेगी पर इंद्रियां द्वारा पूगलैन ते भी इंद्रियां कमजोर हो जान तद भी वाशना नस्ट नहीं हुंदी इसनु ही श्री कृष्ण केंदे हन विशे विनवर्तन ते निराहस्य देही नाम रस वर्जन रसो पैस्य परम द्रिठवा निवर्तन ते इंद्रियां विशे तो रोक लैन ते जहां कमजोर होन ते समरत होन ते इंद्रियां विशे तो रोक लैन ते जहां समरत ना होन ते लगाव नहीं जावेगा राग तां परम द्रिष्टा निवर्तंते अर्थात राग तां परम राग नूँ प्राप्त करके ही जावेगा जां तां सी उस रस नूँ प्राप्त हो जाईए जां निर्विकार वस्ता विच रेना आजावे तां होर जरूरता नूँ होर माद्यम राही पो गंदी लोड नहीं रहेंदी जदों पो गंदी लोड नहीं रहेगी तां जो पहला संसकार पैदा हो गए हन ओवी हौली हौली कमजोर हुन दे जानंगे उदारन लेई कोई चीज खान दे रहेए तां खान दी इच्छा है उस दे रस लेंड दी इच्छा है हौन उमर दे हिसाब नाल ओ खराब भी करदा है पर जुवान द्वारा उखा रहे हां इसलेई उस दा आकर्शन भी है इंद्रियां कोई वी होन इंद्रियां दे द्वारा कोई वी रस ले आ गया है तां साथी वुद्धी विच ग्यान विच गल आ जान दी है के सुख उस विच है उन दंद ना रहे तां की होवेगा अक ना रही तां की होवेगा कंद ना रहे तां की होवेगा कमजोर हो गए हां तां की होवेगा बुड़ापा आ जावे तां की होवेगा अंद्रों इस तरह दी इच्छा मनुख वेच पशूतों भी जादा वनेगी पर पशू मनुख नाड़ों थोड़ा बख है वो कमजोर अवस्ता वेच कामना नहीं करदा इसलिए जाद विशे ना होन जाँ इंद्रियां कमजोर होन ता उसनों जरूर्त नहीं सताँ दी मनुख ही एक जेहा प्राणी है जो ना उपलब्द होन वाड़े विशे दी कामना करदा है इसलिए बुड़ापा दुखदाई हुन दा है पर मनुख इसलिए पागशली है कि कमीदा अनुपव कर सके शरीर कमजोर है वाशना प्रवल है पदात उपलब्द नहीं है ता एक पीड़ा अनुपव करेगा इसलिए उन्ना वाशनामा दी नविर्तिदा संकल्ब भी मनुख ही कर सकदा है पशू नहीं कर सकदा जो वाशनामा दियां इच्छावां दी पीड़ नहीं जान सकदा उन विर्तिदा त्रिकावी नहीं अपनाएगा पशू बेच जद इंदरियां आसमरत हो जान दियां हन ता उन्ना विश्यां दी इच्छा नहीं रहन दी ता बहुत दुख महसूस नहीं करदा जानवर नू उन्ना दुख नहीं हन्दा जिनना के मनुख नू हन्दा है चिन्ता जादा पै मनुख नू जादा हन्दा है क्योंके मनुख अंदर ग्यान है जो कमजोर होंते भी सोचदा है असमरत होंते भी कोशिश करदा है आप आप गृबी विच भी जो एक करदा है बुद्धी नाल खोजा मिच लगया रेंदा है यही उस दे पतन दी स्थिती अते उन्दी दी स्थिती विच सहजोगी हुंदा है इसलिए बुद्धिमान व्यक्ती ही पतित होंदा है अते बुद्धिमान व्यक्ती ही उच्च वस्थानू प्राप्त होंदा है पशुनाता जादा पतित हो सक्दा है अते ना ही जादा उन्नत इसलिए मनुखनू जादा महान कहा गया है साधन ताम किहा है क्योंकि डिगन दे मौकेवी इसे विचहन पते उठन दे मौकेवी इसे विचहन वाशनमा दे अनुसार हेठा डिगदा जावेगा शरीर कमजोर हो जावेगा तां दूसरा शरीर चाहेगा इंद्रिया कमजोर हो जानगिया तां दूसरी इंद्रिया चाहेगा दुवारा शरीर चाहेगा दुवारा पदार्थ चाहेगा पशू विच जेकर उस दी जवानी चली गई तां उस दी जरूर चली गई मुनुख दी जवानी चली जावेगी पर कामना मझभूत हो जावेगी दिसना बंद हो जावेगा तां बेखन दी इच्छा तेज हो जावेगी लड़ाई विच समरत नहीं तां बुड़ापे विच ज़्यादा लड़ेगा समरत आदमी ज़्यादा लड़दा है समरत तां जदों लड़ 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 जिमें पशू जदों लड़ेगा तां लड़ेगा जदो बंद करेगा तां अंद्रों भी बंद करेगा आसमरत आदमी दीवारों लड़ाई बंद हो जान्दी है पर अंद्रों ओ लड़दा ही रेंदा है बाहर दी लड़ाई बंद हो जान्दे भी कदे कदे मन्दा क्रोज जुवान दे आ जान्दा है सुपने विच शुरीर सुता प्या है पर बच्चियां अते कई होर लोकांदे प्रती एज जुवान वी सकेरिया चल है जिमें बुड़ा बिमार कमजोर पागल शुरीर तो कमजोर हुंदा है बिमारी वी मन विच गई अते बुड़ा पावी मन विच ले गया सुपने विच मन विच ले गया फिर शुरीर बिलकुल छुट गया सुपने विच मन ने अपना शुरीर बना ले अते कलपना नार सारे कम करन लगा बुड़ा पाव सुपना बिमारी सब एक ही चीज है श्रीर जिते छुटेया जनक कमजोर होया तां कलपना मजबूत हो गई हुना आदमी कलपना तो मुक्त हो जावे ए है त्यान ए है साधना शुरुआत इत्थु है मन लओ ए स्थूल श्रीर नहीं है तां की करोगे हुन तो ही त्यारी करो स्थूल अते सूखम श्रीर रह त्यान विच लगणवल चेतन तानू प्राप्त करन दी कोशिश करो अंदर देख दे रहो मन जिते जान्दा है देख दे रहो अते मन दे करन नू होली होली खत्म करो अचा हो जाओ तुसी चेतन हो अपने सिवा कुछ भी नहीं चाहया जान्दा किसे भी दूसरी चीज ते अपने इलावा चाह नहीं निर्विकार अवस्ता समधी अवस्ता आत्मा दी उपस्थिती चित चेतन दी स्थिती जिस विच कोई दुख नहीं चाह नहीं किसे दे होन जा ना होन दी लोड नहीं अपने सिवा अपने शुद ग्यान स्रूप दे सिवा कुछ नहीं चाहया जान्दा तां तुसी मुक्त हो त्यान विच हां सावदान हां कुछ भी पाउन जां कुछ भी बाहर लेन दी कोशिश विच असी गुलाम हो गए पहला ओ ना रहे तां उसनू तर्स दे रहे दूसरा तद भी जेकर वाशना खटम ना होई तां नमिया नमिया योजनामा बना के श्रीर पाउन दी एक लम्मी जात्रा तीसरा तेल कटन लग गया तां तेल पादित्ता इसलई के विशे रूपी मच्छरा नू खान दी आदत जोत रूपी श्रीर विच है विशे नू प्राप्त करन दी आदत जी विच है जो प्रकाश मच्रा नू खान दी इच्छा करेगा अते श्रीर रूपी दीवा वुजन लई राजी नहीं होवेगा तां तेल रूपी योजना पाउन रहेगा तेल पावेगा जड़ेगा अते मच्छर खावेगा पहला इनना मच्छरां तो अराम हो जावे के इनना तो की लेना देना है फिर जदो मच्छर खाने नहीं हन ताँ इनना कालपनिक योज नामा दे बुद्धी रूपी तेल दी की जुरूरत है जनो कार्न नहीं रहा, कोई इच्छा नहीं रही, कोई पुख नहीं रही, तां हौली हौली तेल रूपी योज नामा दी जरूर्त भी नहीं रहेगी तां जो तेल बच जावेगा, तां वो अपने आप जल जावेगा तेल जल रहा है, रेक पल जल रहा है, जले विना जोती रही नहीं सक्दी, तेल जल जानते, जो तेल पौण दी किर्या चालू रहें दी है, योज नामा रूपी तेल पौणा बंध हो जावे एतद होवेगा, जो दो सानू जरूर्त नहीं रहेगी, दीपक बुझ जावेगा, दीपक दावुझ जाना ही, दिर्वान वस्तानू प्राप्त हो जाना है पहले खत्म होवे मेरा, अंत विच होवे मैं छीन, केवल निर्विकल्प वस्ता विच रमन करना शुरू हो जान्दा है इस नाल दिमाग दी जड़ता नस्ट हुंदी है, मंजले शरीयत शुद कर्म करवाएगी, अते आदत पवाएगी, जिस नाल स्तूल शुरीर नू शुद कराएगी, अते पावा नू शुद करांदे होए, इस तों भी अजादी दवाएगी मंजले हकीकत उस कार्ण शुरीर जिस विच केवल तिना गुणा दा सुमू मात्र है, उते दा शुदी कर्म कराएगी, अते कार्ण शुरीर दी पाकडवी खतम करवाएगी आत्मा जिस देश दिवासी है, उस देश देवारे विच जानकारी देवेगी, जीव मंजले हकीकत विच उस देश दावासी वनना शुरू होवेगा, अते अखीर उस देश दाही वासी वन जाएगा अखीर इनना तिनना पिंजिर रूपी शुरीर दी कहतों छुटके, आत्मा रूपी पंच्छी आजाद हो जाएगा, अते परमात्मा रूपी अकाश विच खुली हवा विच कुमेगा, उन पगवान नू ऐसा समझना होवेगा, जिमें मा आते बेटा आपस विच एक जे नू चंगी तरह जान दे, अते समझ दे हन, पूरी परकिर्ती विच एत्यान रखना है के, अन्द में इकोश, फिर प्राण में इकोश, फिर मनों में इकोश, विग्यान में इकोश, अते अखीर अनन्द में इकोश विच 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 वोके आत्मा गुजरेगी, पते एक एक करके सब नू जड़ वस तू जान दे समझ दे होए अपने आपतों अलग कर दी चली जाएगी पर ए रस्ता इनना बिच्चूंदी होके गुजरेगा चाहे ओ बहुत पाक्षाले लोका लई छिन मातर ही आए लेकिन ए उनना नू ही छिन पर लई आएगा जो इनना सब नू तुछ जान दे होए पगवान दे प्रेम नू बहुत बड़ा मान दे हन अते उस नू बहुत महतब दिन दे हन इस सारा वियाज शुरू करन तो पहला अपने गुरू अते इश्ट जान होर भी कोई ब्रह्म ग्यानी जान कार्क होवे जान गुरू ग्रन सहिब जी जिनना नू भी मन दे हो ताउना सारे नू त्यां साधना ना एक जगा रखके अपने हाथ वेच एक अच्छी जही जोत पहड़के इनना सारे अंदी बहुत प्रेम नाल आरती उतारो ओ आरती ऐसी होवे के जिस नाल तो हड़ा सारा प्रेम रस उबराए फिरे साधना तिन्ना प्रयोगां द्वारा अरंब करनी चाहीदी है विच विचे चेक कर दे रहना चाहीदा है के हुण मैं केड़े वाले दिखन वाले श्रीर जान दिखन वाले श्रीर उत्ते जिस विचके कलप नामा रूप रंग आकार अते विशे जाना थे त्यान बने रहेत हन जानk तीसरे शीषे जान ते विचे रहे हो। चाहे हो सूखम होन जान स्थूल ओ साधी साधना विच नाओन अते नाही विगन पैदा कन हौली हौली इत्थे दुख सुखदा महसूस होना खत्म हो जाए जान दूसरे शिशेते है जिस विच किसे किसंदा साधी अंदर राग जान दवैश ना होवे जां पैले शिशे विच है जो इनना सारे तो उपर उठके जिस विच गैरी नीदी अवस्ता हुंदी है उस अवस्ता विच असी निरंतर देख रहे हां अते जाग रहे हां अते असी पूरे अवियास विच हां तिन्ची जान निरंतर बदाउं दे रहू अते हार छिन्चे कर दे रहू वाहे गुरू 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 जड़ता इकागरता सूखमता जड़ता जड़ता दा मतलब है जिमे के दिवार पून रूप में जड़तत है इस विच अंदर तो लेके बहर तक एक समान जड़ता है थोड़ा जहावी जड़ता विच कोई फर्क ना होवे अंदर तो लेके बहर तक जैसा के उन तिना प्रयोगां विच साधी प्रकिर्या कर दे होए जड़ों बिच विच बोल्या गया है के सावीरों को उस दावी एही आर्थ है अंद में कोश प्राण में कोश मन में कोश पूर्ण रूप नाल स्थेर जान जड़ हो जान जिस नाल के साधी आतम शक्ती इन तिना कोशां विचों अराम नाल बाहर आ सके क्योंके ए अंद में कोश तक जिन्नी भी देखन ते महसूस करन वाली चीज है हकीकत विच वो जड़ रूप है साधी जीव अंश बुद्धी होन करके सानु ईश्वरी अंश सुख शान्ती अनन दे लोब द्वारा सानु पड़ाई क्रोंदे चल दे हन जिन्ने साधी अवियास विच जड़ता सहज हो जाएगी उन्ना ही असी इकागरतानु असानी नाल पकड़ सकांगे इकागरता चेतनता जागरत वस्ताओ चीज है जिस नाल सानु अप्रोखष ग्यान जा अपरा विद्ध्या विच हकीकत जानन लई सहायता मिल दी है इसे इकागरता दे कार्ण ही असी अपनी इस्तिते वदा सक दे हाँ जिमे संती शिर सिंग जी महराज बोल दे हन के जग्यासू जिस जगा बैठ के पाठ करदा है उस जगा तो अगली मंजल उसने तै करनी हुन दी है जिस पौड़ी ते असी स्तित हुन दे हाँ उस तो अगली पौड़ी विच स्तित होन लई ए एकागरता बहुत सहाइक है सुखमता यह दिब्य शास्त्र है जिस नाड़ सी अंद में इकोश मनों में इकोश प्राण में इकोश बिग्यान में इकोश अते अनंद में इकोश नू पार करके अपने असली सुरूप तक पहुंच सक दे हाँ अंद में इकोश तों अनंद में इकोश तक एक एक करके कोश अत सूखम हुन्दा जान्दा है उन्नी ही इस विच ताकत वद्दी चली जान्दी है जिस दी वज़ा नाड साड़े कोड अगे अगे हरे कोश नू पच्छानन अते त्यागन लई इन्ना तों अती सूखम पैमाना होना चाहिदा है नहीं ताना असी इन्ना नू पच्छान सकांगे अते ना ही त्याग कर सकांगे इस सूखम तादा पैमाना जो सानू देख रहा है जे उसनों महत्व ना देए तां साड़े कोल दूसरी शक्ती केवल ओही हुंदी है जिस शक्ती नाड़ा सी सारियां चीजां देख रहे हां स्थूल श्रीर ना होवे तां सी सूखम श्रीर विच हुंदे हुए भी देख दे हां थे सुखम्श्रीर साधे कौल ना रहे त determines कार्ण श्रीर विच भी देख रहे हूं देयां कार्ण श्रीष तो भी असी हट जाए तन आत्म में विच जा साक्षीपा विच देख रहे हूं देयां इसे देखन वड़िशक्ति नाल जदों असी आत्प्रेम कनदे तहां पता लगदा है कि ए दिखन वड़ी शक्ती वी साड़ी नहीं है जो के खुद ब्रहम्स रूप है साड़ी आत्मा दी आत्मा जो के इस आत्मा नू चला रही है असी निरंतर दो प्रकार्णिय यात्रा मा एक साथ कर रही हां अनंत कालतों जिस विच पहली यात्रा श्रीर दी हुंदी है वो श्रीर चाहे सानू किसे प्रस्तिती जा किसे कार्णवस मिले आ होवे कई अमीर हन कई गरीव हन किसे नू पैसे दी कमी है किसे दी संतान नहीं है किसे दी संतान है ताँ ठीक नहीं है किसे नू परिवार दी जरूर्त है ताँ कोई परिवार विच रहंदे होए दुखी है आद पर एक गल्ट है है कि इस इंसानी श्रीर दी यात्रा विच पूर्ण रूप विच सुखी कोई नहीं रह पौंदा जे पूर्ण तौरते सुखी हो जाए ता जो उस दी दूसरी यात्रा आत्मिक यात्रा है उसनू ना ही अरंब करेगा अते ना ही उसनू श्रीरिक दुखांदे कार्ण आत्मिक यात्रा विच चलन दी शक्ती मिलेगी अंत विच आत्मिक यात्रा खत्म करके आपने विच स्तित हों लेई वी इस श्रीर दे दुख ही कार्ण बन दे हन इसे परकार जदों भी असी पुजा पाठ विच बैठन लग गिये ता वार वार सनू इस श्रीर दे दुख परेशानियां वो ममता वाशनामा स्ताउन गियां उसमें सनू अपने मन नो समझाओना है के हाले साठी श्रीरिक यात्रा नहीं चल रही असी हुन आत्मिक यात्रा विच बैठे होई हां इनना दोना यात्रा मानू हमेशा अलग रखना है जद के श्रीरिक यात्रा विच तांके वल कोई कार्ण बने होई हन उनना दे दुख ही सानू अपनी आत्मिक यात्रा विच मदद करनगे पर जिन्नी त्रकी साधी आत्मिक जात्रा दी होवेगी उन्नी ही सूजबूज साधी ये स्रीरिक जात्रा नू मिलेगी क्योंके साधी आत्मा जिन्नी मात्रा वेच पगवान दे प्रती द्रब पूत होवेगी जिन्नी पगवान दे नजदीक आएगी उन्नी ही प्रमात्मादी अनुपूती उन्नी मात्रा विच संदेश निर्देश बाहक बन जाएगी पाठ शुरू करन तो पहला असी जिन्नी देर पाठ करना है उस दे सनूतिन हिसे बना लेने चाही देहन पहले हिस्से बिच चाहे पगवान दा सुरूप त्यान वी होवे अते उस दे अनंत गुण प्रेम दे रख्या दे मिठास दे जिन्ने भी कार्न होन लीलात्मक पावना रूप बिच इन्ना ते वी त्यान दिन्दे होए पर प्रमुक्त त्यान सादा सिम्रन वीच होना चाहीदा है जिसनू गूंज गूंज के उच्ची अवाज वीच करना चाहीदा है वो चाहे फिर श्रीर दे अंदर तों किसे जगातों का रहे हो जां जुवान तों इस समेंदा पहला हिस्सा होना चाहीदा है समेंदे दूसरे हिस्से विच त्यान शक्ती ते जोर देना चाहीदा है इस विच श्रूप शक्ती नूँ ठीक तरह नाल पकड़ के रखन दी कोशिश करनी चाहीदी है गुरूदा सुरूप साफ दिखदा रहे अते हौली हौली ओहो तस्वीर ना हो के साक्षाद जिमें के सुरूप दिखना चाहीदा है वैसा दिखे ए पहला हने रेविच होएगा अते फिर हौली हौली रोश्नी वद्दी चली जानी चाहीदी है हुण कर्म अते त्यान समें दे दो हिस्से जद खत्म हो जान ता तीसरे हिस्से विच पावना नूँ प्रमक रूप नाल पकड़ना चाहीदा है उस विच इस पावना विच जो भी गुण जान लीला होवे ओ इन्नी विशाल व्यापक जान अदपुत होनी चाहीदी है के जिस नाल सनु पूजा पाठ कर दे होए इस श्रीरिक जात्रा उस लीला दे समने बहुत छोटी फिकी अते अस हाय लगे जिस नाल आत्मिक जात्रा दे लई जो थोड़ा जिहा समा मिलदा उस विच श्रीरिक जात्रा कोई नुकसान ना कर सके जिमें किसे द्रिया विच तेज बहादे कार्ण पानी गंदा हो जान्दा है ताउस विच सूर्ज दा अक्ष पकड़ना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन होन्दा है उसे तरह जे असी सिद्धी पाबना नुँ पकड़के पूजा पाठ करन दी कोशिश करांगे ताउ पकड़नी मुश्किल हो जाएगी अते बारवार श्रीरिक जात्रा दी पाबना प्रवल होके बारवार सामने आएगी क्योंकि अजे पाणी मिच मिट्टी विक्षेप है जिस देकार सूर्ज रूपी त्यान पकड़या नहीं जाएगा हलका फुलका पकड़े जान तो बाद भी श्रीरिक जात्रा दा विक्षेप रूपी त्यान बहुत सारा समा खा जावेगा इसलई द्रियादा पाणी पहला रुक्या होया होना चाहिदा है जोके कर्म रूपी सैयम नाड़ होवेगा फिर जिमे जिमे पाणी बिच्चों मिठी हेठां बैठ दी जावेगी उमे उमे त्यान रुपी गुरुदास रूप पकडन बिच आसानी हो जाएगी जिमे जिमे रुक्य होय पाणी विच्च बैठी मिठी विच्च सूरज दे अक्ष दे पैए होना अते दिखना ये इको चीज है जिमे के अनन्त जन्मा विच्च सनुराम, क्रिशन, गुरुनानक देवजी, गौतम बुद्वर के महापुष दिख्दे रहे हन पर उन्ना तो असी कोई लाव नहीं लै सके क्योंके उन्ना दी गुण लीला दे वारे विच्च पता नहीं सी, उन्ना नाल साड़ा संबंध की है अते उन्ना तो असी की लाव लै सक दे हाँ, उसे तरह रुके हुए पानी, अते वैठी हुए मिटी विच्च सूर्ज दे अक्ष रूपी पगवान दा सुरूप, त्यान विच्च साफ दिखाई दे रहा होवेगा तद असी उस दे ना रिष्टा जोड़ना है, उस दा अते सड़ा आप स्विच की संबंध है क्योंके ओ भी नित है, असी भी नित हाँ, ओ भी चेतन है, असी भी चेतन हाँ, ओ विशाल चित है असी अनुचित हां असी उसे दे ही अन्श हां अते ओही केवल साड़ा है इसे तुम बिछड के असी अनन्त शरीरां दी यात्रा कर दे होए दुख तकलीफां पो उगदे होए अज इस शरीर वेच्व पगवान दी अत किरपा दी वजह नाल इनना ग्यान मिले है के बिना आत्मे के यात्रा दे शरीर के यात्रा अदूरी ही नहीं वेर्थ ही लग दी है साड़ी आत्मानु जो जिन्दा रख रहा है ओ अनन्त काल तों साड़े नाल है अते ओ एक ही है जो सनु अनन्त कालतों अनन्त परकार दे शरीर मिले अते बिछडे अते अनन्त कालतों अनन्त परकार दे शरीर के रिष्टे बन दे रहे अते तुट दे रहे पर पगवान नाल जो साड़ा रिष्टा है अते अनन्त कालता की ही रहेगा उसे तोंसी पैदा होए हां अते ओ हमेशा ही साड़े नाल रहेगा ओ ही कुरोडां ब्रहमंडा दा मालक है कुरोडां ब्रहमा विश्नू महेश उसे दी उपाशना कर दे हन जिनना विशाल ओ है उनना विशाल उस दा हिर्दा भी है यह सब जान के समेदे तीसरे हिस्से विच सिम्रन त्यान दे नाल नाल एपावना जोडनी चाहिदी है के उन्जता महापुर्ष किसे वी रूप बिच मिल सक दे हन पर असी ता उनना तो केबल किरपा ही मंगनी है ना के उननू किसे परकार नाल विख्षे बिच लिएउना है जिमे के संती शिर सिंग जी महराज दस दे हन के एक वेदान ती बबा कर्म सिंग जी दे कोड़ा के उननू वार वार पुछदा रहा के जीव ईश्वर्दा पेद की है बबा कर्म सिंग जी ने पहले दिन किहा के किसी सास्त्रा दे गयाता तो पुछ लओ दूसरे दिन ओ वेदान ती फिर ओही सुआल पुछणा आ गया तद बबा कर्म सिंग जी ने फिर कुछ कह के टार देता तीसरे दिन ओही गल जद फिर पुछी ता वाबा जी ने कहा के तूंता चला है इना कहन तो बाद ओ वेदानती पागल हो गया अते कुछ साल पागल रह के ओ मर गया इसे परकार ओ अखरी ग्यान दे पिछे पे आ रहा जलके उस अखरी ग्यान दा एक कही मकसद सी के आतम साक्षात कार हो जाए जे ओ इनी द्रेडता नाड किरपा मंग दा ता शायद किरपा हो भी जन्दी पर अनुपवी ग्याननों कुछ ना समझ के ओ अखरी ग्यान दे ही अटक्या रहा पसी पग्त कवीर जी रविदास जी बाबा फरीज जी अते होर भी किने पग्त पड़े लिखे ना होनते भी उना ने किन्या नुग्यान कराया अते किन्या ते किरपा की ती इस लई किसे भी महाँ पुष्दे नाड शवदा ते नहीं अटक्ना चाहिदा केबल अते केबल किरपा दा पातरवर्ण दी कोशिश करनी चाहिदी है क्योंके गुरवानी विच कहा गया है के साद की मैं मा बेद ना जाने जेता सुन हैं तेता वखे अने साद की उपमा ते हो गुणते दूर साद की उपमा रही परपूर साद की सोबा का नाही अन्त साद की सोबा सदावे अन्त साद की सोबा उचते उचे साद की सोबा मुचते मुचे साद की सोबा सादवन आई नानक साद प्रवपेद ना पाई जो सादू हन वो बेदां तो उपर हुंदे हन अते जे साड़ा कम के वल किर्पा मातर नाड ही हल हो रहा है तासानू शब्दां ते नहीं अटकना चाहीदा अते शब्दां ते जिद्ध वड़के अपना नुकसान नहीं करना चाहीदा क्योंके ग्यान विच फर्क हो सक्दा है पर सिदात विच कोई फर्क नहीं हुन्दा क्योंके सच दियनु पूती सारे महापुर्शानु एक ही प्रकार दी हुन्दी है क्योंके पगवान एक है अतेओ आकाश खाली जगातों भी क्रोड गुणा सूखम हुन्दे होये वी अर्थात असिय व्यास करदे हुए पहला पूर्ण जड़ता नू पकड़ना है इंद्रियां मान बुद्धी अते आवास अंश पूर्ण रूप नाल जड़ करना है मतलब प्रतिमा बना देना है के उस विच कोई हर्कत ना हो वे अते ओ ठैर जाए अते रुक जाए उस तों वाद जो पूर्ण रूप जड़ हो चुका है उसे नू सूखम रूप बिच बदलना जां हवाद अकारदा सरा कुछ बढ़ना चाहिदा है जड़े पूर्ण रूप बिच हवाद अकारदा बन जाए तद अकाश रूपी सूखम ता विच बदल देओ जिस विच किसे किसमदा रूप रंग आकार ना हो के के बल एक सुवा रूपी आत्मास्तित होवे जादे पूर्ण रूप नाड़ हो जाए फिर इसे पूर्ण वस्तानू चेतनता विच परिवार्तित करंदा व्यास करो जिमे के जड़ता विच भी सानू देख रहासी चाहे ओ दिखन वाली शक्ती खुद पगवान ही है फिर ओही सानू सूखंता विच भी देख रहासी चाहे ओ दिखन वाली शक्ती खुद पगवान ही है इसे तरह ही जदों असी चेतनता विच परिवार्तित करांगे उथे भी दिखदा रहेगा पर उथे एस वारूपी रजो तमो अते सतो गुण दा कुछ ज्यादा कुछ काटब मात्रा दा मिला के बनेया होया पुंज उथे नहीं पहुंच पाएगा उथे स्तित होना अते एकागर रहन दा ही सारा व्यास है ता उथे तक पहुंच जावांगे ता आत्मानु ब्रह्म दी अनुपूती होन लगेगी अते ओ अनुपूती ही ब्रह्म दा संदेश बहक भी वन जाएगी जद के इस संदेश बहक ते त्यान नहीं देना बस तिरता इकागरता चेतनता अते सूखमता उथे तक अपने आपनु महसूस करना होना चाहिदा है के पिछे दसे गए तिन्ना मारगा बिच्चों इमें चलना है जिमें कोई लंबी दूरी दा मुसाफिर यात्रा करदा है ता उस यात्रा बिच चलन तो पहला हर जगाते आपना ठहरा बनाया होन दा है जिमें अराम करूंदा है के यात्रा दे दुरान उसने किते रुक के खाना है अते किते अराम करना है बिलकुल उमें ही जदसी पक्तीदा वियास करांगे ता कुछ समेवाद साड़ा कर्म त्यान अते पाबना पटक सक्दी है उस दी चिंता नहीं करनी एता सुबाविक है क्योंके इस जगा मन साड़ा ठक जानदा है अते सद नहीं पौंदा तदसी पक्ती वेच अंदर तों अगला कदम नहीं रखना अते जो कर्म त्यान अते पाबना नाल पक्ती कर रहे हन उसे जगा कर दे रहना अते उसे कदम नूपका करना क्योंके अगले कदम दा पड़ा इस कदम तों को ज़्यादा ताक मंग दा है जो के साड़े कोल नहीं है जिस दी वज़ा नाल एका अगरता पंग हो रही है पर जन्ना अवियास वेच यहो जही जगा नू नोट करो अते होले होले यहो जही जगा दा अराम कट कर दे जाओ आखिर वेच करम त्यान अते पावना इकली वेच चल पवे जिसना दस दस बारां बारां कंटे दे अवे आस दी थां मतर साथे तिन कंटे वेच चही पून होन लगेगा सनमान सनु सब्दा सनमान करना चाहिदा है क्योंकि सारी श्रिष्टी सजीव है जिमें पगवान रिश्व देवदा वेटा पर्तवी इसे गलती दे कार्न इनसान तो हिर्न बनेया अते फिर इनसान बनेया इता जानबरा विच हो गया स्वर्ग लोग विच भी कुछ देवते वे शर्म होके कुछ अशलीन कर्म का रहे सन अते देव लोग दी मर्यादा वीपां का रहे सन जदो नार्द मुनी ने उनना दे इस विवहार नू देख्या ताँ तद नार्द मुनी ने उनना देवते अनू शराप दे देता के जाओ मृतू लोग विच अते वरिक्ष जूनी पोगो ताँ के तो हनू कोई देखे जा ना देखे उथे तो हनू कोई फर्क ना पवे जिमें तुसी इथे कर रहे हो ए आगया पेड़ पौद्यां विच पत्थरां विच गौतम रिशी ने अपनी पत्थनी इहल्यानू उस दी लाप्रवाहिदे कार्ण पत्थर बना देता जिसनू फिर त्रेता युग विच पगवान राम ने अपने पैर देश पर्षनाल पत्थर अहल्यातों इंसान बना दिता इसलिए कोई वी किसे भी स्थिती विच होवे सब विच जीवात्मा है चाहे ओ पत्थर होवे पेड़ पौदे होण पशू पंची होण जा इंसान किसे ते भी किमे भी हसना जा उस दा मजाक नहीं ओड़ावना चाहिदा अते हरेक दा दिलों आदर सनमान करना चाहिदा है वाहे गुरू, आहे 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 आधे गूरू, आधे गुरू, आधे गूरू. तत ग्यान ब्रह्म ग्यान इस्तों पहला सहज मार्ग प्रेमा पक्ति मार्ग अते ग्यान मार्ग दे त्रीक्यां वेच्चों कुछ दसे जान दी कोशिश कीती गई है जो के ब्रह्म ग्यान दी अवस्ता पाव कैवल्य मुक्ति तक पहुंचा सकती है उस्तों अग्ये लई सिर्फ कुछ लच्छन मातर ही लिखे जा रहे हैं जिस नाल के अयोग यग्या सुस्त्रीके दी प्रेक्टिस थे प्रेक्टिकल ना करे नहीं ता बुरे परिणाम हो सकते हन इस तो अग्ली अवस्ता दे लई महात्मा दे दर्शन करदे रेना अते बचन विलास करनते ओ खुद ही अग्ली अवस्ता दस देनगे जे कुत्ता पूरी जिंदगी रोटी दे लई ग्यान प्राप्त करदा रेंदा है कित्थों मिलेगी अते किमे मिलेगी अते सूर भी पूरी जिंदगी गंद खान दे लई ग्यान प्राप्त करदा रेंदा है कि खान दे लई कित्थों मिलेगा ता इसे त्रीके नाड इंसान भी कुली जुली गुली दे लई पूरी जिंदगी ग्यान प्राप्त करदा फिरदा है कित्थों मिलेगी अते किमे चं जानवर अते इंसान विच की फर्क रह गया जानवर दे लई पाप उन नहीं हुंदे इंसान दे लई हुंदे हन ओ जानवर रूपी इंसान ही हुंदे हन जो इदर उदर दी गल तां सारी जिंदगी ही कर दे रहंदे हन पर जदो पगवान दी गल शुरू हुंदी है तां उठ के चले जन्देहन जद के जानवरते इंसान विच एक ही बड़ा फर्क है के इंसान पगवान दे बारे जान सकता है आपने अते पगवान विच की रिष्टा है उस बारे जन्दन दी कोशिश कर सकता है इस तों बिना ओ एवी कोशिश कर सकता है के मैं सदा लई पर्म सुखी के में हो सकता हां उस दे लई की करना चाहिदा है जद के एक अल जानबर नू किसे भी तरीके नाल दसी जां समझाई नहीं जा सकती क्रोडपती होवे जां पिखारी अकलमंद होवे जां वेवकूफ श्रीर तों तंद्रुस्त होवे जां अस्वस्त किसे भी तरह नदा कैसा भी पर जे करो किसे तरह नालवी पुखा है तां दुखी है जिस दी पुख मिट जाएगी ओही पर्म सुखनू प्राप्त होवेगा रेक प्रकार दे श्रीर वेच एक जीव आत्मा जरूर है जो के अपने अनंस रूप तों वंचित अते पुखी है जदों तक उसनू अनंस दुखी ही रहेगा सिद्धी सिद्धी मुक्ति प्राप्त करन दे प्रयतन करन वाले सारे अशांत हन पते रहनगे जो नित दास बनेया ओ है संत उस दी अपने लई कोई योजना नहीं हुंदी अते जो अशांत हुंदे हन उना दी केवल अपने लई ही योजना हुंदी है जो मन मार के प्रमात्मा अंदा चिंतन कर दे हन जा मन मार के प्रमात्मा नू प्राप्त करना चौन दे हन उन्ना नू प्रमात्मा मिलना मुश्किल है उन्हां लोका लई वहुत सारियां परिशानियाते क्लेश हन जो लोग प्रमातमा दे वारे बिच जो ग्यान है ओ प्राप्त कर दे हन चाहे ओ किसे भी प्रंपराराही होवे जिमें गुरुशिश जां संत सादक देरू विच तां इस परकार नाड प्रमात्मा मिलना बहुत आसान हो जन्दा है अते सहस्ता विच ही प्राप्त हो जन्दा है निमन लिखित कुछ मुक्स वाल हन जो जग्यासू लई जानने जरूरी हुंदे हन के ग्यान की है की प्रमात्मा कोई वस्तू है विग्यान की है वास्तविक विच प्रमेशर कोई है उस दे नाड असी के में मिल सकते हां उस दे नाड के में गल कर सकते हां उस तो के में निर्देश ले सकते हां असी प्रमात्मा दी प्राप्रकिर्ती हां अते अप्राप्रकिर्ती जड़ है जिस्ते विच ही मिट्टी पाणी अग हवा आकाश है पर पुर्ष्टा के वल्पगवान ही है पाव समाधी तक पॉंचन दे लई पौडी दर पौडी यतन करके अगे चड़ना पेंदा है सब तों पहला प्रमात्मा दे शर्दा हुंदी है फिर हौली हौली साधू संता दा संग होना शुरू हुंदा है जिस्दे फाल्स रूब पजन पाठ करना शुरू करदा है अते इस दी अगली पौडी वेच अधियात्मिक तलते हलके विचार वालेंदा संग काट जां खतम हुंदा जन्दा है उस्टों बाद कदे कदे अपने हिर्दे वेच प्रमात्मा देख के मुस्क्रौंदा है अगली पौडी वेच प्रमात्मा दे प्रती जानकारी दी रूची वो कौण है कैसा है वद्धी चली जन्दी है उस्तों अगली पौडी विच प्रमात्मा दे नाल सच्चा रिस्ता जोडन दी कोशिश अते केवल ते केवल उसे नू प्राप्त करन दी इच्छा बणाउंदा है यही अखीर विच जाके पाव समधी विच बदल दी चली जान दी है पाव पग्ती विच परिवर्तित हो जान दी है प्रमात्मा सब दे हिर्दे दे विच रेंदे हन वो ब्रहम रूप विच सारी जगा है कि असी सब जगा हां जां हो सकते हां नहीं समुनदर विच लख़ांट अननमक है वो ही समुन्दर एक बूंद बेच वी है पर एक बूंद बेच लखाटन नमक नहीं हो सकदा जद के समुन्दर दी एक बूंद बेच अते समुन्दर दे अधा पाणी दे ततता इको जहे ही हन पर मात्रा बेच फर्क है इतना ही जो एक बार पर मात्मा तो जन्म लेके जीवात्मा बन चुक्या है ओ सदा दे लई जीवात्मा ही रहेगा इसलई साड़े लई पर मात्मा दी शर्न विच जाना अते उस विच रैना ही वदिया है अहार, नीन, संपोग अते दुश्मन तों बचा ए विर्ती जानवरा अते इंसाना विच इको जही है जेकर अड है ता केवल मैंदा ग्यान प्राप्त करना अते उस दे अनुसार सुबावानू बदरन दीत पस्या करना अते अन्त विच आपने शुद सुरूप मैंनू प्राप्त करना तमो रजो सतो गुणा नाल परे होए जिमे जिमे असी कर्म इकठे करांगे उनना तता दे अनुसार ही सनू अगले जनम मिलनंगे सनू एक श्रीर छटके दूसरा श्रीर लेना पेंदा है अते लेन्दे ही रेना पेगा जदों तक असी मायातों आजाद नहीं हो जान्दे हरेक श्रीर विच जनम अते मौत निश्चित है उस दे विच दुख परेशानिया अते चिंता लगी रेंदी है असी अखरी ग्यान तो अनुपवी ग्यान तक पहुंचना है अनुपवी ग्यान ही सनु उठे तक पहुंचा सकदा है क्योंके अनुपवी ग्यान केवल पावनात्मक नहीं है बलके विच्यान परपूर है जिनना दी अक संसारी है उसादु महात्मावां दे नाल रेंदे होएवी उनना नुपणे वरगे इंसान समझन दी पुल कर दे हन जिनना दी प्रभू दी किरपा द्रिष्टी ना अदे आत्मिक द्रिष्टी बन गई है उक कितों कितों अते किनी किनी दूर्तों केवल महात्मावां दे दर्षन मातर लई ही आउंदे हन मुख विशा ए है के असी चेतन हाँ अते मिटी पानी अग हवा अते अकाश दी जर्ता विच कैद हाँ ज्यान बोल दे हन सिदांतिक थियोरेटिकल शब्दानू अते विज्यान बोल दे हन परियोगिक शब्दानू जिद्धां बड़े विज्यानी दस्दे हन के ए पिन पिन चीजा नाड मिल के वणे होई हन अते पिन पिन वस्तुआनू किमे किमे अड कर करके किसे एक वस्तुनू उस बिचों कड़े अजा सक्दा है इस सब प्रियोग शाला विच प्रियोग कर दे हन जिमे ग्यान मार्ग विच चोथे शीषे तों तीसरे शीषे ते दूसरे शीशे तों पहले शीशे विच फिर पहले तों अपने आप विच स्थित होंदे जावांगे जाँ एवें कहो के सारे शीशे एक एक करके जड़ होंदे जानगे जो के इस आत्मा तों पहले वी एजड़ ही सी क्योंके इस अब मिट्टी पानी अग हवा आकाश दे वने होंदे तां एदे विच एक ही चेतन रूप बचेगा जो ना कदी जड़ होया सी ना कदी जड़ हो सकेगा उसी साड़ी आत्मा नाल ही साड़ा स्वास इस तरीके नाल चल रहा होएगा जिमें बहुत गर्मियां दे दिनाच लग रहा है के हवा बिलकुल नहीं चल रही इहो जिहा सिर्फ सानू महसूस होंदा है जद के ओ हवा पूरी तरह अपनी हरकत विच चल रही होंदी है बिलकुल इमें जिमें ही साड़ा स्वास बड़े राम देना होर लमा लमा चल रहा होए भूर चारों सिशे अवास अंच तक जड़ हो चुके होन तां साड़ी आत्मा साफ प्रकाश हुंदी होई महसूस हो रही होवेगी कई जिगे आसू के बल पहले जां दूसरे शिशे तक ही जड़ होन तो बाद अपनी आत्मा नो लबन लग जान देने ज़ा महसूस करन दी कोशिश कर देने जो के गल्त है पर चारों सिशे जड़ हो जान वोर स्वास ना देवरा बर चल रहे होए पर होए लंबी अते गैरी तां आत्मा पूरी प्रकिर्तितों अलग हो जान दी है जिस वजा नार रबदी तर्व नू अपने आप ही खिचदी चली जान दी है जिमे के पाणी टलान नू खीर समुंदर वेच पैन वास ते अग उपर नू उठती है अपने सूरज नू मिलन वास ते अथे कोई पथर उपर सिटन ते बापिस जमीन दी तर्व जान दा है उमे ही असी जा तक ए चारों शिश्यां दे नार एक होई हुंदे हां ता तक रबसान नू अपनी तर्व नहीं खेच पांदा होर जाद कोई पकड नहीं हुंदी ता अपने बेच ही साचित अनंद अपने असली सवरूप नू पकड अंदी कोशिश करदा है इथे पहुंच के आत्मान्दा अद्धा सफर खत्म हो जाएगा होर इथे रह के किसे प्रकार दीथ कावट जनकमांड वेच आके अपने अवयास नू रोक देए ता सानू अपने महापुर्शान दी तर्व नजर करनी चाहिदी है जो के अनंद कालतों सचित अनंद प्राप्त होन दे वावजूद गुरू रूप जनकारिक रूप बिचा के सासंगदी सेवा कर दे होए अपने अनंद रूपी रब दे नार प्यार बदान दे चले जान दे हन अप्राक्रितिक इंद्रियां तो ही प्रमात्मा जाने आ जाएगा जिमें प्रमात्मा दियां इंद्रियां हन उसे तरह इंद्रियां साधियां भी हन जड़ वस्तू की है अते जीवित वस्तू की है इस दा पे सानू पता होना चाहिदा है ब्रम सच है ता जगत भी सच है क्योंके पंजेत तत ब्रम विचों ही निकले हन पामे जड़ रूप हन माया दे तिन गुण जिमें साधी आत्मा नूटा के प्रकाश्दा दर्शन नहीं होन दिन्दे जिमें के अकाश विच बदला जानते सूरज छुप जान्दा है अते नजर नहीं आउंदा पर इद्दा नहीं होन्दा के सूरज लोग गया जा खतम हो गया उसे तरही जीवा आत्मा तो ये तिन गुण परदा ता कर दिन्दे हन पर इन तिन गुणा विच इनी समरथा नहीं है के ये प्रमात्मा ते परदा कर दें जा उसनू टाक सकन ब्रम ग्यान विच अंशिक ग्यान होन्दा है प्रमात्मा ग्यान विच ब्रम ग्यान तो जादा ग्यान होन्दा है अते पगवान ग्यान नाल संपूरन ग्यान हो जन्दा है संपूरन ग्यान विच सचित अनंद तिन्नादी परिपूर्न अवस्था प्राप्त हो जन्दी है इसलिए प्रमात्मानू तिन परकार दावी कहा गया है ओग पुगता अते प्रीकारम इस देवारे गुर्वानी विच दस्या गया है कि ब्रहम दीसे ब्रहम सुनिये एक एक वखानिये आतम पसारा करण हारा प्रभिना नहीं जानिये आप करता आप पुगता आप कारण किया बिनवानत नान कसे जाने जिन्नी रास पिया प्रमात्म एक हुंदे हुए वी तिन रूपा विच रह के कम करदा है ठोस द्रव अते गैस जो उपर तिन नाम दसे गए हन ब्रहम रूपी ठोस प्रमात्मा रूपी द्रव अते पगवान रूपी गैस पगवान दे तिन रूप पोग पुगता अते प्रीकार्म नू इस तरह भी समझा जा सकदा है पोग खानवाली वस्तू पुगता खानवाला प्रीकार्म खानवाले नू प्रेर न देन वाला इसलिए केंदे हन के संपूरन जगत विच प्रमात्मा तो इलावा कुछ भी नहीं है पर केवल बोलन दे नाल जाएंज कहले ये केवल अखरी ग्यान नाल सानू ओ सचित अनन्द पाव संपूरन ग्यान दी अवस्ता प्राप्त नहीं हो सकदी बिना बिग्यान दे नाता अनुप अभी ग्यान होवेगा अते ना ही उस विच्च स्थिती होवेगी इन अतिना श्रीरानू छड़ना अते परमात्मा दे देश साक्षात पहुंचना बिना प्रटी गल्दे नहीं होवेगा कई लोग ब्राम ग्यान प्राप्त करके ही हाट जान दे हन अते अपने दुनियावी विवहार वेचे लग जान दे हन क्योंकि उस विच अनांदता लेश मात्र ही हुंदा है चित्रूपी चेतन ताता उस विच एननी दवी होई हुंदी है के उस विच उस दियापनी पछान ही गुम जही रहन दी है यह जरूर है के मुक्त वस्ता हुंदी है जिमे के दिल विच प्रैक्टिकल कर दे हुए जो कुछ अन्शिक हुंदा है उसे दा थोड़ा जहाबद के त्रिकुटी विच अते शुद्ध वस्ता विच पहुंच दा है पर परिपूर्न वस्ता ता के वल्यम मुक्ती विच ही मिल दी है उस विच नितता सदा देले मिल दी है अते ओ कट दी नहीं किते कोई संकल्प बिकल्प जां कोई सोच नहीं रेंदी सुन अवस्ता रेंदी है इस तरह किन्ने ही लोग के वल्यम मुक्ती नुही सब कुछ समझ के छट दिन दे हन के सनु सब कुछ प्राप्त हो गया पर सनु जो प्राप्त हुंदा है जिस तरह परमात्मा तिन प्रकार उसे तरह ए अवस्ता वी तिन प्रकार दी उंदी भर्म ज्यां दि उवस्ता जिस विचट तरिकभी वेच जिस तरह जीव hombres फ्रकार दी है तों बहुत ही गहरे हैं नियुल स्थय प्रप्त हों दी है अपनी अपनी परचांड दकर रह जंदी है परेह वस्ता वी अनंदमई कोष्टों अगे लंक के मिल दी है जदों असी अनंदमई कोष्ट विच हुन दे हां तां किसे नाल बनने होई हुन दे हां पर ब्रह्म विच खुद्धा श्रीर हुन दा है अते पंज कोष्टों परेहो जान दे हां दूसरी वस्था प्रमात्मा ग्यान है जिस विच गे असी सुपने वांग जीवन जयों देहां पर इनी चीतनता साथे वेट कहंदी है अते ब्रम ग्यान तो इथे प्रमात्मा ग्यान दे चीतनता बहुत उरवर्क अते साक्षात हुदी है पर फिर भी इस वस्ता ते भी साड़ा ऐसा रांग रूप आकार जमेंदा के साड़ा कुदरती श्रीर है उस तरांग दा नहीं हंदा तीजी वस्ता पगवान ग्यान विच साथ दी संपूर्ण सत्ता अते प्रमातम ग्यान दी संपूर्ण चेतंता दे नाल नाल संपूर्ण पगवान दा जो अननद हुनदा है उही अननद रूपी साड़ा श्रीर सदा सदा लई बन जनदा है परे अनंद में कोश्टों बिलकुल अलग होंदा है इसलिए पिछे जो भी प्रेक्टिस कीती ओज ग्यासू अपने आप भी कर सकदे हन पर इत्थे था संत महाबुर्ष जां गुरु जान्दा सहयोग बनेया रेना चाहिदा है इसलिए इसनु जादा खोल के नहीं दस्या जान्दा तांके कोई आदमी इस नाड परंबिच ना हो जाए अते जां फिर जो लोग पंजमी छेमी जमात नहीं पड़े हुंदे ओ भी इस बड़ी जमात विच वेठन अते पड़न दी कोशिश कर दे हन जिस नाड इस दे बुरे परेणाम भी हुंदे हन इसलिए संत महापुर्ष्टों आग्या लेनी जाओन दे हुकम दा पालन कर दे होए ए प्रेक्टिस करनी चाहिदी है नहीं तांजि में एक छोटी जही तार विच विजली दा जादा बोड़ दा प्रवाह कर नाल तार जड़ जन्दी है उसे तरह किसे दा नुकसान भी हो सकता है जिस तरह के संतीशर सिंग जी महराज बोल दे सन के शेर नींदा दुद्द केवल सोने दे कटोरे विच ही तिकदा है बकी बरतना विच छेक कर दिन्दा है सिख्या सुपातर नुँ ही योग बना सक दी है कुपातर दाता नाश ही कर दिन्दी है जिमे के गुरुवानी विच फुरुमान है ग्यान खंड में ग्यान परचंड तिथे नाद बिनोद कोड अनांद शरम खंड की बानी रूप तिथे कार्त कड़ी है बहत नूप ताकि आगल्ला कथिया ना जाहे जी को कहे पिछे पचुताए तिथे कड़ी है सुर्त मातमन बुद्ध तिथे कड़ी है सुरां सिद्धां की सुद्ध इसे तरह तीसरी वस्ताविच जदों जग्यासू पहुंचेगा ता ओदोंस दी वस्ताविच नादा ब्रहम रूपी शरीर होवेगा तिथे ना ही सुपना रूपी संसार लगेगा जिस विचो कदे पच सकदा है तिथे कदे तेज नहीं पच सकदा बलके ऐसी वस्ता होवेगी जिमें के ऐसी इस संसार विच जागरित वस्ता विच हां तिथे अपने आपनू तिथे अपने आसपास की है की नहीं सब नू ठीक तरह देख रहे हां अते जान रहे हां पर एक उदरती श्रीर इस अप्रकिर्टिक संसार विच नहीं जा सकदा ब्रह्म ग्यान विच श्रीर दी पच्छान दव के रह जन्दी है अते सचित अनंद विच पहुँच के जहां परमात्मान दा ग्यान होनते चिन मैं जा अनंद रूपी श्रीर पर तक अते साक्षात हो जानदा है चिन मैं श्रीर तो ही चिन मैं परमात्मानों देख सकदे हां नहीं ता एक गुंगे दी मिठाई है जो पहुँच गया उसनों इस देवारे विच दसना बहुत मुश्किल हो जानदा है अते जिग्या सुकोड इन्दी मोटी तार नहीं हुंदी जिस बिच्चोंदी के ओ परवा वै सके इस देलेई शुद्धी अते कागरता बहुत जुरूरी है दोना तो विना लक्ष दी प्राप्ती नहीं होवेगी जिनी जिनी कागरता वद दी जावेगी उना उना ओ परमात्मा में चिस्तित हुंदा जावेगा पर उसनु जान नहीं सकेगा अते जिनी जिनी शुद्ध तावद दी जाएगी उननी ही उस दी नजर सचित अनन्द रूपी प्रमात्मानू साक्षात देखन अते जानन लई साफ हुंदी जाएगी जिमे के गुरवानी विच लिखिया होया है कि सब कुछ हुकम दे अंदर है अते जो कुछ हुकम दे अंदर नहीं है ओ है इकना हुकमी वक्सीस जिस दा पाव है अशीरवाद जहां बदवा हुकम दे अंदर नहीं हुंदे जिस नाड जिन्दगी बदलन विच देर नहीं लग दी इस करके अशीरवाद अते बदवा देन विच बहुत सोच विचार होना चाहीदा है क्योंके उस विच त्वाड़ी आत्मिक अते अदे आत्मिक शक्ती दा ही कुछ अंश निकल दा है ब्रह्म ग्यान कैवल्यम्मुक्ती दिवस्ता विच उपाशना कर दे होए कोई रूप रंग आकार अते शवद नहीं पहुंच सक्दा जिसनू गुर्वाणी विच लिख्या है रूप ना रेख ना रांग के चत्रहो गुणते प्रावपिन जिसा है बुजाए नान का जिसो हो वै सो परसन पिछे जो तिन प्रकार नार प्रैक्टिस है अगे उन्हां दे अनुपवाण दे तलते मनोखिस ब्रह्म ग्यान दी कैवल्यम्मुक्ती तक पहुंच दा है जिस विच उस दे ठीक ठीक तरीके नार समझा जन्दा है के ब्रह्म दी प्रमात्मा दी पगवाण दी उपाशना तिन फुला नार ही किती जा सकती है ओ है शां सम बोध शाम सम द्रिष्टी सम चित दी कागता बोध तत ग्यान जो के बहुत शुद्ध वस्ता विच ऐसी नजर मिल जन्दी है जिस नार के उस परम ततनु जानते पहचान सकता है जिमे के संती शिर सिंग जी महराज दस देहन के जिग्यासू ने अपने तिन दो शानों ही दूर करना है मल विक्षेब अते आवरन जिमे जिमे मल खत्म हुंदा जाएगा उमें उमें सम द्रिष्टी और वर्क हुंदी जाएगी उस तो बाद जिमें जिमें सम द्रिष्टी और वर्क हुंदी जाएगी अते जिमें जिमें शाम अते सम फुल विचों खुश्वू बादी जाएगी उमें उमें ओ द्रिष्टी रूपी तत ग्यान हुंदा चला जाएगा उन्जता सी उस जगह दी गल कर दे हां जिते कोई भी कुदर्ती चीज नहीं पहुंच सक दी ता इस तरह केवल शब्दा दा ऐसा समी करन बढ़ा के दसन दी कोशिश है जिस नाल शुदता इकागरता स्थिर्टा नू चंगा बल मिले उस लई एक छोटा जहत्री काई थे केवल अंदाजे मातर दसे आ जा रहा है जिमें अकाश विच कई तारे बहुत ही छोटे हुंदे हन उनना दा प्रकाश इनना कट हुंदा है के त्यां नाल देखन ते ही पता लगदा है के अकाश विच कोई तारा चंक रहा है जिते आंग ना देता जावे तां पता ही नहीं चलदा जद के अकाश दे तलते अगर उस तारे नू देख्या जाए तां वो चंदरमा तों भी लखांगुणा वड़ा हुंदा है पर वो साड़े तो बहुत जादा दूर हुंदा है इनना छोटा नजर हुंदा है उसे तरह ये जो तरीका दस्या जा रहा है वो ये थेक चलक मत्र है जद के चलक भी उस तरीके तों क्रोडां गुणा दूर है इस विच दो तिन चीजां दा त्यान रखना है पार, साकार, सुभावां दा मिश्रण अते तमों रजों सतों गुणां दा मिश्रण आकार, चेतनता अते निराकार किसे भी प्रकारदा कोई भी श्रीर होवे चाहे ओ पारदा होवे जां हवा वाले अकारदा जां गुणा वाले समूंदा इननु प्रतिमा बणों दे चले जाना है तदे जाके श्रीर छोट दे चले जानंगे अते ब्रह्म रूपी पगवान दे विच मिल दे जानंगे वाहे गुरू आहे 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 गुरू वाहे गुरू, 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 वाहे गुरू बैठके पजन करदे हुए अखां बंद रखो अते बार बार अपने उस श्रीर अते श्रीर दियां किर्यावानू ते आनमिच रखदे हुए करदे रहो हुण हौली हौली इस पूरे श्रीर नू मूर्ती जाएक बुत जिहा बणाउंदे चले जाओ इस परकरिया वेच तिन हिसे बणा के रखो मिरा श्रीर अते उस दीकरिया मैं मैंनू प्रिरित करन बाला क्योंके इनसान नू छटके बाकी 84 लख जून है चाए हे ओ हवा वेच पलन वाली है पानी वेच पलन वाली है पशु पंची हन पेड़ पवदे हन इनना सार्या नू हर रोज दा खाना परमातमा दस्दा है कि किते है किसे नू जे कोई श्रीरिक बिमारी हो गई है तहां परमातमा उस दे अंदर तो ही प्रेड़न करके ते उसनू दस्दा है कि ए खाओ हते ए ना खाओ ए तेरे लई नुकसान दे है इच्छावा तां सारे जीव जन तू रख दे हन पर उनन दी पूरती कित्थों हते किमे होवे इस बारे परमातमा ही अंदर वैठे प्रेर्ना दिन दे हन एकिते कमा नहीं सक्दे खाना एकठा करके रक नइं सक्दे इनन रोज आपने कारविचों निकलके खाना लभना आते खाना हूंदा है सारे नु प्रेडना देनबला अते पालन वाला प्रमातमा हूंदा है इसले इस दा Musik नाम प्रेरिक भी है हुन ते आनसादना विच बैठे अपने श्रीर दिया किर्यावा नू समझ दे अते जान दे हुए ए पहला हो गया दूसरे विच अपने आपनू मैं नू इस तो अलग जान दे हुए अते तीसरे विच मैं तो क्रोडां गुणा सूख मेरा प्रेड़क जो मैं दे अंदर वेठा है उसनू वी निरंतर देख दे रहना है अते प्रेम करना है इनना तिना नू देख दे जान दे हुए कदे अपनी मूर्ती बन दे हुए श्रीर नू महसूस कर दे रहो उस्तों बाद मैं नू अते जो पजन चलदा रहेगा ओ केवल मैं दे अंदर वेठे प्रेरक दियो पाशना ले पजन चलदा रहेगा पर क्रम नू सार थोड़ा थोड़ा समा तिना विच बंड दे हो उदा अरंदे तौरते दस मिंट श्रीर अते उस दी क्रिया लच्छन नू महसूस कर दे हुए जो के प्रतिमा बनया होया है पजन कर दे रहो अते दूसरे विच मैंनू देख दे अते जान दे हो जो के इस पार अते अकार रूपी प्रतिमा श्रीरतों अलग है इस मैं विच बैठके पजन कर दे रहो तीसरे विच इनना दोनानू पुल के सब कुछ पुला के इस दे अंदर जो सब दा प्रेरक बैठा है उस दा पजन कर दे रहो तिननानू तिन मिंट विच बंड दे हो दस मिंट विच श्रीर दूसरे दस मिंट विच मैं हते तीसरे दस मिंट विच प्रेरक हौली हौली इस प्रतिमा रूपी श्रीर दा पार खतम कर दे जाना नते इस दे गुण लच्छन तरम बाला बहुत छोटा जिहा किसे वी कीडे दे अकार दा हवा बाला श्रीर ब्णवना है हौन इस वीच भी पजन पूजा कर दे रहना है पर पजन उची उची गूझ कर करके होना चाहिदा है हौन इस बहुत ज़्यादा सूखम हवा बाले अकार दे श्रीर बिच अपने आपनू रखो जा महसूस करो हौन इस श्रीर दापार हट गया है इसे श्रीर बिच बैठके इस श्रीर दे लच्छन किरिया अते अपने अकार नू देख दे जान दे होए उस जगाते पजन करो फिर उस तों बाद अंदर बैठे होए मैं विच स्तित हो जाओ फिर दस मिन्ट उपाशना करो फिर उस मैं विच बैठे होए सारे जीव जनतुआनू पालन वाले प्रेरिक नाल नजदिकी महसूस करदे होए उस दी उपाशना करो जदों 293 नू दस-Dस मिन्ट हो जाए फिर चाली में मिन्ट बिच फिर उही पहले मिन्ट बाला पारतों रहत छोटे जहे आकार वाले श्रीर नू देख दे अते जान दे होए उपाशना करो पंजाब में मिंट बिच फिर मैं देव पाशना करो सठ में मिंट बिच फिर प्रेरक उपर करो सत्र में मिंट बिच फिर ओही श्रीर 80 में मिंट बिच मैं 90 में मिंट ते फिर प्रेरक 100 में बिच फिर श्रीर 110 में बिच फिर मैं 102 में बिच फिर प्रेरक इसे क्राम बिच उपाशना कर दे जाना है ओ चाहे तुसी अद्धा कंटा कर रहे हो जा एक कंटा चाहे चार पंज कंटे कर रहे हो हुने इस तों बाद जो पहला पारूपी श्रीर हटे आ सी हुने जो छोटा जहा दिखन बाला हवा दा सुखम श्रीर जिस दे लच्छन अते सुवा नू देख दे जान दे होई कर रहे सी हुली हुली इस अकार नू भी खत्म करना है इक अपने सुवा दा अकार बनेया होया जिस विच पैर हाथ मूँ सेर कुझ भी नहीं है जिमे के तुसी हुने ही पढ़ दे होई एक मिन्ट ले अखां बन्द करो तान तो हनू हने राजहा देख रहा है अते अपना सुवा महसूस हो रहा है पर इस विच तो हड़ा कोई आकार नहीं है इसे तरह इस अकाश रूपी श्रीर नो खत्म करके इस सुवा रूपी आकार विच बैठके एक मिन्ट थे उपाशना करो दूसरे मिन्ट इस तो हटके जो मैं है उस विच उपाशना करो जो के सुवावां दी जड़ता तों अलग होवे तीसरे मिन्ट विच ऐसे अनंत मैं रूपी जीव आत्मामा दे अंदर बैठा प्रेरक चाहे वो पहाड पशू पंची इनसान दे विच जा कोई भी जीव होण उन्हा सब दे अंदर बैठा प्रेरक ही उन्हानु सहाइता करदा है इस तीसरे मिन्ट विच इसे प्रेरक दी उपाशना करनी है फिर चौथे मिन्ट विच उसे सुवावावाले श्रीर विच बैठके उपाशना करनी है पंज में मिन्ट विच फिर मैं विच करनी है छे में विच फिर प्रेरक सत में विच फिर सुवारू पी आकार विच बैठके अठ में विच मैं, नौ में विच फिर प्रेरक, इसे करम विच उपाशना कर दे रहना है, ओ चाहे किन्ये वी समय लई कर दे हो, उन्हें सुवा रूपी श्रीर वेच मैं साफ पचाने आ जानदा है क्योंकि सुवा मेरे ही हन उस बारूपी अकार तो मैं साफ पचाने आ जानदा हाँ जद के सुवा मेरे आपने नहीं हन एक उदरती हन ये तमो रजो सतो गुणा दा मिश्रन है उन सब तो पहला जो सब तो ज़ादा जड़ता पर पूर गुण है हो है तमो गुण हौली हौली इस दे कन महसूस कर दे हां असी आपने स्वाविचों तमो गुण छड़ दे अते कड़ दे जा रहे हां हौन जादे पूर्ण रूप बिच पारी पर कम जड़ रूप तमो गुण काड़ दिते ता हौन दस मिंट लई इथे उपाशना करनी है ये कोई पशान नहीं के की निकलिया है अते किना निकलिया है अते किमे निकलिया है क्योंके शवद प्रकिर्ती यते कार दे उपर अधारित हन जड़ के असी निराकार दे नस्दीक जान दी कोशिश कर रहे हां ता एठेक मिंट उपाशना करनी है बी में मिंट जो मैं है उस विच उपाशना करनी है ती में मिंट सारे मैंनू चलोन बड़ा जो प्रेरक है उस नाल जोडन अते उस नाला अपना सच्चा रिष्टा जान दे हुए उस दी उपाशना करनी है चाली में में विच रजो अते सतो गुणा बाले विच बैठके पजामें विच में विच शट में में विच फिर परेरक सत्र में विच फिर जिस तिन गुणा बाले पुंज विचों कडे गए तमों गुण अते बचे हुए रजो सतो गुण बाले विच बैठके उपाशना करनी है असी में बेच जो के ना तिना गुणा तो अलाग है गुण अतीत है उस विच बैठके उपाशना करनी है नबे में बेच फिर जो इस मैं दे अंदर जो इस मैं नू जिंदा रखन बाला प्रेरिक है उस नाल इक मिक्ता प्रा आप्त करनी है अते उस दीव पाशना करनी है। उन इसे तरह रजो अते सतो गुण नाल मिशरित मैं बिच्छों। रजो गुण जो के तमो गुण तो हलका है उसनू कड़ना है अते केवल सतो गुण विच बैठके उपाशना करनी है। दूसरे मिंट विच मैं विच बैठ के उपाशना करनी है तीसरे मिंट विच मैं नुच लान बाले प्रेरक दी उपाशना करनी है फिर चोथे मिंट विच सतोगुण विच बैठके पंज में विच में विच छे में मिंट विच प्रेरिक दी इसे करम विच पाशना कर दे जाना है अते हुण केवल में विच बैठके दस मिंट विच पाशना करनी है जिते कोई गुण तरम सुवा नहीं है केवल चेतनता है अते इसे तरह साक्षात है जिमें के हुने पड़ाओं दे हुए अपने आले द्वाले दियां वस्तुआ नू जान दे हुए अते बातावर नू साक्षात महसूस कर रहे हां बिलकुल उवे ही उस बातावर नदी चेतनता नू साक्षात महसूस करना है उस तो बाद भीमें मिंट विच मैं दे अंदर बैठी इस परमपिता परमेशर प्रेरक दीव पाशना करनी है तीमें मिंट विच फिर मैं विच करनी है जो के अतियंत जड रूप है उन सब कुछ रुकिया होया अते ठेहर जह होया है सब कुछ साध्या होया है चाली में मिंट विच इस मैं तोंबी अनंत सूखम स्थेर अतिपूर्ण चेतन रूप विच परकाशित हो पंजामें विच फिर मैं सथ में विच फिर प्रेरक शतर में विच फिर मैं असी में विच फिर प्रेरक फिर हॉली हॉली मैं दे चारे पासे दाइरा रूपी आकार तोड़ना है अपना आपा नाश्ट कर दे हुए केवल उस परम्पिता परमेश्यर जो के हर जगा है अते जो हर पल भरतमान है जागरित है जो सार्यांदा सहाइक है सार्यांदा जीवन दाता है सबनू पलन वाला है अते सबनू बहुत प्यार करन वाला है केवल अते केवल उसे धी उपाशना कर दे रहना है वो चाहे जिनना भी समा कर दे रहो जदों इस तोड़ा रुकाबट आउन लगे विक्षेप आउन लगे ता हौली हौली छे में नंबर ते उपाशना शुरू कर देओ अते कुछ समा इते उपाशना करन तो वाल फिर पंजमे नंबर ते उपाशना शुरू करो फिर चवथे तीसरे दूसरे अते पहले नंबर ते करो अर्थात जिस त्रीके नाल सत्मे नंबर तक व्यास कीता उसे त्रीके नाल उल्टे करम नाल बापे सौना है फिर अखां बांद करके जिस पास से जेडी अवस्ता विच तो हनू तो हड़ा सुरूप सत्मे नंबर ते महसूस हो रहासी उसनू साच मनना अते इस दिखन वाले श्रीर नू उस दा कपड़ा मातर मनना पूरे दिन विच कोई कम ना कर दे होए कि ते अराम नाल बैठे होए हो ता उस सत्मे नंबर ते अवियास विच जो के तो हड़े अपने श्रीर दी अवस्ता सी उसनू महसूस करना है एक अधे मिंट लेई जरूर होवे इस एक अधे मिंट नू देन विच आठधा स्वार जरूर महसूस कर लेना हुन हुली हुली एक्खां खोलो हुन हमेशा समने गुरू दे सुरूप नू मत्था टिकना अते तनवाद करना एही कम शुरू करन तो पहला गुरू दी किसे कोई परताख जोत अते जे ना हो सके धा त्यान विच ही एक जोत जगा के एक वार आरती उतार लेनी ही केवल उदारन मात्र है जो असली तरीका है ओ केवल जोग सादक नोही महात्मां दस्देहन क्योंके ओ आपने अनुपबा आविच इनना पंजा कोशादों के में अलग होया हून्दा है अते कि में आपने तिन्ना गुणातों अलाग होया हुन्दा है उसनू परताख आनुपाब होया हुन्दा है उसनू दसना जा समझाओना आसान हुन्दा है जिस तरह जवानी वेच बुड़ा पेदियां दुख तकलीफां अते परिशानियां समझ नहीं आउंदियां अते जिमें पेड बौद्यानू बड़े बड़े पेडां ते लटक दे फड़ांदा आनू पब नहीं हुन्दा पेड पौद्यानू पशू पंची की में चल दे अते उड़ दे हन इस समझ नहीं आउंदा उसे तरह बिना ब्रह्म तक पहुंचे उस्तों बाद प्रमात्माते पगवान्दा ग्यान जहां साक्षातकार कैसा हुंदा है उस देवारे विच समझ नहीं आ सकदा नोट इना सता अवस्ता वानू एक एक दिन कर दे रहो जदो सतमी अवस्ता दा दिन हो जाए ता अठमे दिन फिर पहली अवस्ता तो शुरू करो जदों फिर सतमी अवस्ता तक करके जदों फिर अठमे दिन आए ता फिर पहली अवस्ता तो शुरू करो इस तरह जदों तक हरे एक बिच पंजातों साथ परतीसत तक सरलता ते सहस्ता आ जाए ता इसे तरही कर दे रहो फिर जदों सरलता सहस्ता अच्छी हो जाए ता हरे एक दो दो अवस्ता वानू एक एक दिन कर दे रहो जदों बहुत जदा सरलता ते सहस्ता आ जाए ता एक दिन विच तिन दूसरे दिन विच चार अवस्ता वानू करन दी कोशिश करो अते जद आत सूखमता, सरलता, सहजता, शुदता, इकागरता वाद जाए तां सत्तानू एक दिन विच ही करंदी कोशिश करो प्रंतु ए समा कट तो कट साथे तिन कंटे तों सत कंटे दा होना बहुत जुरूरी है सरलता सहजता जुरूरी है संती शर्जिंग जी महराज बोल दे सन के जो भी कम निता प्रति कर दे रहो उस विच सरलता अते सहजता अपने आप ही आउंदी चली जन्दी है बसो कम पूरे दिल नाल कीता होया होवे ये पक्ती मारग शुरू तों लेके अखीर तक प्रेम निमरता सहजता शुदता दा विशा है जो इनना तो ज़्यादा दूर होवेगा उस दी त्रक्की उन्नी ही आहिस्ता होवेगी जां रुकी रहेगी सानू बापिस आपना मन बहुत ज़्यादा सल जिमे के छोटे बच्चे दामन शुद्ध सहज निरकबट निरवैरता पर पूर हुनदा है उसे तरह दा बनोना है जड़ता सनू रेक वस्ता विच पत्थर वर्गी बना के रखनी है संती शिल सिंग जी महराज कैंदे संद के पाई नुक्ता चीनी करना अते गलतियां कड़ना दसब दे वस्ता हुनदा है पर पता उथे लगदा है जोनों आपने मन नू रोकना जन साधना पैंदा है जिते संकल पूरी तरह नाल बंद हो जाए असली ताकता उथे पता चल दी है नोट अवे आस कर दे समय हर देंदा समा साधे तिन कंटे तू सत कंटे दा कट तो कट होना चाहिदा है फिर उस समय नू तुसी पामे एक अवस्ता जां एकठी तेन अवस्ता जां एक सार सत अवस्ता वां कर दे हो ये हेठा लिखे होए किसे ना किसे विशेश विशे नू प्रेणा दिन देहन बुत प्रस्ती करदे करदे खुदा प्रस्त बन गए मिटा दे अपनी हस्ती को गर खुद कुछ बनना चाहे क्योंके दाना खाक में दिल मिलकर गुले गुलजार होता है जाकी रही पावना जैसी तिसको होवत प्रापत वैसी एक ही सादे सवसदे सवसादे सव जाए प्रेम ना शोला है ना शबनम प्रेम आँखों की मस्ती नहीं है प्रेम आत्मा से होता है पैदा और प्रेम की कोई वस्ती नहीं है दिब्य शाश्वत प्रेम वाहे गुरू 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 वाहे वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु तत ग्यान बाड पक्ती रूपी मा अते उस दे दो बच्चें ग्यान अते वैराग नू तंदुरुस्त रखन लई उस दी बाड बनोणी पैंदी है इस नू असी दो रूप नार लवांगे एक श्रीरिक अते मानसिक रूप बिच साथ के बैठन दी कोशिश अते जदो बैठ जावांगे ता स्थूल सूखम अते कान श्रीर नू एक करके उपाशना दी कोशिश जिनना बस्तुआं दे लई जिनना ब्यक्तियां दे लई जिस समाज दे लई जिनना मकाना दे दुकाना लई ब्यक्ति जिंदगी पर मेंत करदा है मर्न तुवार इनना बिचों कुछ भी नाल नहीं जन्दा पर इनन दी ममता नाल चल दी है अते ममता दे कार्ण प्राणी बारवार उसे महौल उसे जगा उनना ही चीज़ां अते मनुखां दे आसपास मोद दी इन होके बारवार जनम लेंदा रेंदा है जे इनसान दा जामा नहीं मिले आ पशू पंची दे रूब जनम लेंदा है ओही सोख जो उसनू नहीं मिल सके उसनू अग्यांता दे अदीन होके इकठा करण दी कोशिश करदा रेंदा है इते गुर्वानी विच किहा गया है कि कतूत पशू की मानस जात लोख पचारा करे दिन रात बाहर पेख अंतर मलमाया चपश नाहें कच करच पाया बाहर ग्यान त्यान इश्नान अंतर ब्यापै लोग सुआन अंतर अगन बाहर तन सुआ गल पाथर कैसे तरै अथा जाके अंतर बसै प्रवयाप नान कते जन सहज समात पूरी जिन्दगी आदमी छोटे छोटे सुखानों एकठा कर ले मेंट करदा है अतियांत बिच उस दे हाथ दुख अते जो आपदारी ही बच दी है ती चाली साल जिन्दगी खर्च करके मूटर गड़ी दुकान मकान एकठा करदा है जे वो सारा कुछ बापस भी करे ता समेदा एक प्रतिसत हिस्सा भी उसनू बापस नहीं मिलदा जो के उन्जवी सारा को जड़ ही जाना है दुनिया विच अच्छे अच्छे नामी ग्रामी लोग दुश्मन बन जानगे ता ज्यादा तो ज्यादा की हुवेगा के मौत जल्दी आ जावेगी लटक दे पटक दे हुए मर नालों ता अच्छा है के चल दे फिर दे मर जावांगे दुनिया विच नामी ग्रामी लोग जे बहुत हितैशी वी वण जान ता ज्यादा तो ज्यादा बंदे दा श्रीर थोड़ा मुटा हो जावेगा थोड़ा अराम ज्यादा खरेगा लेकिन इन्ना दोना हालाता विच जो भी बनेया इस नश्वर श्रीर दा ही बनेया असी ता फिर भी कंगाल ही रहे हलके विचार वालयां दे नाल बैठना अते खाना पीना ठीक नहीं इस नाल साधे पक्ती दे अंदोलन कान नश्ट हुन दे हन थोड़ी जही सावदानी रखनी जुरूरी है समाज तो कटना नहीं है जिन्नी जिन्नी पक्ती वदे उन्नी उन्नी सावदानी वदी चली जानी चाहिदी है क्योंके जमीन ते चलन वालेयां दे मुकावले जिनना कोई द्रख्त दियो चाईयो ते चड़या हुन्दा है उन्नी ही उसनू साथ ज्यादा गेरी लग सकती है संसार विच दो प्रकार्दियां शक्तियां हन राक्षशी अते दैविक राक्षशी शक्तियां नो एकठा करना पतन दा मार्ग है दैविक शक्तियां नो एकठा करना उठान दा मार्ग है जो अन्त विच प्रमात्मा तक पुचोंदा है जमीन वेच सब्तों ज्यादा नकार आत्मक शक्ति हुंदी है जिमें जिमें तो उपर दी बलों दूरी बद्धी चली जन्दी है उमें उमें सकार आत्मक शक्ति बद्धी चली जन्दी है इसलिए जिमें चाडू पोचे नू टेबल बैड अते होर फरनीचर उत्ते नहीं मार सकते उसे तरह ही फरनीचर दी सपाई करनवाड़े कपड़े नाः उजा स्थालनों साफ नहीं करना चाहिदा उसलिए अलग कपड़ा रखना चाहिदा है नील गिरीदे पेड आसपास नहीं उग्य होने चाहिदे अगर उग्या होया होवे ता उसनू उठों कटके सुट देना चाहिदा है उस पेड़ दी निशानी है के उस दियां टैनियां उते कोई भी पंची नाद बैठेगा अते नाहीं आपना आलना बनाएगा उस दियां जड़ां विच चूहे नियुले आद अपना करवी नहीं बणाउन गे इस तरह दे पेड विच उएसियां जहरीलियां हवावा निकल दियां हनके उस दिन नजदीक रहन बालेयानू टीवी हो जान दी है इस तरह दी नकार आत्मक शक्ती वहर सुटन वाले अंग्रेजी बवूल दा पेड अंग्रेजी का अंग्रेजी पालक आद है जिस नाळ श्रीर नू नुकसान ही हुंदा है जदों तुसी स्वार्थ रहत कम कर दे हो तां प्रमातमान दर्तों प्रेजना दिन्दा है नाम अते त्यान सूखम है अते उस दी रख्या करन बाला प्राण शक्ती अपान उदान समान आद इना नुबी सानु सूखम बना और ना रक्त नाडियां बिच जो कच्चा रास रुकाबट देरू बिच प्या है जिस दौरा साड़ा कई वार त्यान नहीं लगदा अते पजन विच भी बहुत दम लवना पेंदा है प्राण शक्ती नुँ सूखम कर नाड रुकाबट खत्म हो जावेगी जो दिस्दा है उस सब माया है दिखन बाला ही केवल आत्मा है हड मास चमडा खून थुक लाड वाड तटी पिशाव तुसी नहीं हो तुसी परमात्मा दे सनातन हमेशा हमेशा तुस्पूत हो इस सब चीजां पंच पूतक श्रीर विच बनिया हो यहां किते दा इंसान चलदा फिरदा तीर्थ बन सकदा है अते किते ओ नकली अते छोटे छोटे सुखानू एकठा करन दे ले अनंत कालतों पिखारी बनिया बैठा है जिमें किस संस्था दा बड़ा आदमी आके अपनी कुर्सी टे बैठ जाये तां वह कि सारे लोक अपने आप ही सुचारू रूप नाल कम करन लग जान दे हन उसे तरह जदों असी प्रमात्मा दा सिम्रन कीर्तन करदे करदे प्रमात्मा बेच रुकन लगांगे तां प्रमात्मा साड़े योग खेम नूच लाउनगे योग दा मतलब है जो भी साड़े कोल सुक सादन है उस दी रख्या प्रमात्मा करनगे खेम आउन वाले नुकसान दा अवलोकन करके जिस विच साड़ा हित होवे ओ ही होन देनगे जिमें सूरज दे चड़न नाल अपने आप ही बातावर्न विच आकसीजन बदन लग दी है पंची कलोल करन लग दे हन किटानों मरन लग दे हन पूद प्रेदा डार कट जां खतम होन लग दा है हुण सादना विच बैठन तो पहला सानू कुझ शरीरक कसरत कर लेनी चाहिदी है जिस नाल के साड़ी प्राण शक्ती सूखम अते सुखमना नाडी विच आ जाए जिनना साड़ा मन इकागर होवेगा उन्नी ही शुदूर्जा साड़े हिर्दे विच आवेगी कुझ कसरत दोना हथा पैरा नाल करो फिर उस्तों बाद एक पैर उपर अते एक पैर हेठा करके कुदो फिर गर्दनू पिछे करके तेज तेज सालो अते छड़ो जिस नाल जे दिमाग दिया नाडिया विच कोई द्रब रुख्या होवे जो के दिमाग नू हली हली चलनले म और रुकावट भी दूर हो जाएगी इस नाल बुद्धी दा विकास होवेगा तमों गुण रजो गुण विच बदल जाएगा एक असरत कर दे हुए वस हत दिया मुठिया बंद होन अते श्रीर दे नाल लगिया हो या होन गर्दन अगे तो मोड के ठोड़ी चाती नाल ल गा के हत्थादिया मुठिया बंद करके अते बावास दिया करके वी पच्ची वार सा लेना अते छड़ना करो इस नाल व्यक्ती मेगा वीवी बनेगा अते जाशक्ती वी तेज होवेगी पन छे वार कपाड़ पाती हते अनुलों बिलों भी कर लो ए जरूरी नहीं के इस सारा करना तो हनुपक्ती मारगले सहाए के ही होवे उजा पाठ तो पहला कर लो पर एक व्याम जो थोड़ा जरूरी है उ कर लो ताँ ठीक रहेगा दोनों मुठियां बंद करके वामा सिदियां जमीन बल करके सजे मोड़े ते ठोड़ी लगा के दोनों वामा सजे पासिबल मोड़ो अते लंबा सालो उस्तो वाल इसे तरह दोनों वामा मुठी बंद करके खबे पासिबल लह जाओ अते उत्थे जाके चटके नाल सा चटो फिर उत्थों गैरी सा लेके दूसरे पासे बाम मोडो अते गर्दन अते ठोड़ी मोडे नाल टाच करो अते सा चाट देो इस तरह सजे तो खबे खबे तो सजे कर दे होए गैरी सा लो अते चटो एक अट तो कट पचीती वार कर लो इनना सारे वियामातों सड़ा मूल कार्ण है के शरीर अते दिमाग दिया नाडियां वेच जो कच्छा रस है और रुकावट पैदा ना करे अते प्राण शक्ती सुखमना नाडि विच चल पवे सुखमना नाडि विच चलन दी निशानी ए होवेगी के साथ दोनों नासा रही ब्राबर चलन लगेगा ऐसा नहीं होवेगा के एक पासे दी नासिका साल आते छड रही होवेगी इस नाल प्रान शक्ती सुखम हो जाएगी अते नाम अते त्यान दी रख्या करेगी हुण आपने आसन ते बैठ जाओ जिस विच शरीर दा कोई भी अंग जमीन नाल टाच ना होवे हुण पजन शुरू करो जे हुण भी मन एकागर ना हो रहा होवे तां भी पचीवा नक नाल लंबा सा लो अते पूरा सा चंगे त्रीके नाल बाहर कड़ो ज़त तक पेट अंदर ना चला जाए पर सा कड़दे वक्त मूँ खुलिया होया होना चाहिदा है पाव लंबा सा नक तो लेना है अते मूँ तो छड़ना है ये सारे क्रिया क्रम केवल मन नू साधन दे लई हन अते जे मन साध्या होया है तां इस विच कुछ भी करन दे जिरूरत नहीं है जे पहले नंबर दे तरीके नाल मन ना साध्या जा रहा होवे तां दूसरा नंबर है प्रमातमान दी याद अते प्यार जे में के एकवार राम जी नू लंका युद विच नाग पाश विच बन लिया सी मेगनाथ ने तां नागां तो मुक्ती करवान लई हनु मान जी ने गरूड नू प्रार्थन कीती सी के राम जी नू नागां तो मुक्त करवाओ जद गरूड जी आ रहे सन तां उनना दे मन विच विचार आया के कैसे प्रगवान हन जो के खुद ही नागा नाड बनने होए हन जे मैं ना जावाँ तां पगवान राम दा की होवेगा तदा के उननने अपने पंजया नाड जिनना विच के नागां नू मारन लई त्रंगां निकल दिया रहें दिया हन जिस नाड उनना दे पहुंच दे ही कुझ ता मर गए हते कुझ चुझ नाड उनने मार दिते लेकिन उदों तो गरूड जी दा मन अशांत रहन लग पया तदो शंकर जी दे पास गए हते कहन लगे के मेरा मन बहुत अशांत है ज़द शंकर जी ने पुच्छया के कदों तो तेरा मन अशांत है तद गरूड जी ने दस्या के मैं पगवान जीदा दोश देख्या सी तद शंकर जी ने कहा के मैं तेरे लई कुछ नहीं कर सकदा तू नाग सुंडी कोल जा अधे ज़द गरूड नाग सुंडी कोल गए तहां नाग ने प्रेम पूर्बक पगवान राम दी कथा सुनाई अते गरूड ने शर्द नाल सुनी उदों तो उस दा मन शांत हो गया इस दा मतलव है के पगवान दा हर जगा होना इनना सुखदाई नहीं जिनना उस दी याद अते ग्यान सुखदाई है इसले पगवान अते महापुर्षा दे दोश देखन नाल मन विच शांती अपने आप आजान दी है उसे तरह पगवान अते महापुर्षा विच शर्द रखन अते प्रेम नाल उनना दी कथा सुन नाल शांती भी अपने आप आजान दी है अते विगन जा रुकावट भी अपने आप दूर हो जान्दी है कहन दा मतलब है कि असन ते बैठन तो वाग सा लेन जा छटन वाडा तरीका ना चले ता ए दूसरा तरीका प्रयोग विचल्योन चाहिदा है उनना दी कथा कहाणी प्रेम पूर्वक याद करनी चाहिदी है मन दी शक्ती नू प्रयोग विचल्योन चाहिदा है जिमें अमरीका विच एक आदमी नू फानसी दी सजा हो गई ता जजदे मित्र मनो विग्यानी ने एक प्रयोग कर लई जज़तों इजाज़त लई मनों भिग्यानी अप्रादी कोड चार वजे गया उस दी फानसी दा समा चार वजे दा सी चार वजे जाके उसने अप्रादी नू तिन प्रकार दी फानसी दी सजा दे वारे विच दस्या अधे चौथा अपने दो प्रकार दे पानी दे वारे विच दस्या के इस विचिक पाणी बहुत कोड़ा है जिसनू पी के अधे पौने कांटे वेच तडप तडप के मरना होवेगा दूसरा पाणी आम पाणी दे स्वाद वांग होवेगा ओ पीन्दे ही तू मर जाएंगा तेनू तडफन नहीं पवेगा उस प्रादी ने सोचया के की मैं कोड़ा पाणी पी के तडफ तडफ के मरना इस तो चंगा ता साधे सुआद वाला पाणी पी के मर जाना ही ठीक है अधे तडफन नहीं पवेगा फिर पंज बजे उस मनों विग्यानी ने नाटक कर दे होए बोतल विचे पाणी कड के गिलास विचे प्रादी नू दे देता अधे किहा के इस नू पीन्दे ही तू मर जाएंगा अप रादी ने ओही पाणी पीता अधे तुरंत ही मर गया उस दे मरंतों बाद मनों विग्यानी ने उन्हा सारे बैठे होए जज्यानू पुछे आ के कि इस पाणी नू कोई पीना चाहेगा ता सारे जज्याज डर के बोले के इसी हाले मरना नहीं है तद उस मनों विग्यानी ने हस दे होए बोतल दा टकन खोल लिया अते सारा पाणी पी गया तद उसने दस्या के ए जहरवाडा पाणी नहीं सी एता आम पाणी है तद मरिक्का वेचे गल बहुत भेली सी अते उत्थों दे समाचार पत्रां वेचवी आई सी कहन दा मतलव है के उस दे मन दी शक्ती ने एतारना बना लई सी के इस पाणी नू पींदे सार ही मैं मर जावांगा अते मर गया इसे तरह असी पूजा करन तो पहला मन दी शक्ती नू पहाड वरगा मजबूत बना लईये के श्रीर दी जैसी भी अवस्ता होवे मैं पाणी बहुत चंगा ही करांगा कोई रुकावट मेरे रा नू रोक नहीं सक्दी उस चंगे पाठ दे लई कुझ पॉइंट अते उस हरे एक पॉइंट दा कुझ समा जा कुझ हिसाव निर्दारित करो क्योंके कुझ बंदना नू तोड़न दे लई दूसरे बंदना नी जुरूरत हुन दी है जदो थे पहुंच जाओ ता अपने आप ही बंदना तो मुक्त हो जाओगे एता हो गईयां मान दी एक आगरता नू सादन दियां कोशिशाँ वाहे गुरू आहे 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 गुरू, आहे गुरू, आहे गुरू, साधना शुरू, साधना कोई भी करो, शुरू विच, आते अखीर विच, मान आते बुद्धीनों रोकन, आते स्थेर करन दी कोशिश जरूर करो, पहलना साधना विक्षे बहुत ज़्यादा होवेगा, बिल्कुल इस दे विच, कर्म, त्यान, आते पावना, इकागर्ता दे एतिन हिस्से बने रहनगे, संती शिर सिंग्जी महराज दस्दिहन के सब तो पहला आवस्ता हुंदी है, पगत सुंगे, इस विच, जद भी कोई खुशी जा प्रेम परेया, बैरागदा कर्म, त्यान, अते पावना तो कोई संकल्प उठेगा, ता बिल्कुल विक्षेप आएगा, जिमें रोणा, हसना, खुशी मनोणा आद। जिमें सुंगे दूर तों देखता है के केड़ी जगा है, किन्ने लोग हन ससंग बिच, ये छोटियां छोटियां चीज़ां देख के खुश जां दुखी हुंदा रहनदा है, दूसरी अवस्ता विक्ष हौली हौली पशु पंची बरगी चंचलता रह जाएगी, अथे अंदर पजन चलदा रहेगा, इस विक्ष यादा खुशी जां दुख मिलनते ही पक्त कुछ बोल सकेगा, जिमें हाथी किथे इंसाना वांग लगातार बोल सकता है, और किने ही जानवर हन जो बहुत ही कट बोल सकते हन, पर उन अदा अंदरों प्रेरिक नाल जुडाव, और भी मजबूत हुंदा है, पहली वाली अवस्ता वांगी, पगत दी दूसरी अवस्ता दसी गई है, पगत खुंगे दी हुंदी है, जिस विच मन नहीं लगदा, ता बिच बिच कदे खाज, कदे खांसी विच त्यान लाके रख दे हन, लेकिन जो आत्मा नुवी जिन्दा रखन वाला है, अते आत्म दे अंदर बैठा है, अगर ओ बाहर विच बिच नहीं आएगा, ता बिना ही कुछ कीते, ओ प्रमात्मा दे नजदीक है, जिमें जड़ चीज नूँ किसे भी तरीके नाल हाथ विच फड़िया होया है, ता ओदों तक ओ चीज तो आड़े हाथ विच है, अते ओ विच शे प रूपी वंदन तोड़ देओ, ता जो चीज भड़ी होई है, उसनू छट देओ ता गरूता कर्शन शक्ति नाल, तरती अपने आप ही उसनू अपने वल खेच लवेगी, इसे तरही प्रमात्मा वी विना विक्षे बड़े जीवात्मा नू अपने वल खेच लवेगा, ती की पकड़न ते, बहुत खुशी जां प्रेम रूपी बैराग मिलन नाल वी, जिमें पेड़ पहुदे कुछ बोल के, ता विक्षे पैदाकर ही नहीं सकते, बलके थोड़े जहे जादा करनगे, ता कुछ पत्ते, कुछ टाहनियां हिला लेंगे, पर अंदर तो जिमें प्रम नावी हौली हौली एक हुंदी जाएगी, जिस तरह दी पकतांदी तीसरी वस्ता हुंदी है, जिस विच मन अते बुद्धी विच, जिननी भी खुशी अते गमी आए, विक्षेप नादे वराबर ही हुंदा है, क्योंके जड़ चीज, इंदरियां, मन, बुद्धी असल व पगत दियां चिंतावां समापत होन लग दियां हन, जिस नाड के उसनू नीद आउन लग दी है, इसनू उंगे केंदे ने, फिर विक्षेप दिय वस्ता शून हो जावेगी, इथे कोई फुरना नहीं रहेगा, जद के पाठ कर दे वक्त, फुरने बंद करन दे, सब दे अ मननों अरदास करके समझाओं दे हन, अते कई जिमें शोर मचांदे होए बच्चे नू चुप करांदे हन, पुर के मूते उंगली राक के, क्योंके बाहर दावात वनता, इकांत मई हुंदा है, जिस दे कार अंदर दा बोलना पाठ कर दे वक्त, साफ सुनाई पैंदा है, अ पुदों भी साफ दिखाई पैंदा है के, ए मेरा मन मैं नुकी दिखा रहा है, इस सारी तपस्या दे लई, एकांत में इवाता वन बहुत जुरूरी है, जिस नाल सालनादा कम महीन्या विच हो सके, तद होली होली वैसे था कोई फुरना उठदा नहीं, इस वस्ता विच प बंद कर लेंदा है, इस नाल प्रमात मांदा जो अनंद अते प्रेमरस मिल रहा हुंदा, उसनू इस तरह पींदा है, जिमें ए उस दा हर रोज दा आम पोजन होए, दूसरे पासे उस दी अवस्ता पहाडा वर्गी हुंदी है, बस इस दा इना ही फर्क हुंदा है के, अते जग्यासुदी अवस्ता पूर्ण रू बिच जड़, अते जग्यासुदी अवस्ता पूर्ण रू बिच चेतन दी हुंदी है, उने इकागरता पहाड वर्गी, अते शुदता जमें छोटे वच्चेदा मान हुंदा है, सच्चा अते साफ, इस तरह हो जाएगा ता, आवर्ण हटन अते लक्ष प्राप्ती विच देर नहीं लग दी, इदर पक्ता दी चोथी वस्ता कहूंदी है, पगत चूंगे, जिमें के बहुत त्यान नार पढ़न वड़ा आदमी, पूरा मन इकागर करके, शब्दा नू पड़े ही नहीं रहा हुंदा, बलके पी रहा ह इसनू बोल दे हन पगत चूंगे, इस वस्ता विच बैठके, आपरण बहुत जल्दी हटदा चला जान्दा है, जदों वियासन लाके उपाशना करनी है, जिमें शुरू विच मन बुद्दी नू रोकन दी कोशिश किते, ता कुछ समा एवे ही इथे अंदर ही उपाशना खत्म करन तो वाद कुछ समा दुवारा मन बुद्दी उन रूपना रुकी रहनी चाहिदी है, इस तो वाद उसे जगा दे आसपास 15 मिंट दे लई लेटना चाहिदा है, अति आपने पूरे अवे आसदा नरीखन करना चाहिदा है, जो कठनाईयां जा त्रक्की मिली मिलना चाहिदा है के इनाते हो त्रक्की कि में हो सक दी सी, उन मत्था टेक के जदो एसा संतों उठो तां कुछ समय लई एकांत बिच्ची अपने छोटे मोटे कम निप्टाओ, जिस नाल के कीता होया पाठ जा पूजा पच जाए, उस तो बाद ही किसे नू मिलना चाहिदा है, पिछे असी स्थूल सूखम कार्ण श्री तिन्ना नू इक करके उपाशना करंदी कोशिश किती है, अते चोथी वस्ता विच्च शाम सम वोध जोके ब्रह्म ग्यानी दे, उपाशना दे त्रीके हुंदेहन उस नाल होनी शुरू हो जाएगी, अते इत्थे होली होली शा सम बोध तिन्ने वी एक हुंदे चले जानगे, बिल्कुल एवे ही जिमें साड़े तिन श्रीर एक ही परतीत हुंदेहन, जद के साड़ा श्रीर तिन श्रीरा नाल मिलके बनया होया है, स्थूल सूखम अतेकार्ण श्रीर, हर करंदियां अपनिया ना दिसनवालियां तरंग जिस नालोत रंगा साड़े जी सूखम रूप विच सम्मेलत हुंदीयां जान दिया हन। भूणोत रंगा चंगियां न जाएप उक्त ही दस्था hy क्योंके साड़े मन विच बदलाव औंध है τη बदलाव सदे पक्ति मारग नू नुखसान दिन्दा है जां फायदा दिन्दा है इस नाड़ पता चल जन्दा है कि केड़े कर्म सदे लई चंगे हन जां बुरे संत बाबारंजी सिंग जी महराज दिवान विच कैंदे सन के पाई किसे भी सूतर दी परिवाशा हुन दी है कुझ छड़ना अते कुझ पकड़ना इस त्रीके दे दुआरा पागत अपने कर्मा मेचल निरंतर कांट छांट करदा रहन दा है जिस नाड़ो प्रमातमांदी नस्दिक की प्राप्त करदा चला जन्दा है जिमें पौतिक तरते असी कैंदे हां के छिखा अओंदी हां तां कोई तो हनु याद कर रहा है फिचकियां अओंदी हां तां कोई तो हड़े बारे वेच गल कर रहा हुन दा है जदे दुनिया भी तोरते एक श्रीर दूसरे श्रीर तो इना निशानियां दे तोरते अपने रिष्टेदारां अतिसके समंधियां दे बारे विच जान लेंदा है ता जो आत्मा दी भी आत्मा बन के प्रमात्मा उस दे अंदर वैठा होया है उस तो सद प्रेरना निर्देश मिले एक कोई वड़ी गल नहीं पर अग्यानी आदमी लई ए लब लेना के केड़ा मेरे मंदा फुरना है अते केड़ी प्रमात्मा दी सद प्रेरना है ए फर्क जान सकना बहुत मुश्किल है जिमे के हलके सुवा हलके विचार वालया नाल रहन नाल व्यक्ती दा सुवा के में हलका बन दा जान दा है इसनू पकड़ना बहुत मुश्किल हुन्दा है जिमे के एक रिशी ने गदे नू अपनी शक्ती दे के इनसान दी बोली दिती अते पुछया के तू इन्ने हरे परे तमबा कूदे खेद विच क्यों नहीं जन्दा जद के उस विच कोई बार नहीं लगी होई ते बाहर तू सुक्की होई का आखा रहा है तदो गदा बोल्या के पिछले जन्न बिच मैं इनसान सी अते तामसिक पोजन नशा इतियादी करदा रहा सी जिस दी वज़ा नाड एक गदे दी तामसिक जून मिली है जे मैं हुण भी तंबा को खाना शुरू कर दिता ता पता नहीं किनी गएरी तामसिक जून दा श्रीर लेना पवेगा इसे तरा सानू तमो कर्म तो रजो कर्म बिच अते रजो कर्म जादा कर दे हां ता सतो कर्म बिच परिवर्तित होना चाहिदा है इस नाल साटे पक्ती मारग वेच बहुत सहायता मिल दी है जे कुझ अग्यानी तामसिक विवहार कर दे रहे अते तामसी खाना खान दे रहे अते दुझे पासे चंगी पक्ती भी कर दे रहे ता उनले गुरुवानी केंदी है कवीर चतुराई अतकनी हर जप हिर्दै माहे सूरी उपर खेलना गिरेतां ठाहरना हे अर्थाद तमोंगु नाल अगिराता नहीं है जे मन साफ नहीं है तमों सारियां शक्तियां जो पक्ती द्वारा बनियां अते कठियां होईयां उस नाल राक्षस पूत प्रेद्दे जनम बनाएगा अते उस शक्तियां खर्च करेगा जदों उस दियां सारियां शक्तियां खत्म हो जानगियां तद जाके उसनु कोई कुदर्ती श्रीर मिलेगा इसलिए कैंदे हन के मननु साफ रख दे हुए बच्पन तों ही पूजा शुरू कर देनी चाहिदी है जे बच्पन वेच नहीं भी हो सकी ता जवानी वेच कठोर सेवा अते शिमरन करना चाहिदा है ता के बच्पन तों जो गंदे सुवा बिना पूजा पाठ अते ससंग दे पै गए हन ओवी नाल नाल तो ते जान जे बच्पन अते जवानी वेच पकती नहीं कीती है तद बुडा पे वेच ता मन वाशनामा दी पोटली बन के रह गया है मन ता निस्वार्थ सत कर्माना लिप्त रहना चाहिदा है जिमें के समाजदिया वुराईया नू रोकना देहेज प्रथा दा विरोध करना बच्चेयां दे शोशन ते नशाखोरी विरोध आवाज उठोना अते कमजोर लोकां दी सहायता करनी इस नाल अंदर बैठा प्रमात्मा सद प्रेजना दिन्दा रहेगा अते आपना प्यार दिन्दा अते बदाउंदा रहेगा अपने कर विच हाथे विच एक दिन्दा एकांद सेवन करना चाहिदा है इस विच मुँ बंद रखना पजन कर दे रहना ठक जाओ ता महापुर्शादी जीवनी पड़ना जां बाबाई जी दे दिवान सुनना अते उन्ना नू समझन दी कोशिश करना बहुत कट सही अतिपोश्टिक अहार खाना जिस नाल नीद ना आए कमरे तो बाहर ना जाना पवे इस नाल वी जे मन ना लगे ता शिरीर कसरत कर दे रहो क्योंके जो स्तूल रूबिच श्रीर है वो ही सूकम रूबिच मन है पर जिमे के असी पिछे पड़ चुके हां के ब्रह्म जीव माया तिन्ने ही अनाद अनांत हुन्दे होए वी माया अते जीव ब्रह्म दी अंच है पर माया अग पानी मिटी हवा आकाश जड़ रूप है पामे जीव पगवान दी चेतन शक्ती हुन्दे होए इन्ना तिन्ना श्रीरां विच इमे कम कर दी है जिमे के कोई आदमी हरे रंग दा चश्मा पहन ले तां उस दी देखन वाली शक्ती दी जो दिखेगा ओ हर जगा हरे रंग दी पर दानता ले होएगा इवे किसे वी रंग दा जड़ चश्मा पहनेगा तां उसे रंग दी पर दानता ले होया दिखेगा जड़ के ओ रंग दिशन वाला सच्चा प्रकाश नहीं है सच्चा प्रकाश तां सिर्व जो ब्रहम दा है ओही जीवन दा चेतन सब रूप हुंदे होए एक ही अते अपनी पगती मन दे सुवा अते कर्मा दी कांट छांट करो इसे तरह करदे होए हर चोथे मिहने बेच अपने महात्मा दे पास जाओ अते तिन चार दिना लई इकांट सेवन करो जे एवी ना हो सके तां हर छे मिहिने विच अपने महात्मा दे पास जाओ पंच छे दिन दा इकांत सेवन करो कठोर सेवा सिम्रंदी कोशिश करो जे एवी बहुत मुश्किल लगदा होवे तां साल विच कोई दस बारान दिन ऐसे कड़ने चाही दे हन जिनन विच अपने महात्मा जां गुरू कर जा के कठोर सेवा सिम्रंद करो जद भी ख्याल पटकन लगए तां ये देख लेना है के केड़ा ख्याल बड़ा है मतलब किस ख्याल दी कीमत जादा है उस मालक दा ख्याल जेड़ा करोडा ब्रहमंदा दा मालक जिड़ा साच सी अते सच रहेगा जहां दूजे ख्याल दी कीमत जादा है जिस विच मिटी पानी अग हवा आकाश नाल बने होए इस संसार दा ख्याल है जिड़ा जड़ रूप है अते जो मालक दे वगैर किमे भी होए हरकत नहीं कर सकता मतलब मृत श्रीर जिमे है दुनियावी ख्याल जादा तो जादा इस मास दे श्रीर तक ही रहेगा अते इस श्रीर दे खत्म हुंदे ही ना ही ये दुनिया अते ना एक ख्याल रह पाउनगे पर जिस मालक दी पगती का रहे हो उना कदे बदल्या सी अते अनंत शक्तियां दा पंडार हुंदे होए हर पल जाग रहा है अते साड़े अंदर वस रहा है इसे तरह दो ख्याला दी कीमत दा मुल पाल लगा लेना चाहीदा है पहला था आम आदमी ही नहीं बड़े बड़े राजे महराजे उमर होनते सन्यास आश्रम चले जान दे सन्य पर उस समय श्रीर तंदरुस्त अते निरोगी हुन दे सन्य जिस दी वज़ा नाल ओ वड़ा पेवेचे कठोर तब कर लिया कर दे सन्य पर अज श्रीरां दी ऐसी वस्ता नहीं है अद्धी उमर तो वाद ही श्रीर तिले पैजान दे हं गुड़ा पेवेच ता श्रीर रोगा दा मंधर बन जान दा है और नहीं ता जित्ते पदार्थक दुनिया पते श्रीर दे लई इन्ने साल असी कठोर तब कर दे रहन दे हां पर सुखी कोई भी नहीं हो पांदा केवल दिसन मातर विच लगदा है के वह बहुत बड़ा सेठ है ते उन्ना ही ओ सुखी भी होवेगा सो जे असी पदार्थक स्तर ते सुख एकठा करन दी इन्ना कठोर तब कर दे हां ता जे उस दा पच्ची फीस दी ही उस जीवन ले समा कडिये जो साड़ा अनं अनु कोई अलग तो समा नहीं मिलेगा तो हड़े कर्म ऐसे होने चाही देहां के सामने वाले दा साड़ी सोच दे हिसाव नाल हाले वी ओना ही हित हो रहा होवे अते पविक विच भी उस दा हित होवे इस नाल साड़े मां दी स्वाई भी हुंदी जावेगी फिर चाहे ओ क् यकर ही चिलाने पैन जां उपदेश देना पवे भक्ति मार्ग विच सुखम तादा बहुत महत्तव है जिनना सुखम होंदा है उन्ना ही ब्यापक वी जादा होंदा है उन्ना ही प्रवावशाली वी जादा होंदा है श्रीर तो नाडियां नाडियां तो मन मन तो बुद्धी तो जीव जीव तो आत्मा अत्यात्मा तो प्रमात्मा भी इसे करम तो प्रवावशालियत व्यापक होंदा है इस बारे बहुत खूब किहा गया है इको अंकार सतगुर परशाद तनासरी महला नौवां काहे रे बन खुझ जन जाई सर्व निवासी सदा अलेपा तो ही संग समाई रहाओ पोहप मद जयों वासवस्त है मुकरमा हैं जैसे च्छाई तैसे ही हर वसे निरंतर काट ही खोजो हो पाई बाहर पीतर एको जानो एहो गुर ग्यान बताई जन नानक बिन आपा चीन ने मिटे ना प्रम की काई वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू शू निशानिया उठांदा मार्ग इस वस्ता विच संतोख बदन लगेगा अतिसादक हरे कमनू सहस्ता नाल करना शुरू कर देवेगा पाप पुन्दा विचार वदन लगेगा उचित अनुचित ते विचार अपने अंदर ही चलन लगेगा कम विच त्रक्की वी होन लग पैगी जीवन शैली विच सरलता उन लगेगी मन दे तलते शुव संसकार बन दे चले जानगे जिस दे रही दुनिया विच केवल ड्यूटी ही रह जाएगी अते प्यार रब ते गुरू नाल वद्धा चला जाएगा अशुव निशानिया पतन दा मार्ग वेई मानी दा अफसराउन लगेगा लोव बदन लगेगा कार्ज पार बदन लगेगा जिस विच पजन्दा समा कट करना जांखटम करना पैसकादा है उस समय कम करना पैएगा जिस समय पजन कर देसी कहन तो पाव है बंदा मैल अते विख्षे बदन लगेगा इना दोना विच शुव निशानिया नूँ फड़ के रखना है अते अशुब निशानियानु पछान के छटदे चले जाना है मन दे तलते अशुब संसकार बदे चले जानगी जिस दे राही संसार बिच अटैच्मेंट होर बदी चली जाएगी रब ते गुरू दे प्रती पूजा पाठ दे रूप बिच केवल द्यूटी मातर पक्ती रह जाएगी उदेश इस समय असी आपने माननों समझाणा है के जे होन तेनों अराम मिलन लगा है ता किस दे कार्न खोजन ते पता चलेगा के इस सब पजन दे कार्न ही होया है फिर जे पजन छट के अशोव निशानियां दा पजन करन लग पया अरते सुखी दुखी दी रट ला लई ता कोई फायदा नहीं होवेगा क्योंके महापुर्ष केंदे हन के जो भी आज इंसान बनेया है और कट तो कट एक बार इंदर लोगदा राजा बन चुका है कोई एक पूरी तर्तिदा राजा होवे जवान होवे पूरे ऐशो अराम होण पूरा जस होवे श्रीर तो तंदरुस्त होवे उस दे परिवार विच सारे आज्या कारी होण अते परजा उसनों आपना पिता घर के मन दी होवे इनना जाहो जलाल होन तेवी उस राजे दा सुख निमन श्रेणी दे स्वर्ग विच रहन बाले लोकां दे सुख दे बराबर वी नहीं तिन प्रका दे स्वर्ग होन दे हन उच श्रेणी मदम श्रेणी अते निमन श्रेणी दे स्वर्ग होन दे हन अते उस पूरी तर्ती दा राजा अते निमन श्रेणी स्वर्ग विच रहन बाले लोकां दे सुख विच इनना फर्क है जिनना के एक टटी दा गुला अते दूसरा बहुत सुगंदित रस गुला राजे दा सुख टटी दे गुले दे बराबर अते निमन श्रेणी दे स्वर्ग लोग विच रहन बाले लोक का दा सुख रस गुले दे बराबर हुंदा है संदी शिर सिंग महराज जी एक कथा विच दस दे हन के चोदा वार इंदर लोक दा राजा बन के पिछे दियां दो लता टुटियां होयां बड़ा कीडा बनयां होया सी इसे तरह ही संदी शिर सिंग जी महराज पशुआ गाईयां मज्जा वाली जगा कुम रहे सन एक काव उनना दी जुती विच अटक गया कोई सेव कड़न लग गया था महराज जी ने किहा इसनू मैं ही कड़ांगा उनना ने हाथ विच लेके उस तिन के नू मसल दिता जद उनना नू पुछया गया था उनना दस्या के ए इंदर लोकदा राजा है जो हुन का बनया होया है हुन एक से गाई दे पेट विच जा सकेगा के नहीं अते फेरे दुद बनेगा के नहीं इसे करम बेच लंबे चकरतों बाद इसने इनसान बनना सी पर हुन ए सिद्धा ही किसे इनसान दे कर जाके पैदा होवेगा कहन दा पाव है कि निमन श्रेणी दे स्वर्ग लोक दे सुख तों एक तर्ती दे राजे दा सुख क्रोडा मेल दूर पैंदा है असी सारे स्वर्गां दे राजे बन चुके हां जद इनना बड़ा सुख मिलन तो वाद भी नहीं रहा तांकि ए लखा क्रोडां दा सुख मिल के सदा लई रह सकेगा इसे तरह माननों समझाओना है ए जनम सुपना मात्र है केवल जो पजन करके आपने उदेश नू प्राप्त कर लईए ओ ही साधी उपलब दी है जिमें स्कूलां विच अधे आपक दस दे हन के ए नलाइक लड़का है इसनू हुश्यार लड़कया नाल बिठाओ अते उनना नाल दोस्ती करवाओ तां ए वी हुश्यार हो जाएगा जिस परकार खीरा छिलन तों पहला एक कोना कटके जद खीरे ते रगड़ दे हन तां उस विचोंस दा कोड़ा पन निकल के बाहर आउदा है इसे तरह अध्यात्मिक तल ते हलके विचारां वाले हलकी द्रिष्टी रखन वाले हलका खान पान दे शौकीन हलका विवहार करन बाले दा संग करके सनु अपनी जून हलकी नहीं बढ़ाउनी जिमे के मलाई नू रेड़कन नाल मखन अते उस तों अगे क्या निकल दा है किसे तरह अध्यात्मिक तल ते हुच श्रेणी दे लोकांदा संग करके ग्यान दी छां विच रेंदे हुए अपने उदेश दी प्राप्ती कर लेनी चाहिदी है पगती पगवान तों दूर नहीं रख सकती क्योंकि जिमे किहा गया है जिमे मामा नू ने पुतर प्यारे पगत प्यारे रब नू कल जुग विच बहुत असान पक्ति मारग है ओ है कीर्तन इसलिए गुरु नानक देव जी जो भी कधन कर देशन गा के कर देशन अते अग्ये जाके ओ गुरुवानी रूप विच परगट होए उसे तरह सिम्रन दे लई सेवा बहुत जुरूरी है जिमे के कीर्तन सेवा दे सिम्रन दी माा है जिमे खाने ने उच़ बौँदे वक्त साठे मुँदी यो लार निकल दी है वो खाणे बेच मिलगे उसनू पचाण वेच मदद कर दी है उसे तरह सेवा सिम्रन बेच जो कोई तुरूटियां रह गईयां होन वो उनना दोके से तरह दे कई रूप वेच हंकार, मान वेच पैदा होय होन उना सारें हंकारा नू साडन लई और सेवा सिम्रन नू पचाउन लई कीरतन बहुत भायदे मन दवाई है उस दी मात्रा इस परकार है कि जिनना समात उसी लोणा है उस दा चाली प्रतिशत कीर्तन, पैंती प्रतिशत सेवा, पच्ची प्रतिशत पिछे तिन्ना किसमा दे जेडे मारक दसे गए हन, उना ते करना चाहिदा है, जिमें जिमें सिम्रन विच्टर की हुन दी जाएगी, महात्मा उसे तरह पहला साधी सेवा कट कर दे जानगे, अते फिर हौली हौली अधियात्मिक उपलब्दी दे अनुसार कीर्तन नूँ भी कट करवा देंगे, परे कीर्तन अते सेवा अन्तिम उदेश दी प्रति तक चलेगी, ये ठीक है कि पक्ति दी आखरी पोड़ी तक स्वार्थ ही सहायता करदा है, जिसनू प्राप्त करन लई प्यक्ति निरंत्र पक्ति करदा रहेंदा है, पर स्वार्थ स्वार्थ विच्वी फर्क है, करदियां चीजां तो लेके पंजाम मुक्तियां तक सब निमन श्रेणी दे स्वार्थ हन, पगवान उपगवान तो मंगणा, अते पगवान तो सच्चा प्रेम मंगणा, रखके भी करो जिमे कीर्थन सेवा सिम्रन तद उस्दा अखीर मां कुझ हिस्सा अपने अंदर वैठे पगवाननु कहके के एक कुझ समाम मैं निस्वार्थ अटे उच श्रेणी दे स्वार्थ दे लई कारे हा हां इसलिए किर्पा करना जिमे जिमे निस्वार्थ नू बदा मांगे वैसे वैसे रष्टा ज्यादा असान हुन्दा जावेगा वरना पतन दे मारग तों पतन निश्चित ही है जीवन विच आत्म हत्या बहुत बड़ा पाप है जो करन नाल इनसान अवगती नू ही प्राप्त हुन्दा है पूत प्रेत राक्षस दी जून विच ही पैदा हुन्दा है पर जे ए फिर भी मरना चौंदा है तां पगद त्रोवदी तरा मरे जिवान लड़के लड़कियां विच आत्म हत्या जान डिप्रेशन नाल ग्रस्त लोक गुरू कर विच जाके इकठोर सेवा ते साधना करन जिस नाल उनना नू इस सोच तों मुक्ती मिलेगी लड़के लड़कियां नू जिनना विच समझ बहुत कट आते अकर्शिंदी मात्रा बहुत बद हुन्दी है जिस करके किसे भी चीज आते ब्यक्ती ते अकर्शित हुन्दे हुए देर नहीं लग दी जिस नाल के पता नहीं किन्ने साल बरवाद हो जान दे हन इनना नू चाहिदा है के एही खिच अपने पर्म पिता प्रमेशर नाल लाउन अते मीरा तन्ना जाट बरगी परिपूर्न वस्तानू प्राप्त करन वस एक अलत्यान रखनी चाहिदी है के रे गुरु घर विच बहुत चंगे लोक अते बुरे लोक दोना तरांदे हुन्दे हन सादक नू आपनी सुरुख्या देख दे हुए निमरता तार्न करके सेवा आते सिमरन विच जुटे रैना चाहिदा है पूर्ण शुद्धता ब्रह्म ग्यानी ही हुन्दा है जो के हर जगा नहीं मिल दे पर संत महापुर्खा ते वी दुर्पावना करन ते आत्म हत्या जिन्ना ही पाप लगदा है क्योंके इथे जीव खुद नू नश्ट कर रहा है अते दुजे रूप विच महात्मा दे प्रती दुर्पावना ले आके जीवन विच ही साड़ा विश्वास है इस साड़ी संस्कृती है जो साच तो वांजा होवे उसानू मंजूर नहीं इस साड़ी जीवन शैली है ज़नों तक असी साच दी रख्या करांगे संस्कृती साड़ी रख्या करेगी साच विच साड़ा विश्वास है इसे तो ही असी आपने उदेश तक पहुंचना है विश्वास नू साच दा आदार होना चाहीदा है सच तक पहुंचन दे मारग अलग हो सक्दे हन संपर्दाय मारग अलग हो सक्दे हन लक्ष अलग नहीं हुंदे साद्य अतिसादक दे विच्च सादना है इक ही गुरू देश शर्दालुआं दी सादना अलग लग हो सक्दे है क्योंके सादना भी मारग है सादना दी पिंता नार संपर्दावां दी पिंता नार उदेश विच्च पेद नहीं हो सक्दा इस सादी सोच होनी चाहिदी है जिस नार असीं पौदिक जहां अदे आत्मिक शैली नो पूर्ण तरीके नार जी सक्दे हां श्रिष्टी विच्च कोई भी चीज अदार तो बिना नहीं है ओ गल होर है क्योंके दिसन वाली चीज नो असी समझ लें दे हां अतिना दिसन वाली चीज नो असी किसे अदार तो बिना समझ दे हां जमें सोने दे गैने आदा आदार सोना ही हुंदा है शिशे दे वरतना आदा आदार शिशा ही हुंदा है मिटी दे वरतना आदा आदार मिटी ही हुंदी है स्थूल जगत दा आदा सूखम जगत है क्योंके सूखम जगत कारण जगत तो बिना नहीं हो सकता कारण जगत बिना आत्मा दे नहीं हो सकता कोई भी आत्मा बिना प्रमात्मा दे नहीं हो सकती पाव हर एक आत्मा विच प्रमात्मा इसे तरह है जिमें पानी विच गिल्ला पन उसे तरह स्थूल श्रीर सूखम श्रीर तो बिना नहीं हो सकदा अते सूखम श्रीर कार्ण श्रीर तो बिना नहीं हो सकदा अते कार्ण श्रीर बिना आत्मा दे नहीं हो सकदा बिल्कुल इसे तरह सब महात्मा प्रमात्मा नू सचित अनन्द केंदे हन जिमें कमरे विच कोई वस्तू ना पई होवे खाली कमरा ही कहांगे अते ना ही उस विच पईयां चीजां दे नाम दस सकांगे इसे तरह स्थूल जगत विच ये कोई चीज नहीं है तां उस दा कोई नाम नहीं रख्या जा सकदा पर ये कोई चीज हंदी है उस दा नाम रख्या जनदा है जिमें मिट्ती पानी अते अगद ता सनु दिस्दी है पर हवा ना दिसंटे भी उस दा नाम रख्या गया है उस तो अनन्त गुणा सुखम आकार जो के महसूस नहीं हो सकदा उस दा नाम भी रख्या गया है जिस बिच अनन्त किसंदियां गैसा हुन दिया हन अते उना गैसा बिच्चों वी जो विग्यानिया नू समझ आया उना उना गैसा दा विग्यानिया ने नाम दे दिता पर हुन तक जो समझ बिच नहीं आ सकया उना दा नाम नहीं है ऐसा नहीं है के होर तरा निया गैसा नहीं हन पर समझ विच ना उन करके उना दा नाम नहीं रख सके इसे तरह ही सारे महात्मामा दा इक ही कथन है के पगवान सचित अनन्द है पाव ए है के जो मिटी जड रूप है ए सूखम देश विच भी उस दा जड रूप है अते सूखम देश विच जड रूप मिटीदा अत सूखम रूप कारण देश विच भी है कारण देश विच जो जड तपाई जन्दी है वो अनन्त गुणा सूखम आत्मा मिच भी है जिसनों सत करके कथन कीता जन्दा है उसे तरह ये स्थूल जगत देश श्रीरां दी जो चेतना है ये ही सूखम श्रीर देश अत सूखम रूप विच है जिसनों लोग पूत प्रेत देवी देवता केंदे हन उते उन्दी चेतनता वी उन्ज ही है जिमें स्थूल श्रीर विच अत सूखम रूप विच होवे अते कार्ण श्रीरां दी चेतनता आखिर आत्मा दी आपनी चेतनता है जिसनों चित करके जान्या जन्दा है स्थूल चगत विच जो अनन्द प्रकार दे कर्म करके अनन्दित हुन दे हन अच्छा जा बुरा ओ भी अनन्द सुखम श्रीर दे अंदर कार्ण श्रीर दे अंदर जो आत्मा है ओ आनन्द उस आत्मा दा ही है जिसनु मल अते विक्षेप दे कार्ण कर्मा दे अदीन ही प्राप्त हुन दा है आत्मा प्रमात्मा दा अंशोन दे कार्ण सच चित अनन्द सुरूप है महात्मा माने उठे पहुँच के अपने शुद आत्म सुरूप नू उस प्रमात्मा दे सुरूप नू जानन दे वाद ही सच चित अनन्द के हा है इस तो ए पता चलदा है के निराकार कुछ भी नहीं है सब कुछ साकार है जाद सी हवा नू देख दे हांता देख नहीं सकते केवल महसूस कर सकते हां इस दा मतलब ए नहीं के हवा नहीं है इसे हवा वेच लखा किटानू जीनना दा बजपन जवाने अते बुड़ापा एक कंटे वेच ही भी जान्दा है जे असी इस नू देख नहीं सकते ता इस दा मतलब ए नहीं के वो निराकार है हुनसी किटानू नू देख नहीं सकते परो किटानू अते किटानू आप सवेच एक दूसरे नाड बिलके शृष्टी दी रचना अते मौज मस्तियां कर दे हन ओ इसले इक एक किटानू दूसरे किटानू नू इस परकार पली पांच जानदा है जिमें एक इंसान दूसरे इंसान नुं चंगी तरह जानदा है। उसे तरह जीवा आत्मा नुं जानन वाड़ा अर्थात आपने सच्चित अनंस रूप नुं उस प्रमात्मा नुं при के सचित अनंद है। जिमें एक इंसान नू दूसरा इंसान अते हवा विच श्रिष्टी रचनवाले एक किटानू नू दूसरा किटानू जानदा है दूसरे रूबिच बिग्यानी खुर्दवीन लाके ऐसे किटानूआं देख लेंदे हन जिसी ये मन्निये के साकार नू मन्दना एक अवग्या है ताम बहुत बड़ाओदा अनसादे सामने है बाबा बुड़ा जी जीना अन्दे बचना तो गुरु हारगोविन जी दा जनम होया पर बाबा बुड़ा जी दे अंत समय विच उन्हाने अरदास कीती सी के गुरु हारगोविन जी मेरा अंत समय आ गया है किरपा करके मेरे समने बैठके दर्शन दिन्दे रहो के ब्रह्म ग्यानी महापुर्ष अपने अंत समय विच साकार रूप गवान नू अपने समने रख रहा है बाबा बुड़ा जी गुरु साहब नू परमातमादा साकार रूप मन रहे हन उन्जे असी साकार सुरूप नू ना मन निये ता ठीक नहीं है इसे तरह राडा साहे विच एक मुसल्मान सी जो निम्बूआं दी रखवाली करया करदा सी क्योंके ओं मुसल्मान सी जिस दे कार्ण उन्ना दिना विच उस दे लंगर हाल विच जाल अते परशादे छिकाउन दी मनाही सी जद उस दान्त समा आया तो आपने कमरे विच लेट्या होया ही संती शर सिंग जी नो अरदास करे हा सी के बाबा जी आके दर्शन देओ तद बाबा जी पूरा साहे विचो निकल के उस ते समने आये ता उस मुसल्मान ने किहा के महराजी मेरी गर्दन हिल नहीं रही है मेरे चरना बल नू आ जाओ जिस करके मैं आप जी दे दर्शन कर सकाँ जद बाबा जी उस दे चरना बल खड़े हो गए ता बाबा जी बोले के दर्शन ता तू मेरे रोज ही करदा सी ता इनी जिद भड़के क्यों बैठे रहे के आके अपने दर्शन देओ पर हुण मैं आ गया हाँ ता मेरे तो कुछ मंग मैं इस तरह तेनू जान नहीं देवांगा तद उसने कहा के मैंनू आप जी दे दर्शन दी इच्छा सी जो आप जी दे और नाल पूरी हो गई मैंनू कुछ नहीं चाहिदा ता बाबा जी ने कहा नहीं मैं इस तरह जान नहीं देआंगा जो तुँ गुरु कर दी दस बारा साल सेवा किती है उस दे बदले राजपाट चौंदा हैं तां पूरी पृत्वी दा राजा भी वन्ना तिरे लई छोटा होवेगा तेनू इंदर लोक दी पद्वी दे दिन दे हां तद उस मुसल्मान ने कहा नहीं महराज जी मैनू कुछ नहीं चाहिदा सिर्फ आप जी दे दर्शना दी इच्छा सी जो पूरी हो गई है तद बाबा जी ने तीसरी बारी कहा पाई मैं तेनू इस तरह जान नहीं दियांगा कुछ मंग तां उसने कहा जे आप जी किर्पा दे का रविच आये हो ते किर्पा करना ही चौंदे हो तां ये किर्पा करो के इस जनम बिच आप जी दे का रविच लंगर परशादा संगत नू नहीं च्छिका सके किर्पा करो के अगले जनम बिच मैं आप जी दे गुरु कर आके लंगर्दी सेवा कर सकां संगत नो परशादा पानी छिका सकां उस तो बहुत साला दे बाद जिस समय बाबा रंजी सिंग बिराकर जी दी तपस्या सादना पूरी हो गई सी तादो गुरु कर विच सेवा कर रहे सी तां बड़े बाबा जी ने आके विराकर जी नो पुछया के पाई तैनो पता है उस एक जो परशादे बन रहा है ओ कौन है उस बेले संगत नो बड़े प्रेम पावना लंगर छिका रहा सी तद विराकर जी बोले के महराजी पता है तद बाबा जी ने पुछया के दस कौन है तद उन्ना ने दस्या के उस सिखे माचल विच पैदा होके कुछ सालांदी पड़ाई करके इते गुरु कर विच आया होया है जो लंगर पानी छिका रहा बाबा जी ने कहा कुछ होर दसे देवारे तांब्राकर जी कहन लगे माफ करना महराजी मैंनूता इतना ही पता है आप जी किर्पा करके दसो तद बाबा जी ने दस्या के ए ओही मुसल्मान है जो बहुत समा पहला साड़े गुरुद्वारे विच निम्बूआं दी रखवाली करया करदा सी हुने थे शंका करनवाले शंका कर देहन के उसने सिद्धा ब्रह्म ग्यान क्यों नहीं मंग लिया ब्रह्म ग्यान था एक आत्मिक वस्थादा नाम है जो जग्यासू ने खुद ही मेंत करके उत्थों तक पहुंचना हुन्दा है जिनी सादक दी सिम्रन सेवा हुन्दी है उन्नी ही उस दे बलते ही उस दे महात्मा किर्पा कर देहन बिना अधिकार तो कोई वस्थू किसे नूं नहीं मिल दी नहीं ता बेयंत ब्रह्म ग्यानी महापुर्ष हुन्दे आये हन जित्यों इन्नी मेंत कर देहन कीर्तन कर देहन दर्शन दिन्देहन सेवा सिम्रन्दी प्रम्प्रा चलाउंदेहन इस तरह ता इन्नी मेंत कोई करे ही न अते सार्यानू इको बार ब्रह्म ग्यान दे देन ता जीवा अत्मान्दा हमेशा हमेशा दे लेई आत्मक सफर खत्म हो जाए परे जग्यासुदी खुदी मेंत है कि कितों तक मेंत करदा है इस अब अधिकारीनू ही दित्ती जान्दी है जैसी कईये के असी सुरूप दात्यान नहीं करांगे ता केडी चीज सुरूप तों बाहर है जैसी शवद ते टिक दे हां ता शवद भी सुरूप है प्रकाश भी एक सुरूप है साकार तो निराकार दी प्राप्ति संभव है जिमें नाम देव जी दे नाल पगवान खाना खान दे रहे अते गलां कार दे रहे अते बहत्तर वार उनानू साकार रूबिच दर्शन दित्ते इस तो वाद भी जद आत्मत त्रकीदी गल आई तो पगवान ने किहा के उस जगा एक महापुर्श रेंदा है उस तो दीखशा लेके नाम जपना शुरू कर तद पकत नाम देव जी उसनों मिलन ले उते गए जद नाम देव जी ने उस महापुर्शनों देख्या जो के शाल तो तरम बिच पगवान दा रूप ही मन्या जांदा है तादो उठों भाप्स तुर पए ताँ उस महापुर्श ने नाम देव जी नूं अवाज देती अते पुछ्या के तैनूं पगवान ने पेजया है आ जाओ अंदर आ जाओ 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 अंदर आए तादों ना ने पूच्या के महराज तुसीद था प्रगवां ते पेररक्टे पेप्टे भूए हो एक एमें त सुर्ण के महात्मां अका मेरें था प्रगवा, पि प्वलुए मैं औक NichahIR, है सब जगा ही पगवान है उन मेरे लई एक पत्थर ही है जद निराकार दा साकार सुरूप समझा आ गया पछाने आ गया तदे साकार जगत दे सुरूप दा कोई मतलब नहीं रखदा जिमें बड़े पहाड दे छोटे छोटे टुकडे करके उस बिचों एक मुल लाल रूपी हीरा प्राप्त कर लेंदा है उस्तों वाद ए बहुत पहाड रूपी मिटी जो के तिन प्रकार दे जगत बनी होई हुंदी है स्थूल सूखम अतिकारण जगत ए उसे पहाड वांग उस जग्या सुनू उस उमुल लाल नू छाड के बाकिसा पार असात जड दुख रूप चिन पंगर रूप ही लगदा है गुरू रूप महात्मावां दीर देख रेख विच अवियास करन वाले दी महात्मा कर्म त्यान अते पाबना रूपी उर्जादी कट बट कर दे होई सिम्रन पगती करवाण गे अते जद अन्तह करन पूर्ण रूपतों शोद हो जाएगा ता उस अन्तह करन नू महात्मा ही पहला दिब अन्तह करन बनाउन गे अते फिर जो उन्हान प्राप्त है दिबे प्रेम ओ दिबे प्रेम बनाए होई दिबे अन्तह करन विच पाउन गे जिस नाल जिग्यासूस देशदा नागरिक बन जाएगा जिमें एक जड़िया होया दुझे दीवे नों रोशन कर सकता है अते इसे दिबे प्रेम तों अकाल पुर्खदी उपाशना हुंदी है ऐसा अपना आप सच्छा सुरूप मिल जान्दा है अते उस देश दावासी बन जान्दा है जितों दुवारा गिरना नहीं हुंदा उथे देश काल वस्तूदी कोई गुझाइश नहीं है जिस देश देवारे बेच गुरुआं अते महात्मामा ने ऐसा दस्या है सुही महला पंजवां सुख महल जाके उच दुआरे ता मैवासे पगत प्यारे सहज कथा प्रव की अतमी थी विरले का हूँ नित्रों डिठी तहां गीत नाद अखारे संगा उहां संत करें हर रंगा तह मरण ना जीवन सोग ना हरखा साच नाम की अमरित वरखा गुझ कथा है गुर्ते जानी नानक बुले हर हर बानी पगत कवीर जीने किहा है के हम वासी उस देश के जहां पार ब्रहम का खेल दिया जले अगम का बिन बाती बिन तेल पगत रविदासी ने किहा है के बिगम्पुरा शहर को नाओं दूख अंदो नहीं तेठाओं ना तस्वीस के राज ना माल खौफ ना खता ना तरस जवाल अब मुए खूब बतन गह पाई उहां खैर सदा मेरे पाई काइम दाइम सदा पातशाही दोम नासे में एक सो आही आवा दान सदा मशुहूर उहां गनीव सै मामूर त्यों त्यों सैल करे जयों पावे महरम महल ना को अटकावे कहर विदास खलास चमारा जो हम शहरी सोमीत हमारा उत्म सिखनू सवर अते शुकरतान करने पैणगे अते किसे प्रकारदा अधियात्मिक अनुपव होवेगा तां उसनू बहुत ज़्यादा आप समझना पैगा अंदर दी किसे किसम दी कोई खुशी मिले जां शक्तियां मिलन तां उन्ना नू इंज पुचोणा होवेगा जिमे पाने गड़े तो हेठा उतरदा ही पचन लगदा है ऐसी तारना वाला सिख अपने सफर नू बहुत ज़्यादा जल्दी तै कर लेगा निर्वान वस्तानू प्राप्त कर लेगा सब तरांदे दर्दानू इको जिहा मन दे होए अर्थात इको अंकार सतगुर परशाद राग गवडी महला नौवा साधो मन का मान त्यागो काम क्रोध संगत दुर्जन की तांते एनिस पागो रहाओ सुख दुख दोने सम कर जाने और मान अपमाना हर्ख सुग ते रहे अतीता तिन जग तत पछाना उस्तत निंदा दूत आगे खुज बद निर्वाना जननान के एहो खेल कठन है किन हूँ गुर्मक जानना अखीर विच पिछे दसियां गया मुक्तियां हन ओ भी सब तों बड़ा खीला बंदन है जिते सालोक्य विच सदा सदा लई उस दे लोक विच स्तित हो जानगे जद के आत्मा ने इतनी मेंत रूपिय वियास इस लई नहीं कीता सीके आखर काल इते छोटे बंदन नूँ छाड़के बहुत बड़े बंदन विच अनांत का लई भाज जाए वाहे गुरू आहे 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 गुरू इंजता इश्य सिंग जी महराज कहा करदेशी के पाई चार समादियां बिच ही ब्रह्म ग्यांदी पड़ाईप खत्म हो जन्दी है शब्द रूप सा विकल्प समाद त्रिकुटी महसूस हुंदी रहेगी शब्द रूप निर्विकल्प समाद त्रिकुटी लीन अदवैत पावना रूप शब्द अनंध जगा रूप निर्विकल्प समाद त्रिकुटी लीन हो जाएगी त्रिकुटी दार्थ है के त्याता त्यान अतिते पहली दोसमाद जग्यासू दी है अते अखीर दोसमाद ब्रह्म ग्यानी दी है पहली दोसमाद जग्यासू नो मंजले हकीकत तक पहुंचा दिन्दी है जो के प्रिमा पक्ती मारग सहज मारग अते ग्यान मारग दी अखीर ली पौड़ी है तीजी समाद वेच जग्यासू ब्रह्म लोक अते कैवल्य मुक्ती तक पहुंच जान्दा है इते तक सारी जग्या बंदन दे कार्न हन अनांत क्रोड ब्रह्मंडा जेड़ा पांच तत्तां तो बनेया है मिट्टी पानी अग हवा आकाश उसे दा छोटा रूप साड़े कोड है जेड़ा चार पा गांविच बंदया होया है शरीर, इंद्रिया, मन, बुद्धी अते आवास अंच इन्ना सार्यानू जान दे होये अते अच्छी तरा जानन दे बाद इस नाल इन्ना प्राकिर्तिक मिट्टी, पानी, अग, हवा अते आकाश्तों अलग होके अपने आपनू जानन अते आत्मिक यात्रा खत्म करन लई सनू परेपूर्न ग्यान अते वेराग दी जरूर्त पेंदी है जेड़ा चार तरां तो मिलदा है गुरुवानी, महपुर्ख, प्रकिर्ति अते अपने अनुपव पर सानू 100% विश्वास्ता सिर्फ अपने अनुपवी ज्यानते ही हुन्दा है जिस्मू ए प्रकिर्ति रूपी श्रीर, इंद्रियां, मन, बुद्धी अते अवास अंशनू एक करन लई अते इन्ना तो अलाग होके अपने आपनू पहचानन लई, महंपुर्ख जा गुरुगृण सहवजी इन्ना तिन पागां विच इकठा कर देंदे हन्, जिसनू त्याता त्यान करन वाला, त्यान जिस्दा त्यान कर है हां, ते उस त्याता विच लीन होना, जिसनू सूरत अते शवद द्वारा मत्या जान्दा है जिसनू के शब्द रूप सविकल्प समाद कैंदे हन इस विच देश केड़ी जगा है काड केड़ा समा चल रहा है वस्तू अपने श्रीर अकार रूपी केड़ी वस्तू विच है दुजी अवस्ता विच शब्द रूप सविकल्प समाद विच त्याता त्यान तेदी कागरता होर भी बजजन्दी है जिस विच शब्द नहीं चलदा अते सूर्थ हुंदी है परो सूर्थ भी ए नहीं हुंदी अते इस विच भी देश का अलवस्तू महसूस हुंदा संति शिर सिंग्जी महराज दस्देहन के अगली दो अवस्था वां ब्रह्म ग्यानियां दी हुंदी है, जिस विच तीजी अवस्था विच अंशुरूप निर्विकल्व समादी अवस्था हुंदी है, जिस विच त्याता त्यान ते तिन्नो एक हो जान्दे हन जिते परमात्मा अते प्रक्यती एमे मिक्स होन्दे हन जिमें की विच चिकना हट इथे तक पहुंच के पहचानना होन्दा है इथे देश काल वस्तूता की होना इस दीता गुंजाईश भी नहीं हुंदी सिर्फ सूर्थ हुंदी है परो भी रूप रंग आकार तो रहत हुंदी है चोथी वस्ता विच अशुद्ध अनन्ध स्थान रूप निर्विकल्प वस्ता विच इत्ते साधी सूर्थ नू साधन लई गुरु ग्रण साहिब जी अते संत साधे नालवी हुंदे हन परो जिमें देश हुंदा है उवें ही वेश बना के वेठे हुंदे हन अते जदसी इस अनन्ध रूपी देश विच प्रवेश पाउंदे हां ता इस देश दा पता नहीं चलदा पर अनन्धी अखीरली सीमा हुंदी है फिर जद हौले हौले इस देश विच अते अपने विच फर्क समझ लेंदे हन ता इतो निराकार दी पूजा शाम सम बोद्दे अत सूखम पुला नाल कीती जान्दी है इते जाके आत्मिक जात्रा खत्म हो जान्दी है इते स्तित हो नाल पहले कदेवी सूरत अते शावद नहीं छड़ना चाहीदा उकिनी विवार रुकदा होवे जिमे कोई आदमी कट रुपए अते जादा रुपए विच अच्छी तरह नाल फर्क जान्दा है इसे तरह दे दिमाग नाल जेकर जग्यासू विच अकर्मा किसे भी तरह दा कोई कम ना करना मन बुद्धी अते श्रीर नाल रहके बहुत बड़ा फाइदा अते अनन्द प्राप्त करन लेई इच्छा जाग जाए ता समझो के सानू सच्चा ग्यान प्राप्त हो गया हुने थे नाल मनुख दी आत्मिक जात्रा शुरू हुन दी है किसी भी तरह दा कोई भी कर्म आत्मा नू देतार्न दा दंड मिलेया होया है क्योंके आत्मा प्रमात्मा दी अंश होन दे कार्न खुद ही अनन्द सब रूप है परे मिटी पानी अग हवा अते आकास्तों मिश्रित तिन तरह दी दे कारण श्रीर सूल श्रीर अते सूखम श्रीर प्राकिर्तिक होन दे कार्न कर्मा नहीं रहन दिन्दी क्योंके मिटी पानी अग हवा अते आकाश हर तत एक दूजेदा विरोधी है इसलिए आत्मानू शांत अते स्थिर नहीं रहन दिन्दी चोती समाद जो के अशुद्ध, अनन्द, स्थान, अद, वैद, पाब, नारूप, निर्विकलप समाद है उत्थे तक पहुंचन लई पिशलियां तिन्नो समादियां दे आकरी चर्ण दे साक्षात अनुपव जागरेत वस्था विच होने चाही दे हन जिमें के जदों असी सौंदे हां ता इस पारूपी शुरीर नू छड़ के आपने सुपने रूपी शुरीर विच जागरहे हुंदे हां इसे तरह जादसी नीद बिच हुन्दे हां अते पामे असी किसी मरे होई ब्यक्ती दे नाल लेटे होई उस दे उत्ते हत अते टंगा रखके सौं रहे हुन्दे हां तासानू कोई संकोच नहीं हुन्दा क्योंकि उस समय सानू इना दोमे स्थूल अते सूखम श्रीरानू छड़के कार्ण श्रीर विच जाग रहे हुन्दे हां ये अनू पावसादी वे हुशीदा हुन्दा है जिसनू असी पकड नहीं पाउंदे पर पिशलियां तिना समाध विच आसन लगा के रीड़ दी हड़ी सिदी रख दे हुए पाठ कर दे हुए तिना समाधियां दे आखरी चर्ण दे जागरित वस्ता दे अनूपव हुए हुन्दे हन जां कहलो के जिते असी साक्षात पाउंच दे हां इना अनूपवां दे तल ते चोतीस मात ते अव्या करना है जिस नाड स्थित हुन्दे हुन्दे हमेशा लई इस देश दावासी वड़ना है जो के इस पड़ाई दी आखरी कलास है इंज दा पूरे संसार विच तकरीबन ग्यारां तर्म चल रहे हन अते हर तर्म दा एही मकसद है के इंसानी जात नूँ एच उतीस मात तक दी पड़ाई करवा सकिए इनना चारे वस्थावां विच बारवार पाठ कर दे हुए जागरित वस्था विच चारे अनुपवानू ले आउंदे हुए इनना विच स्थित होना है असी चारे अनुपवानू एक एक करके अनन देश अते श्रीर तक पहुंचांगे फिर इसे त आम नाल चारे अनुपवां वेच इस्तित हुंदे हुए बापिस इस थूल श्रीर वेच पहुंचांगे क्योंके चौती समाद वेच मैं नादी कोई चीज ही नहीं है इसलिए असी हर समाद वेच हर वस्तानु साक्षात हाजर नाजर पगवान जान दे हुए उपाशना करनी है क्योंके रस्ता दा सिर्फ निमर्ता ते प्यार नाल ही तै हुंदा है अखीर हर कानुप वेच स्तिर्ता धहराव पौंदे हुए उस अनंद रूपी देश अदे श्रीर वेच स्तित हुंदे जानगे जिते तक लई ये सारी पड़ाई है इस विच सिर्फ पहली समाद वी इनसान जात विच ग्यारा तर्मा विच भक भक तरांदी पड़ाई है बक की दूजी तीजी अदे चोथी समाद सारे अंदी एक वरगी है क्योंके उथे श्रीर दे पहरावे अते लैन दे नाड़ पड़ाई नहीं हुंदी शुदता सुखमता सरलता अते सहजता तों ही हुंदी है इसलई सब दे अनूप अब्वी एक वरगे ही हुंदे हन जिमें जिमें साड़ी दूजी तीजी अते चोथी समाद विच परीपकवता आएगी उमें उमें शवद खुद बंद होएगा अते जागरित वस्था जिमें दीति में बनी रहेगी अते एक एक करके श्रीर भी छुट दे चले जानगे अते नाल ही साड़ा हुं मैं रूपी ख्याल सोच समझ अते अकर्षन भी अंदर जानदा चला जाएगा किसे विग्यानिक दातीजा नियम है के वस्थुनों तोड़न लई जिनी ताकत दी जरूरत है जेकर उनी ताकत तो हड़े कोड है ताँ ओ उस वस्थुनों तोड़ देवेगी नहीं ताँ वस्थुतों टकरा के ओ ताकत बापस आ जाएगी किरिया प्रति किरिया दे कानून दे तहत ओ बापस आ जाएगी वार वार इन अनुपवानु पकडन अते उस विच ठैरन नाल साड़ी ठैरन दी शक्ति वद्धी चली जाएगी अखीर असी उस विच श्तित हो जावांगे पूरी तरह ठहराव पालवांगे जित्थे एह चौतिस मादवी पूर्ण हो जाएगी फिर उस देवाद उस ब्यक्तिदा आम आउना जाना हो जाएगा जित्थे ओ सत कलातों पूरा हुंदा है जिसनू गुर्वानी कैंदी है ग्यान अंजन गुर्दिया अग्यान अंदेर विनास हर किरपाते संत पेटेया नानक मन परगास पर जाद चौत्थी समाद विच जग्यासू पहुंचदा है जिमे के वो ले आ गया है अश्यावद अनंद जगा रूप निर्विकल्प समाद इत्थे परिपूर्ण वस्ता विच आपनी पूरी होशो हवास विच उस अनंद रूपी देश विच पहुंच जानदा है जो आतम देश दी उडान पर लई जीव आत्मा प्रतिखन युगा युगा तों कर्म करदी रेंदी है चंगे अते बुरे ए हो तांसाच चित अते अनंद ए तिन्नों ही एक दूजे विच तिन्ना रूप विच है हालांके ए अनंद भी बहुत बड़ा होंदा है क्योंके इस विच ओ पांज कोश्या वाड़ा पार्दा रूपी पार नहीं होंदा हालांके इस विच चित रूपी चेतनता ना देवराबर होंदी है अते अनंद रूपी पगवान भी बहुत कट मात्रा विच होंदा है इस विच श्रीर दियवस्ता कूक नेंदी होंदी है जिस विच कोई संकल्प बिकल्प नहीं होंदा बस सिर्फ इन्ना होंदा है उस विच जीवात्मा सुत्ती होई होंदी है अते इस विच जीवात्मा हर पल जागरेत वस्ता अते दृष्टी रूप होंदी है उस तों अगे जदो परमात्मा देश विच पहुंचदा है तादो थे सत रूपी उस दा आकार अते चित रूपी चेतनता पूरी मात्रा दा होंदा है इस विच इहो जही अवस्ता हुंदी है जिमें सुपने बेच जीवात्मा अपने आकार दे हुबहु समझ दे होई कर्म कर दी है अते उस देश नूँ साक्षाथ समझ दी है जद के उथे उस दी पूरी शक्ती नहीं चल दी इथे तों जद जगया सुखीर ली अवस्ता अते समाद जिसमु शब्द अनन्द रूप जगा निर्विकल्प समाद केंदे हन बिच पहुंच दी है इते जाके उस दा परिपूर्ण श्रीर अनन्द में हुंदा है अते सत रूपी द्रिश्टी वी साक्षाथ हुंदी है चित रूपी चेतन्ता अते हरकत का नबड़ी शक्ती वी उस दे कोल परिपूर्ण हुंदी है अते वो उस अनन्द रूपी देश विच कुंदा रेंदा है जिमें के असी सारे इते आजाद रूप बिच अपने इस देश विच रेंदे हां इते माया अते माया रूपी कोई भी चेज इस देश दे दस्दीक पहुंच नहीं सक दी जद इते तों जीवा आत्मा अपनी त्रक्की लई सत कलावां तो ज़्यादा कला दी इच्छा रख दी है ता मात लोग बिच अपने उस निराकार अनंद रूप पगवान दी शाम सम बोद दे फुलां दे द्वारा पाशना कर दी है इस पगती मारग विच चल दे हुए लापरवाही जां बेपरवाही आ सक दी है परोक मंड अधे चलाकी दे रूप इच ना बदल जाए एज गया सुधी आपनी में त्रेनी चाही दी है जिसनू बोल्या गया है पवडी सूरे एना आखी है अंकार मरें दुख पावें अंदे आपना पछाण नी दूजय पच जावें अतकरोज स्यों लूज दे अगे पिछ दुख पावें हर जीओ अंकार ना पावें वेदकूप सुनावें अंकार मुए से विगती गई मर जन मैं फिर आवें पिछले तिन मारगां द्वारा प्रेमा पगती मारग सहज मारग अते ग्यान मारग ब्रह्म तक पहुंचन दी कोशिश दे बाद इते ब्रह्म प्रमात्मा अते पगवान तक पहुंचाउन दी कोशिश है जिते संपूर्ण सब्रूप स्पस्ट हो जन्दा है जिसनू सचित अनंद भी केंदे हन परसी इस दे कार्ण श्रीर दे नाल कार्ण जगत पहुंचन नाल शुरू किता है कार्ण जगत विच पूर्ण स्थित होन ते जद अनंद मैं कोश दी चलक पई फिर उस विच स्थित होन दी कोशिश करनी है फिर ब्रह्म देश दी चलक पवे ताद उथे अपने आपनों स्थित करन दी कोशिश करनी है जिते अपना सच्चा सब्रूप जो के प्रकित्ती तिन मायावंतों रहत है पर अंशिक है अतिस्थिर है फिर परमात्मा रूपी देश्दी जद चलक पवे तद उस विच्च स्थित होना है जिथे अपना चित रूपी चेतन्य प्रकाशित होएगा फिर जद इथे जदा सहजपा विच रहन देवाद अनंद रूपी देश्दी चल रख पएगी ता उथे अपने आपनू स्थित करन्दी कोशिश करनी है जिथे प्रकेती दी स्थूल रौशनी नहीं होएगी जिमें इथिदे सूर्ज चंद्रमा उथे केबल अनुपवी रौशनी होएगी क्योंके असी मंजले शरीयत मंजले त्रीकत अते मंजले हिमाकत ब नुसाद दे रहे सी इसलेई एशवद इनी जल्दी नहीं चुटेगा जदके एशवद दी होण कोई जरूर रौशनी है इथे तां सिर्फ सचित अनंद रौपी निराकादी उपाशना सिर्फ शाम सम बोद दे फुलांतों किती जंदी है जो के एप्राकिर्थिक नहीं है जान अपने असली सुबरूप बिच बैठके वी उस निराकार पगवान दा प्यार आदान प्रदान करना हंदा है जो के एक अनंदी प्रकाश्टा है बिना दिव श्रीर दे ए अनंद सहन नहीं हो सकता है जिस दे खरब में हिस्से दी एक बूंद मातर चलक पैनते व्यक्ति खुशी नाल पागल हो जन्दा है अते अग्यांता दे अदीन हो के कहन्दा है के मैं पास हो गया मेरी नौकरी लग गई मेरे कर लड़का पैदा हो गया मेरा बपार चंगा हो गया अनंद यूगां तो इतना टिकन वाड़ा सुख बिच खप खप मर दे जा रहे हां पर जो बिना खपे भी अनंद तो परिपूर्ण अवस्ता है उस दी यात्रा कर नूँ पार समझ दे हन पगवान दी वारी शक्ति जिसनू तिन पा गाविच बोल लिया गया है जड सूखम चेतन अते सूखम कार्ण जगत एक तरांदे तमो रजो सतो गुण ही जो कोई किसे कलास नूँ छोटी समझ दे होए अगे चला जाएगा उस दी प्रीख्या वेच सफल नहीं होएगा ताद जड निराकार दे देश विच प्रवेश पौण लई अखीरला समा होएगा अवे आस कर दे समय ताद उन्ना तिना गुणा बिच्चों जो गुण अंदर रह गया होएगा जिस दी प्रीख्या नहीं हुंदी जाँ उस गुणतों पूर्न रूपतों निरवर्त नहीं होया अखीर विच उसे रूप विच शक्ती परदान देवी देवता बना दिता जाएगा प्रीख्या तो मतलब अनुपवांदे तलते नहीं है कई जो केंदे हन के सनु कुझ अनुपव नहीं हुंदा जे हरेक हपते या महीने दारेकाड अपने मन दे तलते रख सक्दे हन के सारे काम क्रोध लोग मोह अते अहंकार दे मन दे तलते रख सक्दे हां मरे आदावां बिच किनना फर्क प्या है इस सव आत्मक शुदता सहजता अते सूकमता दे बारे विच दसनगे जिस दे द्वारा दैवी गुण बद्दे चले जानगे जिसनु नरग तो स्वर्ग तो ब्रह्म लोक ब्रह्म लोक तो बैकुंठ लोक अते जदो दैवी गुण जादा बद्द जानगे जिमें दैवी गुण बद्दे जानगे उमें उमें विचार शक्ती दे अनुसार करदा जाएगा बिना अनुपव देवी पता चलदा चला जाएगा के साड़ी पक्ती विच किनी त्रक्की हो रही है जां उथे रुके होए हन जां उस दे थले आ गए हन वाहे गुरू आहे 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 गुरू आ वाहे गुरू, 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 वाहे गुरू त्रीका नमबर एक ब्रह्म प्रमात्मा पगवान जदसी मंजले त्रीकत खत्म करदे निकलांगे ता उस देश विच पहुंचांगे जिते कोई आकार नहीं है पर साड़ी उते जोंदी त्यों द्रिष्टी रूपी सोच होएगी अते आकार रूपी होश भी है उते इहो जहे होणगे जिमे के साड़ी द्रिष्टी रूपी सोच अते समझ कम कर रही है अते होश रूपी आकार वी है इहो जहाश श्रीर उत्थे होएगा पर उस श्रीर दी जगा सनु उस देश दा आवास होएगा जो के इसे तरांदा होएगा अते जदसी इसे देश नू अकाल पुर्ख जान के उपाशना कर दे रहांगे अपने आपनू जान दे होएगा अपनी द्रिष्टी रूपी समझ अते होश रूपी श्रीर अते अकार नू जान दे अते पहचान दे होएगा इसे दे नाल पहले स्वेद प्रकाश रूपी देश फिर अपना स्वेद रूपी आकार अते फिर बहुत शीतल अते स्वेद रूपी देश विच पहुंचांगे उते साथी द्रिष्टी होश अते सोच हर तरह तो साक्षात होएगी अते सुनता वरगी होएगी जिमें मच्छी पानी दे बिना तडफ दी है उमें ही जादसी उपाशना कर दे रहांगे तड़ जिमें के मच्छी दा दम को टन दे बर गिये वस्ता होएगी उमें ही साथी प्यार दिये वस्ता होएगी तडफ सी अनन्द में कोश विच पहुंचांगे जिते शरीर पिसले शरीर तो सूखम अते बिलकुल उमें ही द्रिश्टी रूपी समझ अते होश रूपी आकार होएगा पर ओपूरा देश अनन्द में होएगा उते शिर्फ अते शिर्फ अनन्द ही अनन्द है उते तो हेठा तक अगेतों पिछे तक अंदर तो बाहर तक शिर्फ अनन्द है इत्थे पहले ता अपने आप दा आवास ही नहीं होएगा सिवाए अनन्दे इत्थे जिनने भी जीवहन उननु कुछ नहीं करना इत्थे किसे भी तरह दा कोई कर्म नहीं है ना कोई शवद अते ना ही कोई रूप आकार है अते ना ही कोई पावना बणोनी है हर तरह एक रस अनन्दा प्रवा हो रहा है पर इत्थे पहुंचना बेंदा है अते सचित अनन्दे प्रकाश विच अते इस अनन्द में कोश दे प्रकाश विच फर्क है ए अनन्द में कोश भी एक अखीरला साड़ी जीवात माते परदा है ओ ए अखीरला प्रकिर्ती दा देश है जिसनू अनन्द में कोश केंदे हन उस निराकार विच मिलन अते अपने आसली सचित अनन्द सवरूपनू प्रात करन तो पहला इस देश नू जदसी भी जान के अते अपने आपनू जान दे हो वांगे दस मिन्ट अवियास करना होएगा उस देश नू अकाल पुर्ख जान के उस देश दी उपाशना करांगे फिर होले होले अपनी दृष्टी रूपी सोच अते होश रूपी आकार नू जान दे होए दस मिन्ट उपाशना करांगे उस देवाद जो साड़े अंदर प्रेरक बैठा है उस दी उपाशना करांगे जद प्रेरक दा प्यार नार सिम्रन करदे रहनगे जदे तिन्ना अवस्थावान दा बक बक साक्षात ग्यान होएगा फिर जद ग्यान दे बाद एक वार फिर तिन्ना अवस्थावान दा एक अतव होएगा तां उस ब्रह्म देश विच पहुंचन गे जो के सत कहलोंदा है जो के सत सबरूप सी हते हमेशा रहेगा जिसनू पिछले पन्या विच दस्या गया है आम आदमी ब्रह्म ग्यान दी वस्ता तक पहुंच के कहनदा है के मैंनू सब कुछ मिल गया ते ए पड़ाई छड़ के दुनियावी विवहार वेच लग जनदा है परे अंशिक रूप है जिमें सानू इस देश नू साक्षात अकाल पुर्ख जान दे होई उपाशना कर दे रहनगे शाम द्रिष्टी तों उस दे बाद अपने नू इस तों अलग जान दे होई द्रिष्टी रूपी सत्विच बैठके इस अकाल पुर्ख देश दी उपाशना करांगे जिते किसे भी तरादी कोई हरकत लक्ष मातर भी नहीं है अर्था चित शक्ति जाँ चेतनता उथे नहीं है क्योंके साड़ा लक्ष शिर्फ ओ नहीं है जिस लई महापुर्ष सानू उतिस्तित करके अगली मंजल दे लई ले जानगे जो बाहर है ओ ही साड़े अंदर वी है उसे महापुर्ष दी सम द्रिष्टीतों उपाशना कर दे रहनगे महापुर्ष ओ ही होएगा पर वो अपने सत सबरूप बिच बैठा होएगा वैसा सबरूप नहीं होएगा जिस सबरूप बिच असी मंजले तरीकत पास कीती है इसलई सानू उसे हिसाब तो पासना कर बाउनगे जिस नाल असी अगली अवस्ता तक पहुंच सके जिस विच बाहर अंदर विच कोई पेद नहीं है हकीकत विच ओही अद्रिश रूप होके साधी मन बुद्धी नू फढ़के अपनी जिमेबारी समझ दे होए लेके जा रहा है क्योंके ओ महापुर्ष उस देश दा नागरिक है जिसनू ठीक ठाक उस रस्ते दा ग्यान है जद ब्रह्म रूपी देश विच अपने सत सब्रूप रूपी समझ द्रिश्टी नाल उपाशना कर दे रहनगे अते फिर होले होले ए पूरा देश भी चेतन रूप लगेगा जो के हरकत रूप है ता इस देश नू अकाल पुर्ख जान के दस मिंट पूजा कर नगे अपने चेतन सब्रूप तों उस दे बाद ओही सत अते चेतन सब्रूप तों अपने द्रिश्टी अते सोच समझ अते होश रूपी श्रीर नू जान दे होए दस मिंट इथे उपाशना करांगे जिसनू बहुत छोटे रूप बिच सत अते चित दी संग्या दिती गई है अते इस देश नू प्रमात्मा सब रूप दी संग्या दिती गई है उस देवाद इस सत चित रूपी अपने श्रीर विच बैठे अपने अकाल पुर्ख दी उपाशना सत अते चित जां कहलो शाम अते समझ दी द्रिश्टी तों उपाशना करनगे ता होले होले सनू जिस हिसाब तों अपनी द्रिश्टी रूपी सोच चित रूपी चेतन सब रूप देश रहा है उसे तरह तों इस सारा पसारा सत रूपी द्रिश्टी अकाल पुर्ख देबल चेतन सब रूप उस दा अपना श्रीर महसूस होएगा जिसनू पहले अपने आपनू जानन दे बाद परिपूर्ण सत रूपी द्रिश्टी तों ब्राम रूपी देश विच पहुंचन ते किया है चेतन रूपी हरकत जिसनू चित केंदे हन जान भी सकोगे अते मन भी सकोगे अते साक्षात महसूस कर सकोगे जो के साड़े अंदर बाहर एक समान होवे पर साड़े एह असली श्रीर नू पंज कोश्या ने परदा किता होया है जिस दी बजा तों असी आपने आपनू जान नहीं पाए अते इस हड मास नू मैं मन के अग्यान दे अदीन होके अनंत जनमा तो पगती कर रहे हां पगती दा अत है डर नू गती देना मतलब डर साड़े कोड कदी भी ना आए अते ओ सुख मिल जाए जिस दे वार कोई दुख ना मिले ओ सुख जो कोई खो ना सके ओ सुख जिस नालों बड़ा कोई सुख ना होए ओ सुख जो एक बार मिल जाए ता हमेशा ले मिल जाए ओ सुख जिस दे लई कोई कर्म ना करना पए परो सुख प्राप्त कर लई मिटी पाने अग हवा अकाश रूपी प्रकिर्ती विच अनांत जनमातों बखवा कर्मा द्वारा खोज रहे हां जित्थे के ओ नहीं है संती शिर सिंग जी कहा कर दे सी के पाई जो चीज जित्थे हुंदी है उत्थे तो मिल दी है जिमें के कर विच आटे दी जगार सोई हुंदी है पर अग्यानी आदमी कर्मा दे द्वारा मेंत कर दे हुए बातरूम बिच पखाना कर विच कमरें बिच छत्तां ते खोजदा रहे तां उस दी मेंत बेकार है इसे तरह ही जीवा आत्मा अनंत जन्मातों प्रिकिर्ती रूपी संसार दे विच तिन्ने श्रीरांदा तिन्ना देशांदे विच सुख टूंड रही है मेंत कर्नते वी अज भी सुख एकठा नहीं हो सके आज भी उन्ना ही कई तरह दा डर लगया हुया है ये ता इहो जेहा है जिमें के होर लोकानू देख देख कर एक आदमी ने लखां करोडां रुपए एकठे कर लए कई तरह निया कारा नौकर चाकर फैक्ट्रियां एकठियां कर लईया हुणो खोहया ना जाए उस सारे आंदा खर्चा कडण लई स्वेतो शाम तक उसनू संबालन लई लखां करोडां कमाउन देवारे सोचदा रेंदा है जिमेही जीवात्मानो श्रीर मिलया है ततों इस श्रीर नू संबालन अतेशदी कुली जुली गुली पूरी कर लई लगातार काम करोड लोव मोहंकार आशा त्रिशना चिंता रूप रस पर्ष गंद शब्द आद रूपी नदी विच सुख लबन लई लगातार चुड़स रहा है जिते इनने जनमा तों करमा द्वारा इस नदी विचों खोज रहा है इक जनम अधियात्मिक रस्ते ते चल के भी देख लओ फिर इस दा फायदा इनना है के दुनियावी सुख बड़े तों बड़ा भी एक तों दस मिंट तक ही तिक पौँदा है उसते बाद कट दे करम बिच चलन लगदा है पर इस पड़ाई विच आदमी जिनने पेज पड़ लेगा अगले जनम बिच अगले पेज नो पड़ाई शुरू हो जाएगी इस जनम बिच भी महापुर्ख जा गुरू गुरान सहिब जी अपनी देख रेख बिच रखनगे अते ज़त तक अगला जनम नहीं हुंदा तद तक स्वर्ग बिच राम कर देरू बिच रखनगे इस लेग महापुर्ख दे नाल जुड के रेना है उनना दी डांट ते सावाशी दे त्यान ना दिन दे हुए जो भी ओ दे आत्मिक त्रीके दे बिच दसे ते काट बैट करवाए असी उस ते पूरा अमल करना है ते होना सींसा चित अनन तक पहुंच चुके हां जो के लई जादसिया अपने सचित सबरू बिच बैठके शाम अते सम तो उस दी उपाशना करते रहांगे ताद अनन्द रूपी देश साड़े अंदर बाहर प्रकाशत होएगा पहले ता कुछ समा उस देश दी उपाशना सचित अनन्द मतलव साम शम द्रिष्टी अते सम मंदी परिपूर्ण एक आगरता अचित शक्ते अते बोध अनन्द अते प्रेम अते तत ग्यान अते शरीर दी ताकत अते तेजांश कितने कलादा है उसे तो सन उस देश दे साक्षात अकाल पुर्ख जान दे होए उपाशना करांगे फिर होले होले ओही छोटे रूप बिच अउ अंदे अपना सचित अनन्द रूपी श्रीर पकड विच अउन लगेगा फिर कुछ समा इते उपाशना कर दे होए फिर जो साधे अंदर बैठा प्रेरक है वो बाहर भी ओही है उस नाड़ प्यार लेंड देन करांगे अरे सारा शाम सम बहुत दे फुलांतों ही होएगा इ इस दी वजा तों इते कोई प्राकिर्तिक रूप रंग आकार नहीं होएगा हुने इते ओ जीवा आत्मा सत कला नाल परिपूर्ण अते दिब्या सबरूप अते श्रीर हो जाएगी इस दे बाद आपने आगले जनम किसे भी तरती ते बना के अगे लई अते त्रक्की पकड दी रहेगी जिस विच सिर्फ प्रमात्मा नू दिब्या प्रेम देना अते उस नाल अते उस तोंहोर जादा मात्रा दा दिब्या प्रेम लैंड दे रूप बिच होएगा जो के जीवा आत्मा दा चोहंट कलावां तक पहुंच सकदा है जिमे तन्ने जट ने पंडिता नू श्री क्रिषन दा सब रूप दिखाऊन दी कोशिश किती तद श्री क्रिषन ने किहा के इन्ना दिये निकमाई नहीं है जद के ए हर रोज मेरी पूजा अचना कर दे हन तद पगवान तन्ना जटनू बोल्या के मैं तेरी सेवा रूपी गांच रहा हां अते तेरा इन्ना कम कर रहा हां दसू क्यों कर रहा हां तां तना जाट ने बोलया के मेरी यह जही केड़ी कमाई है जो इनना पंडतां दी नहीं है तां शिरी क्रिशन ने बोलया पकड मेरी छड़ी तां दिखावां तद तना जाट ने छड़ी पकड़ी तां उनने दिखाया के किना बड़ा पहा आते कंकालां दा सी तां शिरी क्रिशन ने दस्या के इनने जनम तुमेनों पॉण लेई तपस्या किती है अते मीरा ने जहर पीता अते उसनों कुछ नहीं होया तां भी उस दी पिछले जनमा दे कठोर ताप दे नतीजे बजों बहुत उची अवस्था दी पावना सी तुसी म महां पुर्ख दसां गुरुआं ते गुरु गुरंस जीते त्यान लगा के उपाशना नहीं कर सकते जो के बहुत शुद्स रूप हुंदे हुए साक्षात परमपिता प्रमेश्विर रूप है जो के अपनी जिमेवारी ते आत्मिक शक्तिनार साठी उंगली पकड़के उस देश दावासी बणाउं दे हन जिस देश दे मतलव उस अकाल पुर्ख देश दे नागरिक हन नोट जिमे बचपन विच महात्मा बोल दे हन के खवरदार किसे कुडी ने किसे मुंडे वारे सोचया अते ग्यान प्राप्त कीता जा किसे मुंडे ने किसे कुडी वारे सोचय अते ज्ञान प्राप्त किता ओही जद बच्चे जवान हो जान दे हन ता महात्मा कैंदे हन के अपनी कुडी मुंडे दी योग वर देखके शादी करो जो के ब्रहम चर्या आश्रम तो उल्टा है ओही माता पिता जद बज़ुर्ग हो जान दे हन बच्चे नू पाल के उनना दी शादी कर दे हन तद महात्मा उनना माता पिता नू कैंदे हन के तो हड़ा हुण की कम है मतलब बान प्रस्त जाओ साल दो साल दे बाद बच्चे नू मिलन आ सक दे हो जो के उल्टे तो उल्टा है बच्चे पैदा कीते फिर उनना नू जवान कर उनना दे व्या कीते उनना नू छट के बान प्रस्त जाना होएगा के आपस विच की हो जो एक नाल रहन दे हो ता एक बोल दी है के मैं उनना दी तर्म पत्नी हां अते दूज्जा बोल दा है के मैं उस दा पती हां तद महात्मा बोल दे हन के अग्यान ता दे अधी नहीं रहना चाहिदा कोई किसे दा पती अते पत्नी ना होके हर जीवात्मा सिर्फ अते सिर्फ उसे प्रमात्मा दा अन्शुहोन दे कार्ण सिर्फ उसे नाल उस दा संबंध है अते किसे भी आत्मा दा दुजी आत्मा नाल कोई संबंध नहीं है जिमे के पिशली कटना बेच जिमे जिमे उमर बद्धी चली गई ग्यान अते आग्या विप्रीत मिल दी चली गई जिस नाल जीवात्मा दा प्रमात्मा नाल मिलन होया उसे तरह महात्मा ते संत पुर्खवी साड़ी मन दी शुदता इकागरता अते सुखमता नूं देख दे होए साड़ी युकती टंग अते त्रीका बदल दे रेंदे हन इसलए इस ते शक नहीं करना चाहिदा दुनिया दी किसे भी तरह दी पड़ाई पहले शर्दा ही चौंदी है जेका दबाई लेन बड़ा अपना दिमाग लगाए के अगले छे दिन एक चमच स्वेरे शाम लेना है क्यों नहीं एक ही नाड पूरी बोतल पीके ठीक हो जावा मतलब महापुर्ख दी दिती होई युकती ते पूर्ण रूप नाड शर्दा रखते होई उस ते अमल करना चाहिदा है पूग्या पूग्ता प्रेरे कार्म बरगे ब्रहम तक पहुंचन लेई पिछे तिन रस्ते दसे गए हन सहज मार्ग प्रिमा पक्ति मार्ग हते ग्यान मार्ग तिन बाकवक तरा नाड ब्रहम तक पहुंचन दी कोशिश है जिमे के इसे तरा ब्रहम तो साच चित अनन तक पहुंचन लेई पहला तरीका पिछले पनिया ते दसे आ गया है जिस ते तरीका नंबर एक लिखे होया होएगा वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू आहे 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 गुरू आ आहे गुरू त्रीका नंबर दो जद असी मंजले त्रीकत खतम कर दे कार्ण श्रीर तक पहुंचांगे उस कार्ण श्रीर दावी साक्षात बैठे हुए दस मिंट आपने आपनू पहचान दे हुए पजन करनगे उस दे बाद इस कारण देश नू साक्षात पगवान मन दे हुए मथा तेक कर दस मिंट एही उपाशना करनगे यहो जहे टाई तो तिन कंटे कर सको ता अच्छी गल है नहीं ता दिन वेच कट तो कट अदा कंटा यह जिरूर कर लो जे कर जादा कर सको ता पंचे वार कर लो इहो जहे तिनना नू ब्राबर ब्राबर समय कर दे रहो एक समा आएगा जादे थे पोग्य पोगता प्रेरे कार्म तिननो एक हो जानगे ता दसी अनंद मैं कोश्विच प्रवेश करांगे इत्थे दी खरवा अंश हड मास वाले पिंजरेते चलक पै जाए ताओ सेहन वी नहीं हो सकदा इहो जहे अनंद मैं रूप देश विच पहुँच जाबांगे पहले इस देश नूँ पहचाणो पहले दिन विच किन्नावी समा लाओ उपाशना करदे समय दूजे दिन फिर अपने सबरूप नूँ पहचाणो जिन्नावी समय उपाशना करदे समय फिर चोते दिन देश पंजमे दिन आपना आपा छेमे दिन प्रेरक एक वार एहो जेहा समा आएगा जिस विच पहला दिन जिमे ही महसूस होएगा जद अनंद मैं इकोश विच प्रवेश कीता सी परो अग्यान दी स्थिती सी पर अजे ग्यान दी स्थिती है जिते असी देश मैं प्रेरक नू एक रूप हुंदे होए जान रहे हा इस देवाद साधा महापुर्ख अते गुरु सानू आपने उस देश विच प्रवेश करवाएगा जिसनू ब्रह्म केंदे हन इस दा नाम सत्वी है इथे प्राकिर्तिक प्रकाश नहीं होएगा सूर्ज चंद्रमा आद्दा इथे अनुपवी प्रकाश होएगा इस देश नू फिर पिछले त्रीके दे हिसाव नार दस मिंट अकाल पुर्ख जान दे होएग उपाशना करो अते अगले दस मिंट विच अपने आपनू जान दे होएग उपाशना करनगे अते फिर अपने प्रेरक दी दस मिंट उपासना करनगे जो के सुन हरकत रख दे हन इनना तिनना विच हिल जूल नहीं है चूंके एक आगरता साड़े शवद विच है जिस दी वजा तो चेतन तत साड़ा शवद रूपी एक आगरता विच जुड़या होया है जदे तिननों साथ देश विच हते मेरे अंदर बैठा प्रेरक एक हो जानगे ता पजन करदा होया साड़ा को जांश उसनू महसूस करदे होई अगले देश विच प्रवेश करेगा जिसनू चेत देश अते परमातमा अते पुग्य देश विच प्रवेश पौनगे जिस विच ओही द्रिष्टी रूपी सत अते होश रूपी चेतन तत होएगा जदे अपने आपनू पहचान लेनगे फिर इते जो अकालपुर्ख हर जगा है उसदा द्रिष्टी रूपी सत अते हरकत रूपी चेतन पहचान दे होए इस अकालपुर्ख दी उपाशना करनगे इस सच चेत रूपी देश दी उपाशना करनगे उसदे बाद आपने सच चेत रूपी सवरूपनू पहचान दे होए दस मिंट उपाशना करनगे अते फिर आपने अंदर वी ओही सच चेत रूपी प्रेरिक दी उपाशना करनगे एक दिन विच जिन्नावी समा लगाउन गे देश मैं अते प्रेरिक विच दस दस मिंट बंड़ दे जानगे एक समा एहो जिहा आएगा जिस समय ए भी तिन्नो एक हो जानगे इते अनंदरूपी देश विच प्रवेश पौनगे पिछे जिमें अवे आस कर दे रहे उसे तरह सच चित अनंदरूपी अकाल पुरुख दे उपाशना करनगे दस मिंट अते फिर अपने अंदर सच चित अनंदूपी पगवान रूपी प्रेरक दे उपाशना करनगे जो के बहुत कोमल प्रेम पावनार परया होया है मुण जाद एतिन्य एक रूप हो जानगे ता मन लओ के तो हड़ी इस सचित अनन्द रूपी देश दी स्थिती हो गई एथे ब्रह्म ग्यान दी चौथी वस्था हुंदी है तीजी वस्था विच इस दानुपव हुंदा है अते चौथी वस्था विच उथे खुद नू स्थित करना हुंदा है अते इस तो पहला दी दुनिया देवारे विच गुर्वानी विच इस तरह बर्नन मिलदा है दोहरा काल पुर्ख की देह मो कोटक बिष्ण महेश कोट इंदर ब्रह्मा किते रावसस क्रोर जलेश रामकली महला पंजवा मैमा ना जाने बेद ब्रह्मे नहीं जाने पेद अवतार ना जाने अंत परमेश्यर पार ब्रहंबे अंत अपनी गत आप जाने सुन सुन अबर्व खाने रहाओ संकरा नहीं जाने पेव कोजित हारे देव देवियां नहीं जाने मर्म सब उपर अलग पार ब्रहं अपने रंग करता केल आप बिछू रहे आपे मेल एक परमेश पगती लाए अपना गिया आप जणाए संतन की सुन साची साखी सो वो लैं जो पिखैं आखी नहीं लेप तिस पुन नापाप नान का प्रव आपे आप नोट विशेश त्यान रखन जोग है के ए अवियास किसे पूर्न महापुर्ख दी उपस्तिती विचही करना चाहीदा है नहीं तां अपनी मर्जी दे नाल इस अवियास दे करन दे नाल कोई लाव नहीं मिलदा बहुत सारे लोग अनन्त कालतों इस तरह दा वियास अपनी इस मर्जी दे नाल कर रहे हैं पर उस दा कोई लाव नहीं मिलदा इस कारन कोई अद्यात्मिक त्रक्की वी नहीं हुन दे जो लोग अपनी मन मर जी दे नाड इहो जहा वियास कर रहे हन बेशक उननों इस चिती वेच अनन्द महसूस हुन्दा है पर मन्जिल दी तरफ उनना सफरते नहीं हुन्दा वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की फते वाहे गुरू जी का खाल शा वाहे गुर्टी आजुने सब्मा वाई गुर्जी गुर्पचाद वाई गुर्जी जब को प्यार है, साँ वाई गुर्जी आज सच वाई गुर्जी आज सच वाई गुर्जी आज सच वाई गुर्जी जुबार सच वाई गुर्जुबार सच वाई गुर्जी आज सच वाई गुर्जी जाटवाः गरुगो घजाटवाः गरुगो एकों पैर वाहन गरुगो वाना वाहे कुरू जी, तातना वाहे कुरू ताता बुर्कु वाहे कुरू नेर वाहिग्रू जी नेर वैर वाहिग्रू नेर वैर वाहिग्रू अकाल मुरत वाहिग्रू आजुनी साथ वाहिग्रू जी परपशाद वाहिग्रू जा कु प्यारे वो सक्ता वाहिग्रू जी आज सक्ते वाहिग्रू जुगाद सच्वाहेगू जुगाद जच्वाहेगू हैपी सच्वाहे गूजी हैपी सच्वाहेगू तुही ने रंकार है जी तुही ने रंकार है तुही ने रंकार है जी तुही ने रंकार है तुही ने रंकार है जी तुही ने रंकार है तुही ने रंकार जी तुही ने रंकार है वाहे कुरू जी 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 सुख़ झाल वाकर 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 वा वार्वा-क राइर्वा-क। खबाट खथ भाट खॉर्भड राट राट yemाय促 लाट राट केया भर डिताय नायार उ भाट हॉ भाट है्थार लाट इन एंट्वाट सा थैंक लगाटरो मुशा राट राट लाट Res Tree तन्हे, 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 उगुर्णानक साइब तन्हे तन्हे, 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 तन्हे अए अजाद कमेडूे वाहँ साल॥ॉ आप करूदो कर दो आरोग करूदे जने टनी करूदाबुंजा 3 आप करूदो करक दो आरोग करुदे बनानी करूदा 7 कुम कातो हो साहन हुआ कर दो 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 कर कर दो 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 कर चुलास लब एक्यान्मे चुलास लगो एक्याव तखर्ए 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 प्रमाण्मे तो तादन्मे आपर नम्हें बाइब बाइब आपरॉ आपर आको राइब आपरॉ बैस्जर को ईपर डेना Allez लिगन iए! बैस्जर को ईपकर बैस्ञर के चानो पैस्पो बाइस, आंगे आंग बैस्जर, बैस्जर को जोड़क forget encouragement बैस्जर को बैस्जर को जानieß मैं तुर को रुक है लाविर। मैं तुर को रुक है या रहा साлавी दाओ से घाम है आप्सु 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 कर दो कर दो कर दो कर दो लाकर तुम पैरदास जीयो पिंड साव तेरी रास तुम मात पिता हम बारक तेरे तुमरी किरपा मैं सूख कनेरे कोई न जाने तुमरा यंत उचे ते उचा पगवन्त सगल समगरी तुम्रे सूतर तारी तुम्ते हो एसो आग्याकारी तुम्री गत मेत तुम ही जानी नानक दास सदा कुरवानी तुद्या गेर दास हमारी जीयो पिंड साव तेरा प्यार आ कहनानक साव तेरी वड़े आई कोई नाओ न जाने मेरा वाह गुरू वाह गुरू वाह गुरू वाह गुरू एको अंकार शिरी वाह गुरू जी की फते शिरी पगौती जी सहाए वार शिरी पगौती जी की पाथ शाही दसमी प्रिथम पगौती सिम्र के गुर्नान कलेंते आए फिर अंगद गुर्ते अमर्दास रामदा से होई सहाई अरजन हर गोविंदनों सिम्रो शिरी हर राए शिरी हर क्रिशन त्याई है जिस डिठे सब दुख जाए तेग बहादर सिम्रें करनों निद आवेताई सब थाई होई सहाई दसवें पाथ्षा साहिव शिरी गुरु गोविंद सिंग जी महराज सब थाई होई जी सहाई दसवें पाथ्षाहियां दी जोत साहिव शिरी गुरु गरन साहिव जी दे पाठ दर्शन दी दार दाते आंतर के खाल साथ साहिव भोलो जी वाह गुरू पंजाब प्यारियां चोहां सहभ जादियां चाडियां मुक्तियां हठियां जपियां तपियां जिनना नाम जपिया वंड चकिया देख चलाई तेख वाही देखके अंड़िट कीता तिनना प्यारियां सचेरियां दी कमाई दात्यांद के खाल साजी बोलो जी वह ग्रू जिनना सिंगा सिंगणियां ने तर्मेद सीस दिते वंद बंद कटाए खोप्रियां लोहाईआ चर्खडियां ते चड़े तान आर्या नाल चिराए गए गुर्द्वारियां दी सेवा लई कुर्वानियां की तियां तर्म नहीं हारया सिखी केसा स्वासा नालने वाही तिनना दी कमाई दाते आन तरके खाल साजी वोलो जी वाह गुरू पंजा तख्तां सर्वत गुर्द्वारें दाते आंतर के खालसा जी बोलो जी वाहि कुरू पित में सर्वत खालसा जी की अरदास है जी सर्वत खालसा जी को वाहि कुरू वाहि कुरू वाहि कुरू चित आवे चित आवन का सदका सर्व सुखोवे जहां जहां खालसा जी साहिव तहां तहां रच्छा रियायत देग तेग फते विर्द की पैज पंथ की जीत शिरी साहिव जी सहाए खालसे जी के बोल बाले वोलो जी वाह ग्रू सिखानू सिखी दान केश दान रहत दान बिवेक दान विसा दान प्रोशा दान दाना सिर्दान नाम दान शिरी अमरसर साहिव जी के दर्ष निशनान चांकियां चंडे भुँङे जुगो जुगत तर्म का जैकार गुरु खालसा जी के बोल बाले बोलो जी वाह गुरू सिखहां दा मन नीमा मत उची मत दा रखा अकाल पुर्ख वाह गुरू हे ने माने आँदे मान गुरु ने ताने आँदे तान ने उट्याँदी योट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् हे वाहिग्रू, हे एको अंकार, हे सत्नाम, हे करता पुर्ख, हे निर्पव, हे निर्वैर, हे अकाल मूरत, हे अजुनी सैवं, हे गुर्परशाद, आप जीदा प्यार, अते आप जीदे पगत, संत, ब्रहम ग्यानी, कारक ते अवतार, जो हो चुके ने, जा हो रहेने, जा होन गे, आप दोना दे, आपस दे प्यार, दे रूपनु, इत्धे अपने सम ने, हाजर नाजर जान दे होए, ते मन दे होए, ते इसनू हुने साक्शाथ महसूस कर दे होए, इसे पावना नू मुख रख दे हुए आप जी दे अगे अरदास वेंती है ये जो द्यात्मिक पड़ाई दे वारे विच इस ओडियो विच जो दस्या जां समझाया गया है ये सब आप जी दे पगत संत ब्रह्म ग्यानी कारक ते अवतारां दे समाजिक विभारां वाले ओदा आरनातों ते इन्ना दे दित्ते हुए ग्याननों मिलाके आतम तात्वित जीवन ओडियो बनाया गया है इस दे विच लिखी ब्रह्म विद्यानों पड़ दे हुए तेस्दे उपर चल दे हुए निर्विगन पड़ाई हुंदी रहे इस विच बहुत सारे संसारिक बिगन अउंधे ने ते आउन गे इन्ना दियां गर्म हवावातों बचा के रखना सचे पाथ्षा जाने अन जाने विच बहुत सारियां गल्तियां हो चुकिया हन इन्ना नू नजर अंदाज कर दे होए अपने प्यार नू प्रमुख रख दे होए अपना बिर्द पहचानना सब तरफतों किर्पा रूपी मेहर पर्याहत रखना सचे पाथ्षा जी ओ जिस तरह गुर्वानी मिच्वी फुर्मान है जा तू मेरे वल हैं तां क्या मोच्छंदा तुद सव किछ मैंनों सौंपे आजा तेरा बंदा लख मी तोटना आवई खाय खार्च रहंदा लख चौरासी मेदनी सव सेव करंदा इह वैरी मितर सव की तेयानै मंगै मंदा लिखा कोई न पुछई जा हर वक्षंदा अनांद पया सुख पाया मिल गुर्गो विंदा सबे काज सवारें जा तुद पावंदा जिस तरह गुरुवानी विच फुर्मान है सुलोक पावन गुरुपानी पिता माता तर्त महात दिवसरात दोएदाई दाया खेले सगल जगत चंग्याईयां बुर्याईयां वाचतर महदूर करमी आपो आपनी के नेड़े के दूर जिनी नाम ते आया गए मसकत काल नानक ते मुखे उजले केती चुटी नाल हे सचे पाथ्षा काम क्रोद लो मोहंकार तों बचाके पवित्र चर्न कमलादी प्रीत वक्षनी चर्दी कला वक्षनी दिन दुगनी राज चौगनी त्रकी वक्षिश करनी सचे पाथ्षा जीओ सेई गुर्मक प्यारे मेलने जिना मिलें आप जीदा नाम अठे पहर्चित आवे कला वाहि गुरु जी की वरते तन शिरी गुरु नान कनाम चर्दी कला तेरे पाने सरवत दा पला वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते बोले सो नहाल साथ शिरी अकाल वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते सतनाम शिरी वाहि गुरु साहि जी ओ सतनाम शिरी वाहि गुरु साहि जी ओ तनासरी महला चोथा इच्छा पूरक सर्व सुख दाता हर जाके वस है काम ते ना सो ऐसा हरते आये मेरे जी ओड़े तनासर्व सुख पावे मेरे मना जाप मान सतनाम शिरी वाहि जी ओड़े जी ओड़े तनासर्व सुख पावे मेरे मना जाप मान सतनाम सदा सतनाम हलत पलत मुख उजल हुई है नित त्याइए हर पुर्ख निरंजना रहाओ जैं हर सिम्रन पया तहं उपाद गत कीनी बड़ पागी हर जपना जननान कोगुर एमत दीनी जाप हर पावजल तरना वाहि गुर्जी का खालसा वाहि निरंजना कोगुर एमत दीनी जाप हर पावजल तरना वाहि गुर्जी का खालसा वाहि गुर्जी की फते तन श्री गुरू नानक नाम चड़ दीकला तेरे पाणे सर्वत दापला झालसा